नमस्का दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं किरण सामान ग्यान की जो गुक साती आपकी उसी को रिविव यानि की उसी पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं इसमें भारत का इतियास हम लोग देख रहे थे तो दो पार्ट हम लोग खतम कर चुके इसमें लाश्ट पार्ट में हम लोगों ने बात किये था प्राचीन एबं मद्देकाल भारत की प्रमुक यूदता का हम लोग देख चुके थी उसमें यह आपका भारत की इतियास का तीसरा पार्ट है याद रखी अगर इस बुक्स को आप लोग पूरा कवर कर लेते हैं तो आप बहतर सवालों की जो भी कुश्चेंस आएंगे आपके वंडेग जाम में और चिप्टी रूम में या फिर कहीं लिकित रूम में भी आ रहे हैं उन्हें भी आप सॉल्व करने की स्थितिमें होंगी क्योंकि यह आपकी लूसेंट की तरह कूरी बुक्स है बस इस तना फर अखिलूसेंट में उसमें की थोड़ा विस्तार के साथ लिखी गई है तो देखेंगे इसमें आधुनिक भारत के प्रमुक्य उद्ध जोग हुए हैं उनके बारे में हम लोग जानेंगे फिर बात करेंगे भारत में यूरोपियों यूरोपियों का आगमन हुआ जो अं दिवासी विद्धरों देखेंगे आपके इनसे भी आपकी कुश्चन्स बनते रहते हैं याद रखिए अगर इन तीनों पार्ट को आप कवर कर लेते हैं तो भारत की इतियास से जो भी आपका कुश्चन्स आएगा वो आपसे नहीं चूटेगा इतना मैं बादा कर सकता क्योंकि बहुत अच्छी बुक्स लिखे गई हैं आपकी किसान अंदूलन देखेंगे हम लोग धार्मी केवम समास सुधार अंदूलन भी देखेंगे बैटिस समराज की गवर्नर, जनरर और वायसराय देखेंगे बैटिस सासन की भूराजस सनीतियां देखेंगे भारत का राष्टी आंदोनन और सुतंता प्राप्ति देखेंगे इसमें आपका 1885 से लेकर 1947 तक की सभी घटनाओं को समलित किया जाएगा फिर आपका नहरु यह वो तेखेंगे भारत की सुतंता से लेकर 1964 तक का यह हो क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे पहले विदानमंतिरी नहरु साहब की थे थे पंडी जवाला नहरुई थे फिर इसी में हम लोग बात करेंगे आदुनिक भारत की जो राजने थी एवं राष्टवादी संस्था हैं फिर आपकी बैटिस काली सम्दियां देखेंगे करांता करांती कारियों पर हुए मुकद में देखेंगे भारत की महान सुतान स्वादीनता सैनावी नी भी देखेंगे फिर कॉंग्रेस के अधीवेशन एवं संबंदित इस्थल भी देखेंगे इनसे आपके क्वेश्चेंस बनते रहते हैं याद रखिए हमेशा और आप लोग इन्हें कवर कर लीजी अच्छे से फिर बारत की प्रमुक्रिति जहाँ से एवं दर्शनी इस्थल देखेंगे प्राचीन भारत में जो संस्कित पाली प्राक्तिक अन्भासाओं के गरंत और उनकी लेखक हैं उन्हें भी देखेंगे सुतनता अंदोलन से संब्धित पुस्तकें और उनके लेखक देखेंगे प्रमुक्राजवन्स संस्थाफ़क और राजधानिया भी आप लोग इसी में कवर कर लेए तो पहले में आपका प्राचीन भादत दूसरे में मद्यकालीन भारत तीसरे में आदूनिक भारत इसमें हम लोग तीसरा पार्ट नाम क्यों दे रहें इसलिए दे रहे हैं आपने देखा होगा इसमें कि प्राशीन भारत को भी जोड़ दिया गया है कुछ पार्ट सक जिसे प्रमोक राजबंस संस्थापस इसके बंद्दिकारीवन भारत की आपकी विशट का इस अने आपको कवर करना है कि आद रखिए सभी वुक्स की नाम एक क्रांन सामान गयान के नाम से पलेलिष्ट। सूची बना दूँगा। उसी में पूरा आपका कवड़ किया जाएगा जो भी करांन सामान जयान है उसे कवड़ किया जाएगा। आपने लूसेंट में देखा होगा बिषय बस्तों काया सांसिक्ती और भायरत का भूगण हो गया विस्तार में लिखी गई है वो सौट में लिखी गई हैं तो चलिए हम लोग आधुनिक भारत के प्रमुक्य उद्दों के बारी में बात करते हैं अग्यां दो वैसे आधोनीक भारत के उद्ध हमें आंगे देखना चाहीं तो लेकिन चली आंगे भी हम लोग देख लेंगे पवैंटों के रोम में लेकिन अभी भी आप एक रिवीजन के पवैंट डिवी से इसे देख लें जान ले एक सामानी जानकारी उसके बाद आगी तो हम इसके बारे में डेटेल से पढ़ेंगे ठीक है यानि कि विस्तार से यह आपके युद्ध का नाम हो जाता है जिस बरस में हुआ सन में यह सन हो जाता है यह पक्छ और बिपक्छ और पईडाम क्या हुआ किसी युद का पईडाम क्या हुआ उसकी बारे में खेडा का युद यह आपका 707 में होता है मराथा चत्वती साहू की बीच और तारावाई की इसमें साहू विजयी रहता है सक्खर खरदा का युद 1724 में होता है निजाम मुल्क एवं मुबारिच खां की बीच इसमें आपका निजाम विजयी रहता है भोपाल का युद आपका 1737 में होता है बाजी राव पितम और मुगलों की बीच इसमें आपका बाजी राव पितम विजयी रहता है करनाल का युद 1749 में होता है नादिर साहे और मुहमत साहे की बीच होता है इसमें आपका नादिर साहे बिजयी रहता है गिरिया का योद यह आपका 1740 में रहता है सर्भराज खान और अली वर्दी खान की बीच इसमें आपका अली वर्दी खान जीतता है पिर्थम करनाटा के उन्द 1744 से 1748 की बीच यह आपका फ्रांसीसियों की तरफ से डूपले और अंग्रेजों की बीच था फ्रांसीसियों और अंग्रेजों की बीच इसमें आपके फ्रांसीसी जीतते हैं दुतिय करनाटा के उन्द 1750 से चंग्वन की बीच होता है से किलाइब था इसमें आपके अंग्रेज अंतिम रूप से विज्य होते हैं अधिर आपका तितिय करनाटा क्यूत यह आपका 1757 से 1773 के बीच चलता है अधिस फ्रांसिती और अंग्रेजों के बीच ही होता है इसमें आपके अंतिम रोप से अंग्रेज विजई रहते हैं ठीक है फिलासी का यूद ये आपका 1757 से 1757 में हुआ फिलासी का यूद अंग्रेज किलाई और स्राज़त दौला की बीच हुआ इसमें अंग्रेज आपकी विजई हुए बेदारा का यूद ये आपका 3759 में हुआ अंग्रेज ये विजज़ डच़ों की बीच हुता है इसमें आपके अंग्रेज विजई रहते हैं बॉन्डिवास का यूद ये आपका 1760 में हुता है अंग्रेज और फ्रांसीसीयों की बीच इसमें अंग्रेजों का नितित्व करता था अएरकूट में पहला आपका पाणीपत का यूद 1526 दूसरा 1556 तीसरा 1761 पाणीपत इसलिए नाम दिया गया क्योंकि पाणीपत के छित में ये होता था ठीक एहमद साहे अबदाली और महराठों की बीच होता है इसमें अबदाली आपका विजयी रहता है बक्सर का यूद 1764 अंग्रेजों और मीर कासिम सुजा और दौला और साहे अलम की सेप सेना की बीच होता है ऱनक़ंगेजों कानेत्र करता था मुन् रो इसमें आपकी अंग्रेज बिजयी रहते हैं यह दो यूद थे जो जिनोंने यहां हमारा नेडायागा यूद थि अंग्रेजों और भारत की यहां से अंग्रेजों का सासन हो जाता है पहला था आपका प्लासी का यूद और बक्सर क इन दोनों यह दोनों नेडाए के स्थिति में पहुंचा दिया था और अंग्रेजों की सेंग को सकती साली बना दिया था भारत कम जोर पड़ गया था ठीक भारत के जो भी सा सकते पिथम मैसूर यूद होता है आपका 1766 से 1779 की बीच अंग्रेज और हैदर अली की बीच होता है इसमें आपका हैदर अली जीतता है रोहिला यूद 1774 में या आपका हैस्टिंग्स एवं हापिज खां की बीच होता है अंग्रेज सिंदिखेटा का यूद 1775 में निजाम बाब मराठेओं की बीच होता है इसमें मराठे आपकी बिजय होते हैं ठीक है? पिथम आंगल मराठा यूद की बात करें हम लोग? तो पिथम आंगल मराठा यूद होता है 1775 से 82 की बीच अंग्रेजों की तरप से बॉरिन हेक्स्टेंग्स यूद लड़ता है, मराटों की तरप से नाना फंडनवीस, इसमें आनेडित यूद रहता है, यानि कि नेड़ाय नहीं हो सका कि कौन जीता कौन हारा, दुतिय मैसूर यूद आपका 1784 से 1784 के बीच होता है, अंग्रेजों और हैदय की बीच, इसे यूद में आपका हैदर मारा जाता है, टीपू सुल्तान भी भाग लेता है, ये भी आपका आनेड़ेत यूद रहता है, यानि कि नेड़ाय नहीं होता है, तितिय मैसूर यूद आपका 1790 से 92 की बीच होता है, करन वालिस एवं टीपू सुल्तान की बीच, अंग्रेज इसमें बिज़ाई रहते हैं, चत्थोर्थ मैसूर यूद 1799 में होता है, लौड बैलेजली और टीपू सुल्तान की बीच होता है, अंग्रेज इसमें बिज़ाई रहते हैं, ठीक है, और 1799 में इसी यूद में टीपू सुल्तान मारा जाता है, दुतिय अंगल मराथा यूद 1803 से 1864 1806 की बीच होता है यह होता है आपका लॉर्ड बेले जली और मराथों की बीच इसमें अंग्रेज आपकी विजई रहते हैं फिर आपका नेपाली उद होता है 1814 से 1816 की बीच यह आपका लॉर्ड हेस्टिंग्स और गोर्खों की बीच होता है इसमें भी आपके अंग्रेज ही विजई रहते हैं तितिय अंगल मराथा यूद होता है 1817 से 19 की बीच लॉर्ड हेस्टिंग्स और मराथे की बीच इसमें भी आपके अंग्रेज ही विजई रहते हैं पिछम बर्मायुद 1824 से 26 की बीच अंग्रेज और इवं बर्मा की बीच होता है, इसमें भी आपके अंग्रेज जी बिज़रे जे. सीधा सा मतलब था अंगरेजों का जीतने का कि उनमें एकता थी और हमारे यहाँ जितने भी राजा थी उनमें से अधिकता राजा अंग्रेजों का साथ दे रहे होते थे ठीक है दूतिये सिख्खे उद्ध था ये आपका 1848 से 49 की बीच लड़ा गया अंग्रेजों की तरफ से डलोजी लड़ रहा था और सिख्खों की बीच हुए इसमें भी आपके अंग्रेजी बिजय हुए दूतिये बरमायूत 1852 में अं सिख्खे उद्ध लतंता और अंग्रेजों की टरफ से लिटन था और अफगान इसमें भी अंतिम रूप से अंग्रेज बिजय होते है tastyya बरमायूत 1885 में अंग्रेज अंग्रेज ओं की तरफ से डप्रें था और बर्मी इसमें अभी आपके अंग्रेज ही बेज़े होते हैं तिथी अफगान यूद 1919 में होता है अंग्रेज चेम्सफोर्ड था इसमें और अफगानों के बीच इसमें भी आपके अंग्रेज थे यह उसी तरह ऐसे थे इसलिए कि हमारे यहां कोई आता है बाहरी लोग और हमारे गाओं में किसी को पीटता है तो हम लोग तमासा देखते रहते हैं हकीयत यह हम सोचते हैं हमारा क्या लेना देना वो कुछ दिन बाद तुम्हें खुद पीटने लगता है तब हमारी समझ में आता है कि तब अगर एकट्टे होकर लड़ते तो साथ हम लोग जीत जाते उससे ठीक है तो दूसरे पर समस्य आ रही है तो हम लोग खुसिया मनाएगे जब खुद पर आएगे तब हम समझ में आएगे हमे जब चीन में कुरोना वायरस आया तो हम लोग तमासा मना रहे थे सभी देश जब सब कुछ ठप पड़ गया सभी देश इसके पिरभाव में आगे तब समझ में आए तब ही अगर चोकंदा हो जाते तो ये श्तिती ना बनती और ये उसी फैलियर है कि आज ये श्तिती हो चुकी है भारत चीन यूद आपका 1962 में होता है चीन द्वारा भारत पर आकमर हो जाता है इसमें चीन विज़य होता है कहते हैं कि इसमें कुछ तकनी की यानि कि पंडि जबाहलाल लहरू ने अच्छा यूदान नहीं दिया था यानि कि इसमें कहते हैं कि कई कम्या थी भारत की तरप से बरना युद्ध भारती जीत था इस कमियों के लिए जम्मेदार आपका पंडित जबालाल लहरू को ठैराये जाता है ठीक है जैसे ही 1962 में चीन की द्वारा भारत की हार हुई तो पाकिस्तान का भी होसला बुलंद हो गया उसने भी 15 1965 में आकमर कर दिया लेकिन इसमें पाकिस्तान को मुई की खाने पड़ी भारत विजय हुआ आप भी देखते हैं कि जब आप किसी को हरा देता है कोई आदमी तो तुम्हें भी लागने लगता है कि हम भी उसे हरा सकते हैं लेकिन बास्ताव में ऐसा ना सोचिए ठीक है फिर पाक भारत पात्र की यूद 1971 में होता है यूद का कारण था बंगलादिस की सुतनता का वो 1971 में एक नया देश बनता है बंगलादिस ठीक हमारा उपड़ोसी इसमें भी आपका भारत विजय यूगा ये थे आपके कुछ मत्मूँ यूद अब देखते हैं हम लोग आंगल माराठा संधियों के बारे में आप लोग अकसर देखते रहते हैं जब किसी दो पक्चों में लड़ाई होती है तो उनके बाद वो लड़ाई या तो किसी समझोता की तेर्ट खतम होती है उसे ही आप लोग संधी बोद लेते हैं तो इससे भी आपके questions बनते रहते हैं अंग्रेजों तत्था मराटों के बीच हुई मात्वून संधिया हैं यानि कि समझोते हैं यह आपके संधियों के नाम हो गए यह जिस संध में हुई वर्स हो गए और संधी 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 पक्ष जो हो गए यह वो गए तो सूरत की संधी यह आपकी 1775 में हुई थी कब 1775 में किस-किस के बीच रगुनात राओ और इस्ट इंडिया कमपिने के बीच पुरंदर की संधी यह आपकी 1776 में होती है किस-किस के बीच पेशबा मादावराओ नारायन राओ और इस्ट इंडिया कंपनी के बीच बढ़गाओं की संदी ये आपकी 1789 में होती है पेशबा मादावराओ नारायन राओ और इस्ट इंडिया कंपनी के बीच सालवाई की संदी ये आपकी 1782 में होती है बाजी राय दूती है और इस्ट इंडिया कंपिनी की वीच बेसीन की संधी यह आपकी 1802 में होती है पेशबा मातावराव नाराएं और इस्ट इंडिया कंपिनी की वीच देवगाओं की संधी यह आपकी 1803 में होती है भहासले और East India Company की वीच सुर्जी और ज़ून गाओं की संधिता आपकी 1803 में होती है सिंधिया और East India Company की वीच राजपुर घाट की संधिता Troy अपकी 1824 में होती है होलगर्त थे East India Company की वीच नागपुर की संधिता आपकी 1816 में होती है नांगपुर के अप्पा साहेब और इस्ट इंडिया कम्पिनी के वीच ग्वालियर की संदी ये आपकी 1817 में होती है सिंधिया और इस्ट इंडिया कम्पिनी के वीच पूना की संदी 1817 में पेशवा तथा इस्ट इंडिया कम्पिनी के वीच होती मंदसोर की संदी 1818 में होती है होलकर और इस्ट इंडिया कंपनी की भी तो ये आपकी कुछ मात्पूर संदी आती यानि के समझोती याद रख लीजिए ने ठीक है अब चलते हैं भारत में यूरोप पियानों का आगमन होता है उनके बारे में हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले आते हैं आपके देश में पुर्दगाली और सबसे बाद में ये लोग जाते हैं बारतो लॉमिव डियाज यापकर चौदे सो सतासी में आता है आसा अंतरी पहुचा उस जगए को तूफानी अंतरिम नाब दिया थे उसने तो सबसे पहले को न आता है बारतो लॉमिव डियाज यापका चौदे सो सतासी में आता है सत्रह मई 1498 को फुर्दगाली यात्री बासको डिगामा समुद्री मार्ग कैप औप गुड़ हॉप की रास्ते भारत में काली कट बंदरगाप सबसे पहले पहुचता है तो आप लोग कई बार देखते हैं उन्हें पूंच लेता है पूंचते हैं कई उलोग सामान गयान के लिए याद रखिए कि भारत की खोच किस न की थी तो कहते हैं बासको डिगामा अमेरिका की तो कॉलम्बस बताते हैं तो यह वही बासको डिगामा था काली कट के जमोरिन जमोरिन ने बासको डिगामा का स्वागत किया था यानि कि बासको डिगामा जब भारत आया तो उस समय काली गट पर किसका सासंता जमोरे निका बासकोटी गामादवारा भारार से ले जाये गया मसाला उसकी पूरी यात्रा खर्च से 60 गुना अधिक दाम पर लिगा माल लिजिए कि आपके आप कहीं से कुछ सामान खरीदते हैं और आपका खर्च आता है उस पर एक रुपया समझ रहें और आपको फायदा होता है 60 गुना यानि कि 60 रुपय गा तो आप समझ सकते हैं भारत को मत्रिस समय कितना था तो जो भारत से मसाला ले गए बासको डिगामा इन्हें इनकी पूरी यात्रा से 60 गुना अधिक दाम पर बिका इसलिए आपके हां विदिशी आये हुए थी उरुपया इसी लालच में इउरुपया ब्यापारी अफीका स सौना हाथी दाथ एवं गुलाम जैसी चीज़ें ले जाते थे पंदरहे सो तीन इसवी में पुर्दगालियों ने अपना पहला दुर्ग कोचीन में बनाया था कहां कोचीन में पुर्दगालियों ने अपना दूसरा दुर्ग बनाया 1505 में एक कन्नूर में बनाया था 1509 में गुजरातिमम इसकी सयुक्त बेड़े को फ्रांसिसी फ्रांसिसको डी अलमेडा ने पराजित किया था फ्रांसिसको डी अलमेडा पिथम पुर्दगाली वाय सराय था फ्रांसिस्को D. Almeida कौन था पिथम पुर्दगाली वायसराय अलफांसो D. Alvukark 1503 में इसको वेडन कमांडर की रूम में आया और 1509 में इसे भारत का वायसराय निउप कर दिया गया इसे ही पुर्दगीज सक्ति का वास्त्विक संस्थापक भी आप लोग मात दे हैं डी अल्वुकर्क को अल्वुकर्क 1503 में भारत आया था कितने में 1503 में कि अल्वुकर्क यापका 1509 में पुर्थगाली गवर्णर नियुप्त किया हुआ अलफान सो डी अलवुकर्ट पंदरे सो नौ से पंदरे सो पंदरे को भारत में पुर्थ कीज सक्ती का वास्तविक संस्थापक माना जाता है अलवुकर्ट ने गुवा अधीगेर में तिमेया नामक हिंदू से साय था ली ती याद रखिए यह वही गुवा है कि सबसे पहले भारत में हमारे पुर्थ गाली आते हैं लेकिन गुवा और दमंदूई इन पर आपका 1961 तक पुर्थ गाली का गभ जा रहता है 1961 में गुवा से पुर्थ गाली जाते हैं तो सबसे पहले कई बार पूच लिया गया है कुछ है कि सबसे पहले कौन भारत आया था और सबसे बार में कौन गया ते पुर्थ गाली थे पंदरह सो दस में अलवुकर्ट ने गुवा को बीजापुर के सुल्तान यसो आदिल साय से जीता था गुवा में भारत पुर्थ गाली राची की राधानी 1530 में बना पुर्थ गालीयों ने दीब दूइब इवं दमन पर किरमसा 1535 और 1569 में अधिकार किया था यह आपकी यूरोपीय कंपणियों का भारत आगमन पुर्थ गाली कवाय थे आपके यह 1498 में अधिक्या अंग्रेजी कंपणी कवायी 1600 में डच कवाय 1602 में डैनिस कवाय यह आपकी 1616 में है फ्रांसीची यह आपकी 1664 स्वीडिस 1731 में इन्हें आपको याद रखता है क्योंकि कई बार क्रम से लगाने के लिए आ जाता है ठीक है आपकी वेंडे एक जाम में तो डारेक्ट कुश्चन्स बनेगा लेकर अगर इस्टेट PCS या फिर सिविल सर्विस में यह आपका क्रम लगाने के लिए आ सकता है गुआ गोडों के आयत के लिए फिस्द्थ था पुर्दगाली के समय में पुर्दगाली खुद को सागर क स्वामी भी मातते थे किसका सागर का दच्चटपूर्व एसिया से पुर्दगाली को डच्चों ने बाहर किया था पंदरे सो तीन में अलमेडा ने टर्की, गुजराद, मिर्शे की सयुक्त सैना को पराजी कर हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूट पार्ट के लिए अड़े के रूम में इस्तेमाल किया था पुर्टगाली आपके गुआ, दमन, हुद्वीपद, 1961 कव, 1961 थर सासन कहते रहे पुर्टगालीयों की देन की बात करें तो हमारे देश में जो तमाकू की केती होती है जहाज का निर्माण होता है और प्रेंटिंग पेस, इसकी सुरुवाद पुर्टगालीयों की नहीं की थी ठीक है, पुर्टगालीयों के पास अंतिम रोप से ग्वाद वंदूई प्चेत रह गए थी 1961 में आपके ये भी इनसे छेन लिए गए फिर बात करते हैं डच बारत में ब्यापार के लिए सरफ पित्थम पूंजी सयवत पूंजी डचों ने आरह में की क्योंकि इसमें लगू कम्पिनियों की रचना इसपस्ट नजर आती है डचों ने पुर्टगालीयों को पराजीत कर आद्वनी कोची में कोची में 1693 में फोर्ट बिलियम का निर्मार कर आये थी डच इसट इंडिया कंपिनी की स्थापनाOWNja 1602 में हुई थी डच इसट इंडिया कंपिनी की स्थापनाक वी 1602 में बारतियों महाधीप डच उपस्थित थी रही 1605 से 1825 तक 1605 से 1825 डचों को अंग्रेजों ने 1769 के बेदारा की लड़ाई में पूरी तरह पराजित कर दिया था 1690 इस भी तक डचों की मुख ब्यापारी कोटी पोली कट थी 1690 की बार डचों ने नांग पटनम में मुख ख्यालाई बनाया था फिर आते हैं आपके अंग्रेज भारत आने बाला पहला अंग्रेज जाज था आपका रेड डेगन का रेड डेगन इस्ट इंडिया कंपणी की स्थापना हुथी है 1680 में 1680 में 1680 में इंग्लेंड के राजा जैम्स पिथम के दूद के रूम में कैप्टन हॉकेंस सूरत पहुंचता है जहां पर मुगल समराठ जहागीर से मिलने आगरा गया हुए था कैप्टन हॉकेंस जहांगीर के दर्वार में 1608 इसवी में आया था पेचे भी हम लोग देख चुके हैं इसके बारे में तो कैप्टन हॉकेंस किसके समय में भारत आया था जहांगीर के 1608 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्टरी 1611 में मसूली पत्नम में खोली थी अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्टरी कब खोली 1611 में मसूली पत्नम में जहांगीर ने सूरत और पश्मीतर पर फैक्टरी खोलने की जाज़त 1613 में दी थी जहां गीर न है अंग्रेज राज़तूत सर्ट टॉमस रों यह आपको 1615 में भारत आता है बंबई से पहले अंग्रेजों का मुख्याले सूरत हुआ करता है बंबई तो आपका अंग्रेजों का मुख्याले बाद में बनता है पहले सूरत हुआ करता है मसूली पटनम गोलकुंडा राजगा पिर्मोक बंदर गाय था इस समय मद्दरास में अंग्रेजों दार राज थापित के लिए का नाम होट सेंट जॉज था अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी पेंडी कोटी बनाई 1659 में होगली में अंग्रेजों को सरवुत्तम सोरा और अफीम आपका बिहार राज्य से प्राप्त होता था था उस समय अंग्रेज बंगाल से कच्छा रेसम सूती कपड़ा सोरा और चीनी का व्याबार भी किया करते थे बंगाल से पष्चे मंगाल जिसे आप लोग बूढ़ते हाँ जे अंग्रेजी कंपनी को बंगाल में ब्यापार काविशे सदिकार दे दिया गया था अंग्रेजों ने हुगली को 1686 में लूटा कब लूटा 1686 मे? अंग्रेजों ने अपना मुख्याले 1686 में बंबई में बनाए 1661 में इंग्लेंड के राजा, चाल सुदुतिय का विवा, पुर्दगाली राजकुमारी केथरीन से हुगा थो वो कहते हैं मुंबई ने दहेज में ही मिला था बंबई दुई तो इस आउसर पर पुदगालियों ने चाल सुदुतिय को दहेज के रूम में बंबई दुईत पिदान किया था यानि कि इस समय भी आपका दहेज पे था विद्धमान थी अंग्रेजों द्वारा कालकत्ता में दुर्ग का नाम फोर्ट बिलियम था प्या था फोर्ट बिलियम इंग्लेंड वे समराट की सम्मान में ओक्ते किलाबंद बेवसाइक फितिष्ठान का नाम फोर्ट बिलियम रगग खा गया था सर्स चार्ल्स आर्चर इसका पहला फ्रेशिडेंट थे कलकत्ता की स्ताफनापकी 1690 में रखी गई इसके जो संस्तापक थे वो थे जौब चार नौक 1698 में अजी मुसान ने अंग्रेजों को 1200 रुपे में सुत्ता नाती कलिकत्ता और गोविंदपुरी की जमीदारी भी दे दी थी 1698 में फिराते हाँ के फ्रांसी सी फ्रांसी सी ओने अपनी पहली गोटी बनाई थी 1668 में कहां बनाई थी सूरत में लुई चौदरवे के मंत्री कॉलबर्ट द्वारा 1664 में फ्रेंच इस्ट इंडिया कंपिनी की इस्ताफना भी की गई फ्रांसी सी ओने पॉंडी चोरी की निए 1673 में फ्रेंग मार्टीन द्वारा रखी गई थी फ्रांसी सी ओने बंगाल में चंदनगर की पिसिद कोटी 1690 में 90-92 में बनाई थी चंदनगर की पिसिद कोटी 1731 में फ्रांसी सी गवर्णर डूबले की नियुक्ति होती डूबले यूपले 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 की बारत में प्रम बस्तियों की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं पुर्द गालियों की तो इन में था गवा दुईब दमन बसई बोल आदी पश्णमी तटों पर और पूर्वी तटों पर बंबी सें थां मद्रास के निकट था और हुगली था आपका बंगाली के निकट अगर हम लोग डच की बात करें तो मसीली पटनम 1605 में पुली कट आपका 1610 में सूरत आपका 1610 कासिम अगर पटना बाला सोर उसके बाद आपका नांग पटनम 1659 में उसके बाद कोचीन या आपका 1663 में अगर अंग्रेजों की बात करें तो इसका सूरत आगरा अहमदाबाद भडोच बंबई मद्रास हरीहरपूर बाला सोर हुगली पटना कासिम बाजार अगर फ्रेंच की ब पटनम 1669 पांडी चेरी और चंदनगर यह थी आपकी वस्तियां अब हम बात करते हैं बंगाल में कंपनी सासन की स्थाफना देखते हैं अंग्रेजों ने 1659 ECB में बंगाल के हुगली में अपनी कोठी साइज सूजा की अनुमती से बनाई थी फिर मुसीद कुली खां बंगाल का दीवान 1727 ECB में बना 1727 ECB में मुर्सीद कुली खां की नेदन की बाद सुजा उद्दीन ने सासन किया बंगाल पर इस समय बंगाल आपको बहुत महत्वूर छेते था अली वर्दी खां 1740 ECB में बंगाल का नवाब बनता है बंगाल बिहार उडिशा को मिलाकर बंगाल परांत की स्थापना 1733 में की गई थी इसमें कौन-कौन सामिल था बंगाल पिहार उडिशा अली वर्दी खांने अंग्रेजों वो फ्रांसिसियों को कलकत्ता और चंदनगर के किलेवंदी की अजाज़त नहीं दी थी किसने अली वर्दी खांने इसी समय मराठों की अकमड की कारण उडिशा का एक बड़ा हिस्सा अंग्रेजों को देना पड़ा था भारत में अंग्रेजों का सबसे जाना विरूत मराठों ही ने मराठों द्वारां किया गया आपने देखा होगा अंत्त तक ही मराठी अंग्रेजों का विरूत करते रह फिर आपका सिराजुद दॉला 1756 में बंगाल का नवाब बनता है सिराजुद दॉला किले बंदी नहीं हटाने के कारण सिराजुद दॉला 15 जून 1756 में फोर्ट विलियम पर कबजा कर लेता है अंग्रेजों ने सिराजुद दॉला किसे हारने की बाद फोल्टा दूइप में सरण ली थी इसके बाद आपका पिलासी का यूद होता है पिलासी और वक्सर का यूद होने की बाद अंग्रेज यहां नेडाय किस्तिति में पहुँच चुके थी पिलासी का यूद यह आपका 23 जून 1757 को होता है पिलासी बंगाल की नदिया जिली में भागी नथी नदी के बाएं तट परस्ते थे इसलिए आपका पिलासी का यूद बोलते से पिलासी जगए यह यह उद अंग्रेजों की सेनापती रौवर्ट किलाईव और बंगाल की नवाब सिराज़त दौलान यानि कि अंग्रेजों की तरफ से कौन लड़ रहा था इसमें रौवर्वर्ट किलाईव नितित कर रहा था बंगाल का नवाब को था इस समय सिराजवत दुलाव जिसमें नवाब अपने सेनापती मीर जापर की दोगदड़ी के करने के कारण पर आजित हो गए अंग्रेजों ने मीर जापर को बंगाल का नवाब गोसित करती है फिलासी की उद्दी की समय आपका आलमगीर दुती है मुगल बासाय बंद था नवाब की सेना करने ते तीन राजद्रोही कर रहे थी कौन-कौन से मीर जापर याल रतीप खान और राय दुल्लव इसी समय आपकी बिले खौल की घटना घटती है यह आपकी बिले खौल घटना 20 जून 1756 को एक छोटी से कमरे में 146 अंग्रेजों को बंद कर दिया गया था इस मैंसे आपकी केवल 23 को बचे हुए थे और 123 मर चुकी थे दमगोटने से सिराज दौला ने कलकत्ता का दिकारी मानिक चंद को बनाया था बंगाल का सबसे बड़ा बैंकर था जगसेट इनी से साटगार्ट करने की बाद आपका जो पिलासी का युद्वा था हार गया था यूँकि अंग्रेजों ने इन से समझोता कर लिया था नवाब के खास लोगों से मानिक चंद ने गुश लेकर कलकत्ता अंग्रेजों को सौप दिया था अली नगर की संदी होती है फरविरी 1757 में फ्रांसेसी बस्ती चंद नगर को अंग्रेजों ने मार्च 1757 में गीत लिया फिलासी के युद्व की युद्व में नवाब की सेना करने था विश्वास घा साथी राय दुलब और मीर यापर कर रहे थे सिराज उद्वरा की बफादर सेनबती थी मीर मदान और मोहनलाल जो पिलासी में लड़े थे अच्छे से और जो राय दुलब था और मीर यापर यह अंग्रेजों से मिले हुए थे सत्रे सो संतावन में मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया जाता है स्रजद दौलगी हत्या मीर जाफर के पुत्त जो मीरान था इसने कर दी थी मीर कासिम सत्रे सो साटीश भी में बंगाल का नवाब बनता है मीर कासिम ने दस्तक के दोपयों को रोखने के लिए देशी ब्याफारीयों को भी निस्तुलिक ब्याफार करने का अधिकार पेदान कर दिया था कंपिनी उसके अधिकारियों को भरपूर मात्रा में धन देकर मीर कासिम अंग्रेजों के इस्तच्छेप से बचने के लिए सीखी अपनी राधधानी को मुल्शीदाबास से मुंगे अंस्तांतिक कन लिया था इसने उदै नाला के यूद में पराजित होने के बाद मीर कासिम ने पटना हत्याकान करवाया था बकसर के यूद में अंग्रेजी सेना का नेत्त हेक्टर्ण मुनरू कर रहा था तो याद रखना पिलासी के यूद में रोबाइट के लाइट था और जो बकसर का यूद हुआ इस 1764 को लड़ा जाता है बक्सर का यूद अंग्रेजों और मीर कासिम अब इसमें आपकी अबद की नवाब सुजावत दौला और मुगल बासाय साहयालम दुतिये की सैयुक्त सैनाओं के भी चुगा था इसमें अंग्रेजों का नेतित्य हेक्टर मुन्रो ने किया जिसमें अंग्रेज अंतिम रूप से बिजय रहे बबसर के उद में ने बंगाल बिहार उडिशा पर कंपिनी का पूर प्रिबुत इस्थाफित कर दिया तथा अवद अंग्रेजों की दया का पात बन गये से और इ लेने लगते हैं मेज जाफर की मित्तिव आपकी सब्सक्राइब में हो जाती है कम्पणी ने मोगल समराट को 26 लाग रुपी बार्सक देना वार्सक देना सुईकार के इलावाद की संदी के बाद 2765 में बंगाल का नवाब बनता है नजमुद दौला लगान वसूलने के लिए कम्पणी ने बंगाल के लिए मुहम्मद रजा खां इबं बिहार के लिए सिताब राय को निकु किया था यानि कि अब अगरेज आपके करवी वसूलने लगी थे 12 गस्त 1765 के साही प्रमाल के अनुसार मुगल वादसाय साहय अलम दुतियने बंगाल विहार उडिशा की दीवानी जमीदारी इस्थाई रूप से कम्पणी को सौंप दी थी इलावा संदी के तहत बकसर की उन्द की बाद आपकी इलावा संदी हुई थी 1765 में ठीक है उस समय रोबाट कलाइब बंगाल का गवर्णर था के लाइब ने 1765 में बंगाल में दुधिशासन की स्थापना की थी किलाई फरवरी 1766 में सदा के लिए बाहरा चोड़ कर चला गए दुधिशासन की समय ही आपका बंगाल में भायंकर अकाल पड़ा था यह आपका 1770 में पड़ा था अकाल के समय कार्टियल कार्टियर बंगाल का गवर्णर था बंगाल में आपका दुधिशासन 1772 तक चलता रहा कब तक 1772 अब चलते हैं लोग अठारे सो संदावन का विद्रो इससे आपका कुश्चिंस बनते रहते हैं अपसर ठीक है एक नाई कुश्चिंस आता रहता है फिर चाहें आपकी कोई भी परीच्चा हो ठीक जिसमें भी आपको जो पॉइंट है उन्हें याद रखना है दिसंबर 1856 में सरकार ने पुराने लोहे वाली बंदूग ब्रावन बेस की स्थान पर नवीन बंदूग इन फिल्ड राइफल का प्रेयोग किया था 1857 का विद्रो मुक ततकालिक कारण किया था चर्वी वाली काल्तूस आप लोग जानते हैं कि जो भी चर्वी वाली काल्तूस बनते थी या आपके किस गाय के माज गाय की खाल और या पर सुहर की वाली कि sughar मुसलवानों में फिचले पार भे तो इसी लेक को लेकर आपका रिवित्रो खड़ा हुए तो आपसे पूछ लेता है कि इनफील्ड कौन सी बंदूख थी है इनफील्ड राइपल तो ततकालीन कारण क्या था इसका चर्वी वाली कार्दूश 1857 की स्वाधीनता संग्राम का पितीक था कमल और रोटी याद रखिए 29 मार्च 1857 में बहरामपूर की 19 भी नेटिव इनफील्ड फैंटी बिक्टित इसलिए कर दी गई थी क्योंकि सिपाहियों ने नई इनफील्ड राइपल का प्रियूख करने से इंखार कर दिये था क्योंकि इसमें आपके चर्वी वाले काल दूसों का प्रियूख होता था और धार्मिक बहुर्णाओं को ये ठोस पहुंचाता था 29 मार्च 1857 को 34 भी नेटिप इनफैंटी बैरकपूर के मंगल पांडे ने अपने सर्जेंट मेजर बाग की हत्या कर दी थी और मेजर सर्जेंट हुमन को गोली भी मार दी थी इसी कारण मंगल पांडे को आपका आठ अपरेल 1857 को फांसी दे दी गई थी कव आठ अपरेल 1857 को चर्वी युक्त कार्दूस का प्रेयोग ना करने के कारण 9 माई 1857 को उड़ी के घुड सभार रेजिमेंट ने कि 85 सेनिकों को मुद्तल कर 10 वर्स की सजा दी गई थी कितने 10 वर्स की 1857 में ये कि महार विद्रों की सुरुवात होती है आपकी 10 माई 1857 को मेरट से तो पूँचेगा आपका कि 1857 की विद्रों की सुरुवात कहां से होती है मेरट से कब होती है 10 माई 1857 को 11 माई 1857 को बहादुर साइद उतिये को भारत का बात साइद होसित कर दिया जाता है जब अधिकतर छेत्रों पर 1857 में विद्रो को करने वाले लोगों का कब्जा हो जाता है तो उसमय आपकी बहादो साइद उतियों को भारत का वाइसराइट को सित कर दिया जाता है चपातियों और कमल के पूलों का भिने-भिने स्तानों पर भीजना 1857 का विद्रो सची थिव्जिना का पईडाम था और आपको पता होना चीए आपकी जो वीजे पी है इसने इसलिए कमल का पूल चुन्ना पसंद किया ठीक है गरांती का एक उधारन है अप जैसा कि आपको पता हुए 1857 का जो विद्रो गए इसे अलग अलग नाम दिए अंग्रेजों ने अलग नाम दिए तक उलग नाम दिए इसका जैम्स आउट्रम डवलू टेलर इन्होंने कहा कि अंग्रेजों के विरूत हिंदू और मुसल्मानों का सड़ेंद था यह S.N.C. इन्होंने सिस्टन्ता संग्राम बोला था T.R. Homs इन्होंने बरवर्टा तथा सब्वता की बीच युद कहा है। जो R से ही मजूमदार थे आपके इन्होंने कहा कि ना तो राष्टी है अंदूलन है ना ही सुस्टन्ता संग्राम है एल ए आर रीच ने धर्मानों की का इसाईयों की विरूत योद कहा था इसे बेंजामीन डिजराइली इसने एक राष्टी विद्रो बताए इसे इसे भी आपका कुश्चन्स बनता है कईवा यह आपके भारत के राष्ट भारती नायक हैं जो विद्रो के पिरमुक नायक थे यह समय या विद्रो का समय रता एक किंद था यह वेटिश नायक थे जिन्नोंने विद्रो ड़ाने के दबायार और समय विद्रों दभाने का समय था यह तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली के तो यहां का नेतत करता था भारती नायक बहादुर साय जापथ और वक्त खांद यह आपके समय नेतत कर रहे थे यहां आपका समय का विद्रो होता है 11 सी बारे मई 1857 को और यहां का विद्रो दबाय किसने बेटिस नाय जॉन निल निकलसन और हडसन है कव 20 सेप्टमबर 1857 को तरिकानपुर की अगर हम लोग बात करें तो यह होता है यहां का नितित करता थी नाना साहब और तत्या टोपी 5 जून 1857 को यह विद्रो होता है इस विद्रो को किसने दबाय था सर केम्प वेल कब 6 दिसंबर 1857 को अगर लखनव की बात करें आप लोग तो यह वे आपकी बेगम हजरत महिल यहां का नितित कर रही थी यह आपका 4 जून 1857 को होता है इससे दबाय था केम्प वेल ने मार्च 1858 को एक बात आप लोग हम इसा याद रखिए है कई बाल आपका सिविल सर्विस में भी करम से लगाने के लिए आ जाता है पूच लेता है 1857 की लखनव विद्रो का नितित किस ने किया था तो इन्हें आपको याद रखने जहासी यहां का नितित की आपकी रानी लच्विम भाई और तत्या टोपेन है जून 1857 को यहां जिसने वेटिश नायक ने विद्रो दबाये था उसका नाम था यूरोज और यह आपका तीन अप्रेल 1858 इसभी और 17 जून 1858 को दबाये गया इलावाद और बनारस की अगर हम लोग बात करें तो इलावाद बनारस में आपकी नेतत करता थी लियाकत अली जून 1857 को यहां की नेतत को दबाने वाले विद्रो को दबाने वाले अंग्रेज का नाम गया था करनल नील 1858 ठीक है बरेली रोहेल खंड की बात अगर हम लोग करें तो इसमें खान बहादूर खान थे इसके नेतत करता 1857 यहां की अंग्रेज दबाने वाले विद्रो को कैम्प वेल थे 1858 फैजाबाद की बात करें तो इसमें मौलवी अहमद दुल्ला खान थे 1857 यहां विद्रो को दबाने वाले अंग्रेज का नाम था General Genard 1858 में फतेपुर की बात करें हम लो तो अजी मुल्ला यहां कि नेतित करता थी और यहां जिजनों ने विद्रो को दवाया उनका नाम था अंग्रेज का General Renard 1858 को और अगर जगदीश पूर की बिहार की बात करें हम लो तो यहां कुंगर सींग नेतित कर रहे थी अप्रेल 1858 में यहां जो विद्रो दवाया जिनोंने अंग्रेजोंने उनका नाम था विलियम टेलर मेजर बिर्चेंट आया है दिसंबर 1858 में इससे दवाये गया बहादूर साही सेकंड की पत्नी जीनत महल संदेज बहाद की रूम में अंग्रेजों की साहता कर रहे थी यानि कि बहादुर साय जापर बहादुर साय सेकंड यह आपका भारतियों का साथ दे रहे थे इनकी जो बीवी थी जीनत महल यह आपका अंगरेजों का साथ दे रहे थे नाना साब का असली नाम दौन्दू पंथ था क्या था दौन्दू पंथ अठारे सो चपन में हिंदू प्रिदवा बिदभा पुनर विवा अदिनियम आता है धार्मे का युगता अदिनियम एवं सेनावर्ती अदिनियम लागू भी होता है अठारे सो चपन में तो याद रुखना हिंदू विदभा पुनर विवा अदिनियम आपका अठारे सो चप जानी की एक यूरोपिये उसमें आपके च्छे भारतिये थे जो इन फील्ड राइफल थी एक किस बंदूग के स्थान पर लाई गई थी ब्राउन बेस ये भी आपका पूछ लेता है ब्राउन बेस बंदूग के स्थान पर फैजाबाद की विद्रोहियों का नेता था मौलव मौलवी अहमद दूला मद्रास के रहने वाले थे मद्रास इस विद्रों से अच्छू था रहा है यानकि यहांस का कोई चहल पहल नहीं रही अठारे सो संतावन के विद्रों में ब्यापारी सिक्षित बर्थ और भारतिये सास्थ बर्थ सामिल नहीं हुए इसलिए कहते हैं बहुत कुछ हमें मिला भी आम यह जितने भी आपके विद्रों हमारे आंके क्रांति खारी हुए बिच से पेर डाली करी हमें बढ़ें बहादुर साहे सेकंड को हमायू के मकबिरी से अखड़ा गया था बहादुर साहे सेकंड का कुबंदी बनाकर रंगून निर्वासिक कर दिया गया था विद्रों के समय भारत का वो गवर्णर जनरल था लौर्ड केनिग यह भी आपका कुष्टन्स कई बार पूँच लिया विद्रों जब 1857 का विद्रो होता है उस समय भारत का गवर्णर जनरल कौन था तो आपको याद रखना है लौर्ड कैनिग बिहार में आपका जगदीसपुर आरा कि कुष्टन्स ने बागावत का नेतित किया था यानि कि जगदीसपुर बिहार में आपके कुष्टन्स नेतित कर रही थे समय विद्रों के समय कुष्टन्स को बिहार का सिंग कहा जाता है विद्रों की समय कुणर सिंग को बिहार का सिंग कहा गया था पतना की कमिश्णर विलियम टेलर थे इस समय तत्या टोपी और अजी मुलाखा नाना साहब की यी विस्वस्त सेवक थे विस्वास करने तत्या टोपी का वास्तविक नाम भी कही बार पूँच लेता है सामान ग्यान में भी रामचंद पांडूरग तत्या टोपी को वास्तविक नाम क्या था रामचंद पांडूरग नाना साहब नेपाल भाग गई थी समय विद्रोग कतम होने के बार ठीक है तत्या टोपी को उसकी विस्वस्त नहीं है मित मान सींग ने दो किसी पड़ब पकड़वाया था ग्वालियर के मान सींग निकल्सन निकल्सन को दिल्ली में मार दिया गया था अंग्रेजी अधिकारी को लखनव में 1857 के विद्रोग के दोरान अंग्रेज रेजिडेंसी के रक्षा करते हुए सर हेंडरी लॉरेंस मेजर जनरल हेवलाक और जनरल नील की मित्वी हुई थे इसी दोरान रानी लच्मी भाई की मित्व पर जनरल ही रोज ने कहा था कि भारती करांतिकारियों में यहां सोई हुई औरत के लिए मर्द है यह भी कथन आपका कई बार पूंच लिया जाता है तो याद रखना किसके परिफेक्च में कहा था रानी लच्मी भाई की किस ने कहा था जनर बड़े पर सभार होकर लड़ते हुए बीरगती को पराप्त हो गई थी इनकी जो समाधी है यह आपकी ग्वालियर में है फूल बाग के पास तो यह भी आपका पूंच लेता है इनका जनम आपका बनारस में हुआ था और इनकी मित्यों ग्वालियर में हुई थी अगर पूंचे जनम के बारे में क्योंकि पूंच लेता है आप लोग अक्सर इसे क्या करते हैं जहां सी लगा देते हैं तो आपको याद रखना है इनका जनम बनारस में मित्यों होती है ग्वालियर में लेटिनेंट हरसन ने जीवनन बक्त की छोड बहादूर साय की सभी पत्रों को गोली मार दी थी लखनों में विद्रोहियों का नेत्त था की बेगम हजरत महल कर रही थी यहां के विद्रोहों को कॉलिन केम्पवेल ने दबाया था इस विद्रोह यहां का यहां पूंच पी महारानी लच्छी मिवाई की जनम इस्तिली थी वर्नाडसी उत्तरपदेश और समाधी थी ग्वालिया जहांसी में इनकी साधी हुई थी अब रखी बैटिस कंजर्वेटिव पार्टी के संसद बेंजावीन डिजराइली ने 1857 के विद्रोह के बारे में कहा था कि यह एक र राश्टी विद्रोह है 1857 के विद्रोह का फिसासनिक परिडाम सकती का अंत्रन था इस्ट इंडिया कंपनी ने बैटिस समराट को दे दी थी अपनी सकती यानि कि भारत को चलाने की भारत पर सासन करने की सर सेयद एहमद खान ने 1857 की विद्रोह की कारण नों का विसलेशन क करती हुए अंग्रेजों तो था मुसल्वानों के वीच मेल मिलाब की बकालत की दी किसने सर सेयद एहमद खान अलीगड़ अंदोलन के मुख उद्देश मुसल्वानों को अंग्रेजी सिक्षा देकर उन्हें अंग्रेजी राजिका भक्त बनाकर नोत्रियों में अधिकारी करक्षण प्राप करना था यहीं बात करते हैं अलीगड़ांदोलन मिर्जा गालिव 1857 की विद्रोप देखा था किसने मिर्जा गालिव ने इनका जनम मिर्जा गालिव का 1796 की आगरा में और मित्ती वोती है इनकी 1869 में दिल्ली में 1857 की विद्रोप किसम है बेटेन का पिदार मंत्री बिसकॉंट पाम टिष्टन था क्योंकि यह पूंच लेता है और भारत का गवर्णर था कैनन 1857 का विद्रोप आ सफल रहा इसका मुक्ष था जो कारण था यह उजनाओ केंदीय संगठन के कमी थी यानि कि कई या तो विद्रोई विद्रोईयों कुमार दिया गया जो आपके क्रांति का रही थी या फिर वहां का विद्रोप दबा दिया गया था आंगे कोई निद्ध करता भी नहीं था इसमें ठीक है तो जैसा देखा होगा उननीस सो ब्यालीस में आपका यह भारत छोड़ों आंदोलन चलाए गया तो उस समय गांधी जी ने सुता फूर्द विद्रोई आंदोलन कहा था उसे कि मतलब समय अपना नेत्त करना अगर कोई ना बचे क्योंकि नेत्त जब भी विद्रोई हुआ करते थे राष्टी आसन पिणाली को समाप्त कर भारत का असासम सीधे क्राउन के हाथ में कर दिया गया था सैनिक विपलाओ और आसनिक विद्रोई का पिरसार 1857 से अन्ठावन की वीच आपका दो फरवरी 1857 को नौबी स्थानिय पैदल सेना का बहरामपूर विद्रोई 10 मई 1857 में मेरट मैसेनिकों का विपलाओ 11 से 30 मई 1857 दिली फिरोजपूर बंबई अलीगर इटावा बुलंद सहर नसीराबाद बरेली मुरादाबाद आदी उत्तरपिदिस की नगरों में विद्रोई का आराम गुता है समय मुगल समराठ को भारत का समराठ गोसित कर दिया जाता है जून 1857 को ग्वालियर में भारत को चांसी इलावाद सुद्दान को लखनवू आदी में यह अंदोलन फैलता है राजपूताना मदभारत बंगाल की कुछ बावों में आसेनिक बिद्रों की होता है जुलाई 1857 में यह आपका सागर पहुचता है महूद और स्यालकूट जैसे पंजाब के कुछ इस्थानों पर पहुचता है अगस्त 1857 में सागर एवं नर्वदा की घाटी में आसेनिक बिद्रों भी होता है सेप्टमबर 1857 को आपका दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार पुना हो जाता है मद भारत में बिद्रों चलता रहता है अक्टूबर 1857 में आपका कोटा में राजबिद्रों होता है दिसंबर 1857 में सर कॉलिन केंपे बेल द्वारा कानपूर को जीतना और तत्या टोपी का भागना यहां से होता है मार्च 1858 में लकनव पर अंग्रेजों का अधिकार पुना हो जाता है अपरेल 1858 में अंग्रेजों का जासी पर अधिकार हो जाता है और बिहार में जग्दीसपुर के कुंगर सींग का विद्रो होता है माई 1858 में बरेली जग्दीसपुर कालपी पर अंग्रेजों का दिकार पुना हो जाता है रोहेल खंड में भालती विद्रोईयों के चापामार आकमड होते रहते हैं जुलाई से दिसंबर 1858 में संपूर भारत में अंग्रेजी सत्ता पुना इस्तापित हो जाती है इससे विद्रोई को पूरी तरह से दबा दिया जाता है अब 1857 के विद्रोई पर ही आपकी कुछ मत हूं पुस्त के भी लिखी गए है बुक्स तो इनके लेखर यानि की राइटर को आपको याद रखना है यह आपके लेखर होगे यह पुस्ता होगे 1857 यानि की 1857 किसके दवारे लिखी गए है यह है एस एन सेंड इरों ने इस बुक्स को लिखा रिवेलियन 1857 इसके लेखक थे PC जोसी दासिप और म्यूटिनी और 1857 इसके जो लेखक थे वो थे HP चटोबद्याए 1857 इन इंडिया इसके लेखक थे AT Embry, the support mutiny and revolt of 1857 इसके आपके लेखक थे RC मजूमदार सिबिलियन रिविलियन इन दा इंडियान म्यूटिनीज 1857 इसके द्वारा लिखी गई थे 1857 इसके आपका मौलाना अभूल कलामाजाद के द्वारा लिखी गई थे इसके लेखक थे बीडी सावर का दा ग्रेट रिविलियन इसके लेखक थे आपके असोक मेंगता कौन थे असोक मेंगता तो यह था आपका 1857 की विद्द्रो की कहानी अब है आपका नागरिक और गैर आजिवासी विद्द्रो आठारे सुसंतावन का विद्द्रो कतम हो जाता है उसके बाद आपका टॉपिक है नागरिक एवं गैर आदिवासी विद्द्रो इससे भी आपकी कुश्चन्स बनते रहते हैं इससे डारेक्ट कुश्चन्स वा अंडेग जाम में भी आते रहते हैं और आपकी इस्टेट PCS Civil Service में भी आते रहते हैं तो एक तरप यह आपका विद्द्रो का नाम दे दिया है यह आपका जो सन जिस सन में यह हुआ है बो सन है इससे प्रभावित जो छेत रहे हैं उन छेत्रों का नाप इनका जो नेतत्त करता रहे हैं उनके नाम और कारन बस आपको यही प्वाइंट याद रखना है जैसे सन्यासी विद्रों यह आपका 1763 से 1800 चलता है इससे प्रभावित छेत थे आपके बंगाल और वियार इसके जो नेतत्त करता थे उनका नाम था केना सरकार दिरजी नारायन इसके सन्यासी विद्रों का होने का कारण था तीर थ्यात्रा कर लगाना यानि कि जो आपका तीर थ्यात्रा हुआ करती थी इस पर कर लगाने के कारण यह विद्रों हुआ था बाकिंग चन्द चट्टो पद्या है कि उपन्यास आनंद मट में सन्यासी विद्रो का उलेक मिलता है चीए फकीर विद्रो फकीर विद्रो आपका 1776 से 77 की भी चलता है इससे प्रभाविचित था आपका बंगाल इसके जो नितत करता थे मजनूसाय, चिराग, अली और भवानी पाटक और देवी चौधराने इसका कारण था कारवरिच सैनिक, विस्थापित किसान और बेदखल जमिदारों को सरकारी अधिकारियों एवं धरान्यों यानि की बड़े लोगों की पिती आप कुरोस्थार्स में फरे आपका चुवार वित्रो यह आपका पहले 1766 से 72 की भी चलता है इसमें आपका बंगाल एवं बिहार के धालवूम तो इसमें जो नितित करता थी इसमें और दूसरी बार यह चलता है 1795 से 1800 सूले की वीच कैलापाल इसमें नितित करता रहे हैं आग्या जगनात धाल गंगा नारायन और दुर्जट सी मैं इसके विद्रो होने का कारण था बंगाल अकाल एवं बड़ती भूमीकर की कारण इस विद्रो हुआ- फिर आता है आपका पाई की विद्व है आपका अठाऊ सचार से सत्रे की बीच हुआ है और फिर आपका सत्रे से बीच हुआ है इससे फिरवाविच्छी था आपका ओडिसा इसके नित्त करता थी खुर्दा की राजा, बाद में जंग बंदू पहले खुर्दा की राजा नित्त कर रही थी इसका, बाद में जंग बंदू जमीदारों के दिन लगान, मुक्त भूमी के भोगी, खुर्दा एवं सैन बर्ग, पाईकों द्वारा अंग्रेजों के उडीशा पर कमचा अठारे सो तीन में और उनके भूराजस से निती के खलाब विद्रो थाई फरे आपका कट्टा भोगन का विद्रो यह आपका सत्तरे सो बाईसती, सत्तरे सो निन्यानवे की भी चलता है कहा तिरुन, तिरुनल वेली में, तमिलाडू में आपका इसके होने के कारण था, बीर पांड्या, अंग्रेजमादारा, पन्नल कुरीच्चा के राजा को अधीनता सुईखार कराने का त्रयास किया गया था उसी के परिपिप्च में आपका यह विद्रो हुआ थरे आपका विजय नगरम राजा का विद्रो इसके होने का कारण था, अंग्रेज़ों द्वारा राजा से सेना भंग करने, एवं तीन लाख रुपिया भेंट देने की मान, आश्वी कित करने पर, राजा को जागी द्यप्त कर ली गई थी इसमें फरे आपका पोली गरों का विद्रो 1799 से 1801 की वीच होता है इसते प्रभाविच्चित थे आपके तमिल्नाडू, मालावार और तटी ये आंध्विदेश इसके जो नेतित करता थे वो थे कट्टाव, वम्मान और नारायन ग्राव इसका कारण था अंग्रेजी भूमी कर विवस्था और बकाया ना चुकाने पर जमिदारी जब्त करना इसी के प्रभीक्ष में ये विद्रो हुआ थे तरह आपका मैसूर का ये विद्रो हुआ ये आपका 1800 ये 1831 तक चलता है मैसूर में इसके जो नेतित करता थे सर्दार भनला थे बोड़ियार सासक ने सहायक संदी से उत्पन विस्तिये दवाव कुदूर करने के लिए जमविदारों से अधिक राजस की मांग की थे तो उसमें सायनी में यानि कि आपको क्रम से लगाने के लिए पूँचेगा तो सुमलेद करने के लिए आएगा तो आपको डेट भी याद रखना है और इनके बारे में ये भी पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगे फर्याबत तरवनकोर के दीवान बेलू थंपी का बदरों यापका 1808 से 9 के वीच होता है कहां तरवनकोर में इसके जो नेतत करता थे वो थे बेलू थंपी इसका प्रमुक कारण था सहाइक संदीर वारा है लगाये गया सहाइक कर देने में आनकाने रेजिडेंट का द्रश्टा पूर्बग बेवार और दीवान को वटाने की मान की गई इसी के कारण ये विद्रोखा फिर आपका सौराष्ट सौराष्ट की सर्दारों का विद्रोख होता है ये आपका 1816 से 1819 के बीच होता है इससे प्रवाविच्छित रहते हैं आपके कच्छेवं काठियावाड इसके नितित करता रहते हैं राओ भारमल इसका कारण था अंग्रेज्यों की विस्तार की निति तथा कच्छ की आंत्रिक मामलों में हस्त शेव से उत्पन अंग्रेज्यों की पिती घेडा फिर आपका रामो सी विद्रोख ये आपका 1822 से 29 के बीच रहता है इससे प्रवाविच्छित थे आपके पूना और पश्च 1288 इस्वी में अंग्रेज्योंने पेसवास की चित्रों मेर्धिकार कर रामो सीयों को वेरोह कर दिया था ज kicking प्रहू का को को अहुआ playing कि अत्त्रह की होता है पिल्च प्रवाविच्छिच बीच होता है और इसके अगर नेतत करताओं भी बात करें तो इसमें सामिल थी भावू, सरे, चिमनाजी, यादो, नाना दरवारे, रघू भंगरिया, बापू भंगरिया, आदी. इसके होने का कारण था, अंग्रेजों द्वारां दुर्बों के तोड़े जाने, तथा बेगार हो जाने के विरोज में ये विद्रो खड़ा हुआ था. फरे, आपका कित्तूर का विद्रो, ये आपका 1824 से 29 के बीच होता है. इसके से प्रभावी छित था आपका धारवाड की निकट का छेत. इसके नेतित करता थी कित्तूर की रानी, चनंगमा और रायप्भा. इसका प्रमुकारण था सिवलिंग, रोद्य देशाई की मित्यू के बाद, को भी उत्तरादिकारी ना होने पर अंग्रेजों ने गोद के लिए लिए पुत्त को राजा नहीं माना. गोद पिथा को बंदे कर दिया तो है समय. ठीक? फिर हुए आपका सतारा विद्रों. यह आपका 1841 में होता है. इससे पिरवावी छोचेत होता है सतारा. और इसके जो यहाँ नेतित करते हैं धार, रावपवार, और नसिंग, पांटी करो. इसका पिरवों कार्ण था कि सतारा की राजा प्रताप सींग को अंग्रेजों ने हटा दिया था. अपने पद से. फिर आपका गड़करी का विद्रों होता है 1844 में. यह आपका कोलापूर में इससे पिरवावी छित रहता है. और इसके नेतित करता रहते हैं किष्ण दाज पंडित इसका कारण रहता है कोलापूर राज में पिसासने पुनरगटन में इससे बंसा नुगत सैनिक जाती गड़करी की छटनी कर दी गई थी. फिर आता है आपका सावन्त वाड़ी लित्रो. यह आपका 1849 से 45 की वीच चलता है. इससे पिरवावी छित रहता है सावन्त वाड़ी और इसके प्रमुख जो नेतित करता रहते हैं वो हैं फौन सावन्त और अन्ना साहिव. कारण था इसका सावन्त वाड़ी की राजा. खेम सावन्त को हटा कर पिसासन को एक अंग्रेज अधिकारी को सौपना. फिर आता है अलिगड़ की तालुकदारों का वित्रो होता है. यह आपका अठारे सो चौदे से सत्तरे की बीच होता है अलिगड़ में. इसके जो नेतित करता रहते हैं दयाराम और भगवन्त सीन. इसका कारण था मालगोजारी बढ़ाने की बेरोध हुआ था यह वित्रो. जवल जवलपूर के बुंदेलों का वित्रो हुआ यह आपका अठारे सो ब्यारीस में होता है. इससे फिर वाविक चित रहते हैं जवलपूर, आगरा और दमोहुआ. इसमें जो नेतित करता थे बहुत थी मधूर, मधूगर साहे और जवाहर सीन. और इसका कारण था अंग अठारे सोड़तीस से इंक्यावन की बीचे. इससे फिर वाविक चित रहता है पूर्वी गंगाल और इसके जो नेतित करता रहते हैं हागी, सरीयत उल्ला, दादु मिया या फिर मुहम्मद मुसीन. इसका जो कारण था अधिक राजस नेधारन एवं वेद अखली. यह संप इसा है आपका संबलपूर का बिद्रों यह आपका 1827 से 40 के बीच होता है. इससे प्रभावी चित रहता है उड़ीजा और इसके नेतित करता रहते हैं सुरिंद साइं. इसका कारण रहता है अंग्रेजों द्वारा संबलपूर में आंत्रिक मामली में हस्त छेव करना. तो आपका बहावी अंदूलन यह आपका 1820 से 1870 तक चलता है. इससे प्रभावी चित आपके रुहिल खंडव से शुरूआत होता है इसका बाद में उत्तरपर्शिम भारत बंगाल बिहार में इसका विस्तार हो जाता है. इसके जो नेतित करता रहते हैं वो हैं राइवरेली के सेहत अहमद, विलायत अली, मौल्वी नसिरुद्दीन, इनायत अली, मक्सूद अली और मुहम्मद हुसें. और इसका कारण था इसलाम धरांगा पुनारुद्धान, अंग्रेजियों को बाहर खदेरना, मुसल्वान सत्ता की पुनारिस्थापना करना. इसके प्रमुक उत् फिर है पागलपन्ती वित्रो, काँसा है? पागलपन्ती वित्रो, यह आपका 1825 से 33 के बीश चलता है, इसे जो प्रभावी छेत रहता है वो है सेरपूर, पूर्वी बंगाल, और इसके जो नेतत करता रहते हैं वो है करमसाय एवं टीपू. इसका कारण था धार्मिक राज आपका सुरू होता है, फिर आपका कू का अंदोलन, यह आपका 1845 से 1872 के बीश चलता है, कहाँ पंजाब में, इसके जो नेतत करता रहते हैं भगज, जवाहल, मल, मिया साहिब भी बोलते हैं, बालप सीन, राम सीन, यह सिरिफ गुरू गुबिन सीन, कोई अपना गुरू मा इसका कारणता सिक्क धरम में सुधार और राजनितिक सिक्ष प्रवू सत्ता की पुनल स्थापना, फिर आपका खड़के का बिद्रू होता है, यह आपका 1889 में होता है, महाराष्ट में, और बासू दियो बलबंत खड़के इसका नेतित करते हैं, राष्ट की संपत्ती के एवं अकाल पुना हिंदू राज की स्थापना का बिश्यार लेकरे बिद्रो होता है, फड़के बिद्रों, अब आते हैं आपके आदिवासी बिद्रों, आदिवासी बिद्रों, क्योंकि अंग्रेजियों के आने से पहले, आदिवासीं को सुतंता मिली हुई थी, वो कोई रोक टोक करने वाला नहीं था, ना तो राजा रजवारों की समय में उन्हें कोई रोकता था, लेकिन जैसे ही अंग्रेज आए, तो यह यहां भी आपका दखल देने लगी, इसी परिपेक्चे में आपके आंदूलन खड़े होते हैं, तो यह आपके आंदूलन का नाम हो जाता है, यह जिस सन में हुए यह वो सन हो जाता है, रेस्ते आपके पिभादे चेत हो जाते हैं, और यह आपके नेतत करता हो जाते हैं, और यह आपके कारण हो जाते हैं, इतने पॉइंट आपको याद रखना है, तो सबसे पहले आता है बील आंदूलन, यह आपका पह इससे जो प्रभाविच्छी था वो था आपका खांदेश और इसके जो नेतित करता थे वो थी त्यम्मकजी दांगलिया ने भीलों कोक्साया और 1825 में सेवरम द्वारा इसका नेतित किया गया इसका जो कारण था वो था किर्शी संबंदी कर्ष्ट तथा नई सरकार सिभ है इस विद्रों का कारण बनाई पर आपका हो विद्रों यह आपका 1820 में होता है 1822, 1831, 1832 और 1837 यह होता है सिंग भूम छोटा नागपूर में और इसका कारण था सिंग भूम पर अंग्रेजों क अधिका है इसका प्रवों कारण था पर था आपका खासी विद्रों यानि की खासी आंदोन यह आपका 1829 से 1833 के भी चलता है यह आपका असम और मेगाले की पहाड़ी छित में होता है इसके जो नेतत करता थे वो तीरसीन और वर्मानिक और इसका कारण था अंग्रेजों द यह उजना तता अंग्रेजों यह वंबाहरी लोगों का अतिकिरमण इसका करमों कारण था फर आपका सिंग पू आंदोन यह आपका 1830 से 1849 के भी चलता है कहां असम में अंग्रेजों द्वारा अतिकिरमण के खारण यह आंदोन खड़ा होता है फिर आपका कोल विद्रो य 1832 कहां यह आपका चोटा नांगुर ज्यार खंड में जलता है इसके जो नेतत करता थी बुद्धो भगयात और गौमधर कुमर साहब इसके नेतत करता थी इनकी भूमी इनसे चीन कर मुसलिम किर्षकों यहों सिक्खों को दे दी गई थी इसी के परिबेक्च में आपका यह बिद्रो होता है अ तरह है आपका कुया बिद्रों यह आपका 1840 में पहले होता है फिर 45 फिर 1858 फिर 1861-62 में फिर आपका 1889-84 फिर उसके बाद 1922-24 में और यह इससे प्रभाविक छेता चेड़ावरन का राप्पा छेत और इसके जो नितत करता थी उनमें सामिल थी नुमाडोरा 1889-80 की बीच फिर आपके राजन अनंतिया यह आपके 1884 फिर अलूरी सीताराम राजु इसके होने के कारण थे कुवया एवां कुण्डा डोरा मुखियों ने अंग्रेजियों के साम दिया समझोता किसा समझोता करने पर अपने स्वामी की विरुद 1862 तक विद्रो गिया उसके बाद 1889 में मनसापदार ने लकड़ी एवं चराई पर कर बढ़ाने की कौसिस की और जूम खेती पर पीतिबंद लगा गिया यह जूम खेती अभी भी कई छेत्रों में आपकी होती है क्या हुगा करता था इस जूम खेती के अनुसार कि आपने एक जगए खेती की फिर उसके बाद इस खेती को छोड़ दोगे आप लोग फिर दूसरी जगए जंगल साफ करके यहां आप खेती करेंगी फिर एक बार अब जानेक बाद इसके आगी बढ़ जाएंगे इसी कोई इस्थान अंत्रिय किर्सी या फिर आप लोग जूम करती करते हैं ठीक है फिर आपका खौंड वित्रों या फिर इसे आप लोग खौंड अंदोलन भी बोलते हैं या आपका 1846 से 48 के वीच होता है फिर 1855 और उसके बाद 1914 में इससे प्रभाविच्चेत रहता है गौंड माल खौंड माल औरिशा और इसके जो नित्रत करता रहते हैं वह हैं आपकी चक्य विसोई इसका कारण रहता है अंग्रेश पिसास को द्वारां खौंडों की पिछली नर्वली की पिठा मेरिया रोखने के प्यार है प्रयास किया गया यानि की इनकी सामाजी किता में हस्त छेप किया गया इसे के कारण यह आपका आंदोलन सुरु यह पर आपका सवार यह आपका 1856 से संतावन की वीच होता है पालिया खेमदी में इसे वरभावी छेत रहता है वो इसके नेतित करता रहते हैं रादा किष्णा दंड सेना इसका कारण रहता है अंग्रेजियों के अमसार इस आंदोलन की चक्य विसाई की साथ संबंद का से एक बहुत ही महत्कूर आंदोलन है आपका संताल आंदोलन है यह होता है संताल आंदोलन आपका 1856 जारकंड और इसके नेतित करता रहते हैं शिद्दू और कानियों सुरू में ए विद्रू महाचन एवं ब्यापारियों के खलाब था, बाद में से में पुलिस गोरी, कास्तकार, रेल्वी अभियन्ता और अधिकारियों के खलाब हो गया थाई थर उसके बाद है आपका खेरवाड एवं सफाहार अंदुलन ये आपका 1870 की देसक में चलता है, इससे पिरवाबी चेत रहते हैं राजमहिल की पहाड़ियां और भागी रत सुरू में एक के सुरवाड यानि की एक इस्वर को मानन एवं सामाजिक सुधार अंदुलन था है बाद में राजस बंदुबस्त के लिए विरोधवी अंदुलन यही अभियाद सुरू हो गया फ्रयाब का नायकडा अंदुलन यह आपका 1858-68 की भी चलता है कहां पंचमहिल गुजरात में इससे के जो नितित करता थी रोपसीन और जोरिया भगत्ति और इसका कारण था नायकडा वन जाती द्वारा सहिस्तबाद में आस्था और धरम राज इस्थापित करने का फ्रय 1822 में होता है कछार असम में होता है इसके जो नेतित करता है वह संबूदान जादूगर संबूदान को विश्वास था कि इसके अनुवाईयों को गोली भी कोई नुकसान नहीं पहुचा सकती है फिर आपका मुंडा यानि की उल्गुलान वित्रो भी कहते हैं से यह आपका 1899 से 1900 की बीच चलता है कहां छोटा नांगपुर जालकंड में इसके जो नितित करता थी वो थी बिर्शा मुंडा यह आपका भू स्वामियों के विरूद वित्रो था फिर आपका भील वित्रो यह आपका 1913 में होता है बांसवाड़ा डोंगरपुर राजिस्था में होता है इसके नितित करता रहते हैं गोबिंद गुरू शुरू में सुद्धी आंदूलन पर बाद में भीलाज इस्थाबित करने का लग्च निजदारित किया गया इस आंदूलन ही आप फिर और और नाव यह 1914 से 1915 के वीच होता है कहां छोटा नंगपुर जारकंड में इसके जो नेतित करता थे वो थे जत्रा बगर्द सुरू में आया अंदूलन एकसरी प्रवित्ती का था बाद में अंग्रेजों को बाहर खदेड़ना इसका उद्देश बन गया था फिर है आपका कू की आंदूलन यह आपका 1917 से 1919 के वीच रहता है मड़ीपुर में इससे प्रवावित रहता है और इसमें अगर नेतित करताओं की बात करें तो रॉंग मेई जादू नाम एवं राणी गैडिन लीपू लिव इसके नेतित करता थे और इसका कारण था बेट को भड़ती करने का प्रयास पौधांग और जूंग केती बंद करने के बिरोन में आपका अंदूलन खड़ा हुआ अब बात करते हैं हम लोग किसान अंदुलन आधिवासी हो गया गैराधिवासी हो गया और अब आते हैं किसान अंदुलन इस समय किसानों पर भी बेपत्ती चाहिए थी तो यह आपकी अंदूलन का नाम हो जाता है और इसी तरह बर्स हो जाता है प्रभाविचित, नित्त और कारण रंगपूर रंगपूर का अंदूलन होता है आपका 1783 में इसते प्रभाविचित रहते हैं रंगपूर और दीनाजपूर और इसके जो नित्त करता रहते हैं वो एक धीरज नारा है इसका कारण रहता है इस्ट इंडिया कपणी ने जमीदारों पर बढ़ा दिया गया कर बढ़ा दिया था जिसका बोज किसानों पर पढ़ रहा था क्योंकि जमीदारों किस से वसूल करते थे किसानों से और जब आप कि तपके पर पड़ेगा यानि कि किसानों पर इसी तरह प्रिभापड़ा फिर होता है आपका मोपला विद्रों मोपला विद्रों होता है आपका 1836-1800 चंगन के वीच मालावार केरल में इसका कारण था अंग्रेज्यों द्वारा नई राजस विवस्था लागू करना तथा जनामी साजीधारी पर आधारी दुगुराजस के सरोग में परिवर्तन करना इसका मुखकारण था तरय आपका नील विद्रों होता है 1869-60 के वीच होता है कहां बंगाल में इसके जो नेतत करता थे दिगंबर विश्वास और विश्नु विश्वास इसके नेतत करता थे य युरूपिये लोगों दारा किसार्म से बलपूरवक नील की खेती करवाना इसका प्रमुक कारण था यह आपका चंपारण की तरही आंदुलन है फिर आपका पावना विद्रों होता है आंदुलन 1873 से 76 की बीच होता है कहां बंगाल में इसके जो नेतत करता रहते हैं इसान चंदराय एवं संभू पाल इसका प्रमुक कारण था अधिक लगान और 1869 के अधिनियम 10 के तहत मिली कास्तगारों को की जमीन पर कबजे की विरूद्य सड़ें दोर बेदखली फिर आपका दक्कन उपदिव दर्वे होता है या आपका 1875 में इसमें प्रबाविच छित रहते हैं महराष्ट के पूना अहमधनगर सोलापूर और सतारा जिलों में होता है इसका प्रमो कारण था रियत बाड़ी छित के किसान करज अदाएगी को लिकर कर महाजनों के सिकंजी में अकाल के बाब जू लगावन की दर में पचात पेस्ति की विध्धी होई यानि कि उसी तरह है कि मतलब अकाल पढ़ गया फिस भी आप लो कर बढ़ा रहे हैं तो इस 1890 से 1900 की बीच होता है पंजाब में इसका प्रमो कारण था ग्रामीर रड़ ग्रिष्ट था और क्रसकों की भूमी का आकिरसक बर्ग यह था महाजनों के पास हस्तांतरन यानि कि किस जो किसान थे उनसे जमीन चीन कर महाजनों को हस्तांतरन की जा रही थी है फिर आपका कि इससे प्रवावी चित था मेवाड और इसकी नित्यत्यकरताओं की बात करें तो इसमें सामिल थी सीता रामदाव भूप सींग और विजय सींग पत्थिक और मडिक लाल कि इसका प्रमो कारण था किसानों पर 86 पिकार की टाइप के कर लगाए गए थे फिर आपका होता है चंपारण एक गांधी द्वारा सफल आंदूलन था पहला भारत पर चंपारण 1973 चंपारण रामनगर मौतिहारी बेंतिया और मदूबन इससे प्रवाविच छित थे इसके नेतत करता थी महत्मा गांधी तिनकटिया पिडाली, सहरवेसी, लगानपिती और तवान एक मुस्त मुआपचा की विरोध में यापका आंदूलन हुआ फिर आपका खेड़ा आंदूलन होता है यापका 1918 में होता है कहां खेड़ा गुजरात में इसके नेतत करता भी आपके महत्मा गांधी ही रहते हैं फसल वरवाद होने के बाप जूस सरकार मालगुजारी बसूल कर रही थी तो याद रखे चंपारन आपका 1918 में होता है खेड़ा आपका 1918 में होता है फ्रयापका अबद अबद अंदूर यह आपका 1919 से 1922 की बीच होता है इससे प्रवाविच चेत रहते हैं प्रतापगड रायवरेली सुल्टानपुर और फैजाबाद और इसके नितत करता रहते हैं जिंगुरी सिंग और रामचंद इसका प्रमकार्ण था अवेद लगान क संसोधन अदिनियम लगान में बड़ोत्री इसके आपके प्रमुक कारण थे फिर आपका एक अंदूलन 1920 में होता है इससे प्रवाविच चेत रहते हैं बारवं की हर्दोई, बहराईच और सीतापुर यानि की उत्तरपितिस में इसके जो प्रमुक के नेतत करता रहते हैं प्रमुक कारण थे लगान में बड़ोत्री के कारण यान्दूलन होता है फिर आपका मभोपला बिद्रो होता है यान्दूलन 1921 में मालावार केरल में इसके नेतत करता रहते हैं याकूब हसन, यूगोपाल मैनन और पी मुहित्वीन कुवा इसका प्रमुक कारण रहता है अधिक लगान बेदकली और अंग्रेज मुदारा अली मुस लियार को पकड़ने के लिए तिरू रांगडी की मस्जिद पर चापा इसका प्रमुक कारण रहता है पर आपका बारदोली कांदोलन एव 1918 में होता है सरदार की उपादी इसी दोरान मिली थी याद रखिये सरदार पटल को बल्लभाई पटल को सूरत का बारदौली तालुका इसके प्रभाविचता सर्दाय बल्लभाई पटलने इसका नित्त कियाता है इसका प्रमो कारण था लगान में बड़ोत्री हाली पत्ति यानि की बंदुगा मजदूरी पर यह आपका आंध कांदुलन यह आपका 1923 से 38 के बीच रहता है इससे प सत्त नारायन दंडू और सत्त नारायन राजू इसका कारण रहता है राजस्व में पौने उन्नीस पितिसत खेत जोतने और मचली मानने की अधिकारों को लिकर संगर्ष छेड़ चेड़ा गया था इसके तहता पर आपका मालावार की किर्शक आंदुलन यानि की मालावार की किसानों कांदुलन यह आपका 1934 से 40 के बीच होता है केरल का मालावार इसके नेतरत करता रहते हैं आ रामचंद बेदु मगडी और बी किष्ण पिल्लई टी पिकासम इसका जो कारण रहता है सावंती वसूलि या नभी करनी है सुल्क और लगान की अग्यम अदाई की फिर बिहार में किसान सभा कांदुलन यह आपका 1939 से 49 के बीच चलता है कहां बिहार में और इसके जो नेतरत करता रहते हैं स्वामी सहजानन इसके नेतरत करता रहते हैं जमीदारी उन्मूलन गैर कानूनी बसूलि कास्तकारों की बेदकली बकास्त जमीन की बापसी यह पिर मुक कारण रहते हैं इसमें फिर आपका पंजाब का किसान अंदुलन 1930 से 40 की बीच चलता है इससे प्रभाविच छित रहते हैं जलंदर अमरसर होसियारपुर लायलपुर और सेखपुरा पंजाब इसके अगर नि इसके कारणों में सामन लेती हैं भूराजस में कटोती रडों की बुकतान में इस्तगन और ततकाली कारण अमरसर और लाहूर में भूराजस का पुनर निधारण और नहर में नहरकर में बेत्री फिर है उसके बाद आपका वरली का अंदुलन या आपका 1945 में होता है इससे प्रभावी चित रहते हैं बंबई के निकटवर्थी चित और इसके जो नितित करता रहते हैं गोदावरी पुरू लेकर इसके नितित करता रहते हैं इसके कारण थे जंगलों के ठीकेदारों नानी केट्स को बेट बेगार के बिरोत होता है आपका अंदुलन फिर आपका तिभागा अंदुलन उननीस्व च्छालीस में इससे प्रभावित च्छित रहते हैं दिनाजपुर रंपूर जलपाई गुडी मेमन सीम मेंदिनापुर 24 परगना और खुलना इससे प्रभावित यह सभी च्छित रहते हैं इसमें जो नेतत करता है उनका नाम है किष्ण बिनोद्राय अवनी लाहरी सुनेद सैन भावानी सैन और मौनी सिंग और इसके जो नेतत में जो होता है इसके बाद आपके कारण है बटाईदारों ने फैसला किया कि आधा की जगह भी जोतदारों को एक त्याई उपज देंगे सरकार ने बरगाकार बरगादार विद्याक पारितकर खिसानों को कि मांगों की पूर्टी की इसके तहरे फिर आपका होता है फुनरप्पा का बिद्रों फुनरप्पा वाइलार का अंदुलन 1946 में होता है कहां तरवन कोर में होता है इसके जो नेतत करता रहते हैं बुए पनत धानू पिल लए और इसका कारण रहता है अन्न की कमी दिवान सी पी रावा स्वामी अयरका अमेरिकी नमूना तरप ताकि अंग्रोईजयों के जाने के बाद एक सुतन्द तरवन को उसके नेंतर में रहे फर होता है आपका तेलंगाना का यह आपका 1946 से इंग्यावन तक चलता है कहां तेलंगाना में आंध्यपेदिस से अलग करके आपका तेलंगाना दो जून 2014 को नया राज बनाए गया था ठीक है तो यह आपका संद्रेया इसमें आपका निजाम जमीदारों साहुकारों तथा ब्याबारियों के विरूट संगर्ष बेकार बिट्टी जमीन और हत्याना इसके प्रमुख कारण थे तो यह आपके किसान अंधुलन थे फिर आपके हैं धार्मिक और सामाज सुधार आंधुलन हिंदु धार्मिक सामाजिक आंधुलन यह आपके संगर्ष बेकार नाम हो जाता है जो इसकी संथा बक्ति उनका नाम है जिस सन में हुआ वो सन है और इस स्थाने आपको आदमी यह सभा इसके जो संस्था बक्ति वो थे राजाराम हो रहा है कब 1815 में कहां हुआ था कलकत्ता में और आपका ब्रह्मा समाज इसके मही संस्था बक्ति राजा राम मोहन रहे हूए यह आपका 1818 में कलकत्ता में तो यह आपका कही वाद पहुँच लिता है याद रहे हैं धरम सबाब इसके जो संस्थाबक होते हैं रादाकांत देव कब 1839 में कलकत्ता में तत्थ बोधिनी सबाब इसके संस्थाबक थे देविन्दनाट टेगोर और 1849 में ये बनते हैं कहां कलकत्ता में परमहंस मंडली इसके नेतत करता यानि की संस्थाबक रहते हैं गोपाल हरी देश्मों 1840 में कहां बंबई में फिर आपका रहनो माई माज दायन सबा इसके नेतत यानि की संस्थाबक रहते हैं दादा भाई नौरो जी एस एस बंगाली कब 1859 में बंबई में बनती है फिर आपका रादा स्वामी सत्संग इसकी संस्थाबक थी तूलसी राम सिब्दयाल कव 1861 में यी बनती है आगरा में फिर आपका भारतिय ब्रह्मा समाज इसके नेत शंस्थाबक रहते हैं की सवचन सैन 1866 में कलकत्ता में फिर आपका प्रातना समाज बनता है इसके संस्थाबक रहते हैं डॉक्टर आत्माराम पॉंडूराम और एमगी रनाडे 1866 में बंबई में फिर आरे समाज इसके संस्थाबक रहते हैं स्वामी दयानन सरसुती 1875 में यी बनती है बंबई में फिर आपका थियो सॉफीकल सुसाइटिटी इसकी जो संस्थाबक थी वो थी मैडम एच बी बिलावत्स की और कनल एच एच एस अलकॉट ये कब बंदा है 1875 में नीवार्ट में याद रखे फिर आपका साधरन बह्मा समाज इसके जो संस्थाबक रहते हैं आनंद मोहन बोस रहते हैं 1878 में बंती है कलकत्ता में दक्कन एजूकेशन सुसाइटी या आपका urf के नित संस्थाबक रहते हैं जी जी आगर कर याOOOOOOOO 8884 में बनती है पूञ में कहां पूञ में पर्याप्की इंडिया नेशनल सोचल कौन पेंस इवंती है автом्ग रणाडस के संस्थाबक रहते हैं 1887 में बंबभाए में पर्यापकी देव समाज इसके संस्तापक रहते हैं शिवनारायन अगनी गुत्री यापका 1887 में बनती है लाहूर में फ्रयापका रामकिष्ण में सन्थ इसके संस्तापक रहते हैं स्वामी बिवेक अन्थ यापका 1897 में बनती है बेलूर में सर्वेंट आप इंडिया सुसाइटी इसके संस्थापक रहते हैं गोपाल किश्म गोखली 1905 में बनती है बंबई में फ्रयापका पूना सेबा सदन इसके संस्थापक रहते हैं स्रीमतिही रामा भाई रनाडे यह 1909 में बनती है आपकी पूना में सोसल सर्विस लीघ यह आपका इसके संस्थापक रहते हैं एन एमजोसी 1911 में महते कहां बंबई बिस्सभारती इसके प्रयाबॏयर्ट जो संस्था परक्राइथी उनका नाम है रवे नाट्टेख टाकुर 1912 में भनती है कलकत्ता में सेबा समती इसके संस्था परक्राइथी ए-चैन कुंजरू 1914 में मती है इलावाद में जिसे आज आप लो प्रेयाग राज के नाम से जानते हैं प्रेयाग की सेवा समती बॉय स्काउट इसोसीएशन इसके संस्तापक थे सिरी रामबाच फे इसकी स्थापना होती है और बंबई में इसकी स्थापना की गए थी हिंदु महासला इसके संस्तापक थे वो थे मदनमुहन माली निज़म्क्या वन हरिद्द्वार में इसकी स्थापना होती है करा कुछ बीमेंस इंडियां सोची इसके जो संस्ता बक्त है लेडी चदा सिफ आया है इसके लिए संस्ता बक्त है 1970 में इसकी स्तापना होती है मद रास में कहां मद रास में कि स Raum का मुस्लिम सामाजी का अंदोलनों का अठार में का अंदो飯तों तो इनके भी आंदोलन देख लेते हैं यह आपके आंदुलन हो जाते हैं बर्स हो जाता है एश्थान हो जाता है यह संस्थापक हो जाता है फराजी आंदुलन 1838 में होता है फरीतपूर बंगाल में होता है यह आपका कहां? फरीतपूर बंगाल में इसके संस्थापक रहते हैं हाजी, सरीतुला और दादु मिया तैयूनी आंदुलन ये आपका 1849 में होता है ये ढाका में होता है इसके जो संस्थापक रहते हैं करामाती, अली और जौनपुल फिर होता है दार उलूं अतबा देवबंद आंदुलन भी आप लोग इसे बोलते हैं ये आपका 1866 में होता है, कहां देवबंद में इसके संस्थापक रहते हैं मुहमद कासिम, नौत नभी, एवं रासिद अहमद गंगोई फिर आपका अली गड़ आंदुलन होता है, 1875 में, अली गड़ में इसके संस्थापक रहते हैं सरसेद अहमद खान अहमदीय आंदुलन ये आपका 1889 में होता है, इसके स्थान रहता है फरीद कोट में होता है कादिया की मीड़्या गुलाम अहिमाद इसके संस्थाबक रहते हैं फिर आपका नदवाताल अंदुल नदवार उल उलेमा यह आपका 1894 से 95 गीवीश होता है लखनौ में इसके संस्थाबक रहते हैं मौलाना सिबली नुमानी ठीक है? फिर आपका निम्न जाती है अंदुलन एवं संगठन्ते आपके यह आपकी अंदुलन हो जाते हैं बर्स हो जाता है स्थान और इसके संस्थाबक सत्य सोधक समाच यह आपका 1873 में बनता है कहां महराष्ट में कौन इसका संस्थाबक थे हैं? जोदिवा फूले फिर आपका अरविपूरम आंदुलन 1888 में अरविपूरम केरल में होता है इसके संस्थाबक रहते हैं स्री नारायन गुरू फिर आपका स्री नारायन धरम फरी पालन योगम यह आपका 1902 में बनता है केरल में इसके संस्ताफ़क रहते हैं सिरी नारायन, डॉक्टर पल्यू एबं कुमारन आसन, फर आपका डिस्पेश्ट किलास मिसन सोसाइटी, 1906 में यह आपकी बंबई में होता है, बी आर सिंदेश के संस्ताफ़क रहते हैं, फर आपका बहुजन समाज, यह आपका 1910 में होता है, स् संस्ताफ़क रहते हैं मुकंदराव पार्टे, फर आपकी जश्टिट पार्टी, 1915 सूले में मदरास में होता है, इसके संस्ताफ़क में सामेल रहते हैं, सी एन मुदालिया, टी एम नायर, और पी त्रयाग राज चिप्टी, फर आपकी वहिश्ट कित हिद कार्णी सभा, 19 1924 में, यह आपका बंबई में होता है, डॉक्टर भीमरा अंबेडकर, इसके संस्ताफ़क रहते हैं, आत्म सम्मान आंदोगन, यह आपका 1925 में होता है, मदरास में, इसके संस्ताफ़क रहते हैं, इवी रामस्वामी, नायकर पेरियार, फिर आपका हरीजन सेवक संग, 1932 म यह आपका पूना में होता है, महतमा गांदी, इसके लिक संस्ताफ़क रहते हैं, यह भी आपका कई बार पूच लिया गया है, तो आपके निम्न जातिय संगटन भी है, नडार महाजन संगम, 1910 में बनता है, मल्याली मेमोरियल, यह आपका 1891 में बनता है, लिंगायत सबा 1897, बुक्कालिक सबा 1906, महिस समती 1901, सत्य सोधक समती 1893 में बनती है, यह भी आपके कुछ मातुरून आंदूलन है, इजावा आंदूलन, यह आपका केरल में होता है, पल्ली आंदूलन, यह आपका तमिलाडू में होता है, आत्म सम्मान आंदूलन, तमिलाडू में ह महार आंदूलन यह आपका महाराष्ट में होता है, नामसुद्ध आंदूलन यह आपका बंगाल में होता है, नाडार आंदूलन यह आपका तमिलाणू में होता है, नायर आंदूलन यह भी आपका तमिलाणू में होता है, सत्त सोधक आंदूलन यह आपका महाराष्ट में होत कि बारे में बंगाल की गवंणर 1773 के रेगु लेटंग एक्ट के अनुसार हम लोग देखें तो रोवाइट कलाइब का पिथम सासन इसका रहता है 1757 से 60 की बीच फिसके बाद आता है हॉल बैल या आपका 1760 में आता है फिर आता है आपका बिंसी टाट या आपका 1760 से 65 की बीच रहता है फिर आता है आपका रोवाइट कलाइब दूसरा सासन या आपका 1765 से 66 की बीच रहता है अना बैरेलिश्ट happy Siya का सरसट से 69 की बीच रहता है फिर आपका tying कोटीयर यापका 69 से Yaminer की बीच रहता है पर आज का वारें हैस्टिंग्स हैंश का 1772 से 74 तक रहता है एंधकी बंगाल की गवरंणर ति, अब बात करते हैं बंगाल की गवर्नर जरनलों की बारे में इनसे आपकी पुसिछ इनस कई बार बनती रहते हैं वारेंग हेस्टिंग वारेंग हेस्टिंग्स या अफका 374 से 1785 तप रहता है इसके समय में मुख्य घटनाएं घटती है Council of Supreme Court से जगड़ा होता है, Council और Supreme Court के बीच जगड़ा होता है, इसके मैं समय ही पित्थम मराथा और दूतिय में सूर यूद होता है, इसी के समय पीछ इंडिया का इंडिया अधीनियम आता है, 1784 में, इसी के समय ऐसी आटिक सुसाइटी की स्थापना होती है, सुरक्षा प्रिकोष्ट या फिर रिंग भैंस की नीती, बंगाल में दुए सासन की समाप्ती होती है, इसी के समय, कलकत्ता में उचनियालई की स्थापना और महावियो इस पर चलता है, फिर इसके बाद आता है आपका सर्जॉन मैग फर्सन, यह आपका 1785 से 86 की बीच रहता है, यह आपका आइस्थाई गवर्नर जनल था, क्या था, आइस्थाई गवर्नर जनल, लॉर्ड कॉंड वालिस, यह आपका 1786 से 1793 तक रहता है, इसके समय की प्रमुक के गटना है अदालतें, भूमीकर और नौकरियों में सुधार, तितिय मैसूर इउद इसी के समय होता है, बंगाल में इस्थाई बंदोवस्त परणाली की सुरुवात होती है, और सिविल सिवा करसेरिजन होता है इसी के समय, लॉर्ड कॉंड वालिस की समय, नियाएक संगठन की स्थापना होती है, जिलों में पुलिस थाना की स्थापना और कॉनड़ बालिस कोड का निर्माड भी इसी के समय होता है फिर आता है आपका सर जॉन सौर ये आपका 1393 से 1798 तग रहता है इसके कारकाल की प्रमुक घटना है आलश्ट छेप की निती देशी राज्यों में फ्रांसिसियों की सडेंद इसके कारकाल की प्रमुक घटना है इसके कारकाल की रापता है आपका लॉर्ड बेली जली या आपका 1798 से 1805 तक रहता है इसके कारकाल की पिरमुक्ष घटनायती साहेक संधिया, चत्तोर्थ मैसूर यूत, दुतिये और तितिये मराठा यूत, साहेक संधी करने वाली राज इसमें हैतरावाद, मैसूर तंजोर, अवद पेसवा, वरार, भौसली और सिंधिया अधी सामिल होते हैं अठारे सो इसमी में कोट, फोर्ट बिलियम कॉलिज की स्थापना की गए, फरन्तु नागरिक सेपा में भलती यूगकों के, पिसीक्षण में जानदा बय की कारण, अठारे सो छे में से, इंगलेंड के हेलीवरी, इस्थ कॉलिज की स्थापना की गए, एस अभी घटनाया आता है, दुबारा, इसकी कब्र आपकी गाजीपुर में है, कहां उत्तर फिदेश में, याद रखी, फिर आता है सर्क जॉन बार्लो, यह आपका अठारे सो पास से अठारे सो साथ के वीच रहता है, मराठों ने नई संधियां, मराठों से नई संधियां, और बंगलोर में सिपाही विद्रों इसे के कारिकाल की प्रमुप गटनाया है, फिर आपका लॉर्ड मेंटू आता है, यह आपका अठारे सो साथ से अठारे सो अठारे की वीच रहता है, इसके समय में आपकी सेमांत राज्चों से संधियां होती है, उत्तरा सिसियों के उपने वेसक पर सिंदारियों का दमन, मराठों की सक्ति का अंद, सिप्चा को राज्च की सहायता और अदालतों में सुधार, उत्तिय अंगल मराठा योद्ध होता है, और आंगल नायपाल योद्ध इसी के समय होता है, ठीक है? फिर इसके बाद आपता है आपका लॉर्ड है, एम हर्ष्ट ये आपका 1823 से 1828 के बीच रहता है, इसके समय में बर्मा का पितम योद्ध होता है, वेरापुर की चावनी और सैनिक केम्प में 1824 में बिद्रो होता है, फिर आपका लॉर्ड विलियम वेंटिक, 1828 से 1823 के बीच, ठगी पिताकंत, राजारुम मुहराय के सहयोग से सती पित मैसूर का अंग्रेजी राच में बिले, इसी के समय होता है, लॉर्ड विलियम वेंटिक के समय, फिर आते हैं भारत की गवर्नर जनर, ये आपकी 1823 के चार्टर रेक्ट के अधिन, तो इसमें सबसे पहले बनता है लॉर्ड विलियम वेंटिक, ये आपका 1823 से 1835 के बीच रह लॉर्ड विलियम वेंटिक को, और मैंकाले की रिपोर्ट इसी के समय आती हूं, ली कमीशन की व्युक्ती भी इसी के समय होती आपकी, फिर आपका आता है सर्चार्स मेंटकॉप, ये आपका 1835 से 1836 के बीच रहता है, इसके समय की सबसे प्रमुग घटना थी, फ्रेस की सु लॉक्लेंड, ये आपका 1836 से 1842 तक रहता है, इसके समय की पिथम पहली घटना थी, पिथम आंगल अपगान योथ, फिर आपका आता है लॉड एलन बरू, ये आपका 1842 से 1844 तक रहता है, इसके समय में की कार की बात करें, तो सिंध पर अंग्रेजी समराज में मिलाएगा, रवीबार की चुट्टी जो आपकी 1833 से शुरू ही, ये आपकी लॉड एलन बरू की समय से हुई थी, जो आप रवीबार की चुट्टी देखते हैं, ये आपकी 1843 से शुरू हुई थी, पिर आता है आपका बिलियम बिल बर, फोर्स बर, इस्थापन, ये आपका 1844 में मनत रहता है, फिर आता है आपका लॉड हाल्डिंग्स, ये आपका 1844 से 48 तक रहता है, इसके समय का प्रमुक का रहता है पितम आंगल सिक्ख्यूद, फिर आपका लॉड डल होजी रहता है, ये बहुत ही मात्मूर है, इससे आपकी कुष्ट्यन से बहुत बार बन चुके हैं, बनती रहती हैं, तो ये आपका 1848 से 856 के बीच रहता है, इसके समय की प्रमुक घट्नाओं में सामेल है, दूसरा आमिल सिक्ख्यूद, हडप की नीती, रेलों का आरम, यानि कि इसने रेलों का आरम किया था इसी की समय, सासन सुधार, हडप नेती केंदगर राज, इसमें आपका सतारा जयतपुर, और संबलपुर, बधाट, उदैपुर, जहांसी, नांगपुर, तार सेवा आरम इसी ने की थी, नांगरिक सेवा में पितियोगता परीक्षा आरम इसी के समय हुए, पबलिक वर्क्स डिपार्मेंट की स्थापना की इसी के समय हुए, भारती राजचिछित का अंतिम बिस्तार इसी के समय हुए आपका, फिर आता है आपका, लौड कैने, यह आपका 1856 से 1858 तक रहता है, कंपेनी के सासन का अंत, विदभाप उनरविवा अधीनियम पारित हुए, बंबई करकत्ता तथा मद्रास में, एक-एक उच्च नियाला की स्थापना इसी के समय की गई, महाले का परिक्षक का पद का गठन भी इसी के समय हुए आपका हुटता है, ठीक है, फिर यह हैं आपका 1858 से 1862 की बीच रहता है, इसके समय की प्रमुख गटना है, रेलों का विस्तार होता है, विवस्तापी का सभाओं के सदस बड़े और 1861 का भारतिये परिशत अधिनियम इसी के समय आता है, हाइकोट की स्थापना इसी के समय होती है, भारतिये दंड पिक्रिया सहता इसी के समय की गटना है, फिर आता है आपका लॉड एलगिन, यह आपका 1862 से 1863 की बीच रहता है, इसके समय की प्रमुख गटना थी भावी आंदुलन का दवन, फिर आपका सर जॉन लॉरेंस, यह आपका 1864 से 1869 की बीच रहता है, इसके समय की प्रमुख गटना होती है, अ किसमय होता है फर आपका लॉड मेव लॉड मेव यह आपका 1859 से 1872 की वीच रहता है फरांतीय सासन में सुधार मेव कॉलेज अजमेरी की स्थापना पित्थम जन्गणना की सुरुआत किर्शी विवाग की स्थापना यह point आपका कई बार questions के रूम में बन चुपा है याद रखिए आप लोग जो पिथम जनगणना हुई थी शुरुआ यह आपकी Lord Meo के साथ काल में हुई थी अठारे सो बक्तर में लेकिन नेमित जनगणना आपकी कब हुई थी Lord Ritpan के काल में अठारे सो 81 में तो यह आपका कई बार questions बन चुका है तो आपको याद रखना अगर पूँचे कि पिथम बार जनगणना कब हुई थी तो आप Lord Meo के समय बताईए अठारे सो बक्तर अगर पूँचे कि नेमित जनगणना कब हुई थी तो आपको 1881 में बताना है लॉर्ड रिपन की समय ठीक है तो इसके बाद आता है लॉर्ड नॉर्थ बुरुक यह आपका 1882 से 1886 की बीच रहता है इसके समय का प्रमुक एकार था अफगान निती तटरस्ता जारी और कूला आंदूलन लॉर्ड लिटन यह आपका 1886 से 1880 की बीच रहता है दुतिय अफगान योर्थिस के समय होता है अकाल आयूक गठन वर्ना कूलर प्रेस एक्ट और 1872 इस भी में कित्हम जन्गनना की सुरुआत होती है भारतिय सास्त अधीनियम पारित होता है बाहरानी विक्टोरिया को केसर यह हिंदी की उपादी प्यदान की गए लॉर्ड रिप्पन यह आपका 1880 से 1884 की बीच रहता है अफगान योद की सवाक्ती एलवर्ड विल परभाईस फ्रेस की सुदंता इस्थानिय सुसासन की सुरुआत सरफ पित्हम नीमित जनगड़ना और पित्हम फेक्टरी एक्ट अदिनियम इसी के समय आया ठीक है लॉर्ड दप्रेंग आपका 1884 से 1888 तक रहता है इसके समय की प्रमुक घटनाथी कॉंग्रेस की स्थापना तीसरा आंगल बर मायूत पिर आपका लॉर्ड लैंस डाउन ये आपका 1888 से 1894 तक रहता है 1892 का सुधार मुसलिम संगठन का आरम भारत और अफगानिस्तान की मत दूरन रेका का निर्धार है दूसरा कारखान आदिनियम इसी के समय आता है पिर आपका लॉर्ड एल्गिन दूतिये ये आपका 1894 से 1899 की बीच रहता है 1895 से 1895 की मत बहेंकर अकाल इसी के समय पढ़ा था लॉर्ड एल्गिन दूतिये की लॉर्ड करजन ये आपका 1899 से 1905 की बीच रहता है सातन्त सासंत्तन सिक्षा सुधार महामारी और अकाल बिस्विध्यालाय आयुक का गठन बारतिय पुरातत विवाग की स्थापना, बंगाल विभावाजन रेल बेबोर का गठन और फ्रेजर कमीशन पुलिस सुधारे से संबंदी थे ये आपकी लॉर्ड करजन के समय होती है यहां आपको यह कुष्टन कई बार कुछ लिए रहे है यह भी आपको यांद रहे है जो आपका बंगाल विभाजन होता है किसके समय लॉर्ड करजन के समय 1905 में और इसे रद कब किया जाता है बंगाल विभाजन रद होता है आपका लॉर्ड हर्डिंग के समय याद रहे है तो बंगाल विभाजन लॉर्ड करजन के समय होता है और रद होता है लॉर्ड हर्डिंग के समय लॉर्ड करजन के बाद आता है लॉर्ड मेंटू दूतिये यह आपका 1905 से 1910 के बीच रहता है इसके समय की प्रमुक घटनाओने सामिल है दापका 1914 में सुरू होता है और 1918 तक ही चलता है फिर आपका आता है लॉड चैम्सपोर 1916 से 1921 की बीच रहता है इसके समयकाल की प्रमक गठनायती इसके समय कांग्रेस का दमन होता है स्वराज पार्टी का गठन होता है एक मात यहूदी गवर्नर्ट जनर्ल था ही चोरी-चोरा कांडिसी के समय की घठनाय है क्या है नहीं कई बार पूच लेता है कि जलिया वाला बाग अत्याकंड किसके समय हुगा था तो आप लोग इसे याद रखा करिए कि इस तरह है कि जो भी चर्चित घठनाय रहती है लॉड इर्बिन यह आपका अठार साइमन कमीशन सविनयय विग्यांदूलन पूर्त राज का लक्ष और गांदी इर्बिन समझाता है यह आपके लॉड इर्बिन की कारिकाल की घठनाय है फिर आपका लॉड बिलेंगटन आता है यह आपका 1931 से 1934 की बीच आता है कॉंग्रिस का दमन पूना समझोता संपदा साइक पंचाइट और 1935 अधिनियम लॉड बिलेंगटन की समय की कारिकाल की घठनाय है फिर आपका लॉड लिनलेथ को यह आपका 1934 से 1936 के बीच फ्रांतिय सोराज की स्थापना पहला चुनाओ अगस्त पिस्ताओ किरफ्स मिशन और भारत चुड़ू आंदूलन इसके समय की प्रमुक घठनाय थी ठीक है फिर आपके गवर्नर जनल तथा वायसराइग किराउन की कि पिती निदी इनमें आपका है लॉड लिनलेथ को 1936 से 1938 के बीच रहता है फिर बेरन बेवर्न इस्थापन ये आपका 1938 में रहता है फिर आपका लॉड लिनलेथ को ये आपका 1938 से 1923 के बीच रहता है इसके समय में प्रमुक घठनाय गठती है दुतिय विस्यूद का प्यारम होता है भारत चुड़ू आंदूलन का आरम होता है जैसा कि आपको पता ह होगा दुतिय विस्यूद 1949 में शुरू होता है और भारतिय भारत चुड़ू आंदूलन 1942 की घठना है इसी के समयकाल की घठना है फिर आपका लॉड बेविल था ये आपका 1943 से 47 की बीच रहता है कॉंग्रेस नेताओं की रहाई होती है के अंदरिये तदा प्रांतिये सभा के नया चुनाऊ होता है विधान सभा का संफा का हुथा समय केविनीट मिसेड गजन के यहांधका मिस्प्रेंट है मिस्प्रेंट जनी सो चालीज में ऐता है के मिस्टन आपका 1940 में आता है जवाहल्लाण नेहरू के अंत्रियम सरकारगी का गठन होता है रहत भ़़भाजन क और सरकार बढ़ती है। फिर आता है लॉड मांट बेटन 1947 से 1888 के बीच रहता है। यह पाकिस्तान और भारतिय संगी की स्थापना होती है। संपदाइक धंगे होते हैं कस्मी रियोद इसी के समय होता है। और गांधी जी की हत्या इसी के समय होती है। नाथुरा गौर्ण सि पारचारी 1908 से 1950 के वीच इनके समय में देशी राज्यों का एकत्यत होना नभीन समिधान कर निर्मान होना यह हमारे पहड़े भारतिय थे। अगर हम लोग विदेशों में भारतिय कुरांतिकारी संगठनों पी बात करें जो विदेशों में संगठन बनाए गए। इंडिया हाउस यह आपका इंग्लेंड में बना यह था कहां लंदन में कब बना 1904 में किसके द्वारा स्यामकिष्ण बर्मा के द्वारा यानि कि स्यामकिष्ण बर्मा इसके संस्थापक थे अभी नव भारत इसके संस्थापक थे बीडी सावार कर यह आपका लंदन इंग्ल ना था इसके जो संस्था वक्त थे उनका नाम था तारक नाथदास 1907 में गदर पार्टी में यह आपकी स्रेंड फ्रांसिस्कों अमेरिका में बना था बनी थी और इसके संस्था वक्ते लाला लाल हरद्याल और रामचंद और बर्ग तुल्ला जिन में लाल लाला हरद्याल प्रमुक थे इसमें यह 1913 की बात 1913 में बनती है फिर आपकी इंडिया इंडिपेंडेंस लीग यह आपकी 1914 में बनती है लाला हरद्याल इवं बीरेंदनाथ चटोपत दिया है इसके संस्था वक्ति कहां बनती है वर्लिंग जर्मनी में वर्लिंग जर्मनी मे इंडिया इंडिपेंडेंस लीग एवं गवर्मेंट यह आपके राजा महिंद प्रताप ने बनाई थी है कहां काबुल अफगानिस्तान में 1915 में फ्रयापकी इंडिया इंडिपेंडेंस लीग यह आपके टोकियों यापान में बनी थी इसके जो संस्थाबक थे रास बिहार बहु सेंगापुर में नेता जी सुवथतय ने किया थे इसका गतनस फैनल में मैं किसने कि यह उनीह सुभाशचंद बहु स का गतनसा होता है इसका पेजा पूरण किया जाता है नेता जी वphone तो यह कुछ मत्कून आपकी विदेशों में जो संगठन बनाए गई उनके नाम थे अब हैं आपके बेड़ेस काल में विदेशों पर अधिकार है कि यह आपकी नेपाद देश हो गया बर्स गवर्ण जनरल वाइस राइड अधिकार की प्रवित्ति नेपाल अठारे सो सूले में किसकी समय लॉड हैस्टिंग्स की समय अधिकार की प्रवित्ति थी कुमायू और गड़वाल का बिले सिंदिका बिले अठारे सो तैंतालीस में लॉड एलन बरू पूर्ण बिले थाई सिक्किम 1861 में लॉड केनिंग पूर्ण बिले थाई भूटां 1865 में लॉड लॉरेंस पूर्ण बिले थाई अफगानिस्तान 1889 में लॉड लिटन की समय वाह ने अंतर इस्थापित किया गया। बर्मा 1865 में लॉड दप्रिन की समय पूर्ण बिले मडीपुर 1981 में लॉड लेंस्ट डाउन की समय पूर्ण बिले तिब्बद 1903 में लॉड करजन पूर्ण बिले थाई चीक है अब हैं आपकी सरेमिक संग अधवा संगठन यहां की संगठन हो गया इस संस्थाबब हो गया इसकी इस संथान हो गया जिस संथान हो गया ठीक है जहां बनाएगा संगठन पहला आपका बुम्बे हैंड मिल एसोसियेशन बुम्बे हैंड मिल एसोसियेशन इसकी जो संथाबब थे वो थे एम एन एम लोखंडे यह आपका 1880 में बनता है मुम्बई में वर्कस मैंस किलब या पका इसकी संस्थाबक थे सशीपस बन अगयी इसका 1870 में बनता है में कलगत् MODE याका 1909 में बनता है बंबई में मद्रा सेमिक संग जी आल नाइडू चेल पत्ति याका 1908 में बनता है मद्रास में एहमदाबाद टेक्स्टाइल इसके जो संस्ताबक्ति इनका नाम था अनुसुया सारा भाई याका 1920 में बनता है एहमदाबाद में लेवर एसोइसिएशन इसे ही कहते हैं All India Trade Union Congress इसके संस्ताफक थे एन एम जोसी उननीस सो बीस में इसका स्थापना होती है बंबई में कहां बंबई में पर आपका बंबई टेक्स्टाइल लेवर एन एम जोसी बंबई में All India Trade Union Federation इन एम जोसी उननीस सो बंबई में National Federation of Trade इसके भी संस्ताफक थे इन एम एम जोसी इसके भी संस्ताफक थे इन एन एप्टी यू हिंदू मजदूर सभा यह आपकी बल्लब भाई पतिल राजन पिसाथ और जेवी के प्लान इसके संस्ताफकों में सामित थे इन एन फेडरेशन ओप चेंबर इन एन फेडरेशन ओप डेवर एम एन रायस के संस्ताफक थे उननीस सो बालीस में यह बनता है इन्डियन नेशनल ट्रेड इवनियन कॉंग्रेस यह आपकी बल्लब भाई पतिल इसके संस्ताफक थे जमसेद पूर लेवर एसोसियेशन एस एस हल्दर इसके संस्ताफक थे यह आपका जमसेद मुर्फ में बनता है 1925 में यह आपकी कुछ मत्मूर पूश्टक है है इन्हें भी देख लिजेए बंदी जीवन सचैंदनाथ सन्या इसकी लेकट थे ठीक है कौन थे सचैंदनाथ सन्या सब्सक्राव बानि मंदिय बरेंद कुमार खोस की दवार लिखी गई है वर्दमान रडणी थी वरिंद कुमार्खोस के द्वारा लिखी गई है पथेड़ दावी या के सरथ चंद चटो बग्द्याय के द्वारा लिखी गई है आत्म सक्ती सार्थी बिगली पत्तिका या के भूधपुर क्यदी के द्वारा लिखी गई थी पुस्तक ये भगवती चर्मन बोहरा के द्वारा लिखी गई गई थी या की पी एन वापट द्वारा लिखी गई थी अंग्रेजी में अनुबात था है पिरमुक उपादिया है ये आपकी इनसे भी आपका बनते रहते हैं आप पूछ सकता है आपका कि ईह उपादी है ये पर राप्त करता है जिसे मिली और ये दाता है जिसने दि राजाराम मोहरा एको राजा की उपादी किस ने दी थी तो अकबर दुतियान्य इस तरह से पूच सकता है फिर पूछे का कि महत्मा गांदी को महत्मा की उपादी किस ने दी थी तो यह आपकी रवेननाट टैगोर रवेननाट टैगोर को गुरुदेव की उपादी किस ने दी थी महत्मा गांदी महत्मा गांदी को अर्थनंगा फकीर किस ने कहा था वेस्टन चर्चिल औ फ्रेंक मौर्स ने मात्मा गांदी को राष्ट करेता किसने कहा था? सुवाश्चेंद वर्स ने सुवाश्चेंद वर्स कू नेता जी किसने कहा था? एड़ूलव हिटलव बल्लबाई पटेल को सर्दार की उपादी किस ने दिती बार्दोली सत्यागे की दौरान बार्दोली की महलाओने स्वामी बिवेकानन्द को बिवेकानन्द की उपादी देती महराज खेतडीने मुहमद अली जिन्ना को कायद याजम की उपादी किस ने दिती हमारे महत्मा गांदी गाए सुभाष्चन्द बॉस को देश नाय की उपादी किस ने दिती रभेंदनाद टेगोर नाय राजिन्द पिसाद को देश रहतन की उपादी किस ने दी थी? महत्मा गांदी ने तो इन्हें याद रखना है आपको क्योंकि कई बार आपका इंटर्वी में भी पूंच लेटा है इस तरह की कुश्चेंस अब चलते हैं हम लोग आगे बैटिश सासन की भूराजस नीतियों के बारे में बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इस्थाई बंदोवस्त इसे आप लोग इस्तत्मरारी चिर इस्थाई या फिर जमिदारी बंदोवस्त भी कहा जाता था यह आपका 1793 में लौड कंडबांजित द्वारा बिहार बंगाल उडिशा में लागू किए थी कहां बिहार बंगाल उडिशा में यह विवस्ता में जानसोर और जैम्स ग्रांट भी जुड़े हुए थी इस विवस्ता थी किसानों की भूमी संबंदी अधिकाल समाब्द कर जमीदारों को भूमी मालिक बनाएगा था किने जमीदारी जमीदारों को इसमें एक पुल बेटिस छित का 1930 सामिल था आपका कितना 1930 पर द्वाण थी आपकी रियादबाडी विवस्ता इसकी जनम्धाता थामस मुन्रो और काप्टन रीड को माना जाता है थामस मुन्रोड और केप्टन रीड को यह विवस्ता आपकी मदरास और बंबई में लागू केई थी सरबसे पहले रियात बाड़ी विवस्ता का सरफितम वारा महिल तमेलाडू में से लागू दिया गया था इसके अंतरगत पितेव जमीन धारक को भूराजस यानि कि भूस्वामी सुईकार करके उसके साथ लगान की सर्थनेताई की गई थी कुल बेटिस भूमी का इंक्यावन पिती सर्थ भूभाग इसमें सामिलता यानि कि इंक्यावन पिती सर्थ भूभाग पर ये लागू थी रियात बाड़ी विवस्ता फिर थी आपकी महालवाडी बंदोवस्त इस पद्धिती की जनमदाता हॉल्ट मिकेंजी तथा रौवाइट मार्टिन्स बढ़ थी कुल बेटिस भूमी का तीस पिती सर्थ पर लागू थी आपके इस थाई बंदोवस्त आपकी उन्नीस पिती सर्थ पर और जो रेयत बाड ती यापकी तीस पिती सर्थ बात पर थैटी इस विवस्ता के अंदर के दक्कन के कुछ जिले सेट परांथ आगरा अवद मदबरांथ पंजाब के कुछ से सामिल की गए थे इसके विवस्ता में पितेक महाल यानि की जागी या गाउं के अंग्रेजियों ने राजिस निश बेल्थ धन बरी बहिर गमन के दिसा में पिथम परियास दादा भाई नौरोजी ने किया था किसने दादा भाई नौरोजी ने इसके अनुसार भारती संवदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद वेटेन को निर्याद कर दिया जाते था जिसका कोई पीतीफल नहीं मिलता था आर्सी दत्त की पुस्टक एकोनोमिक हिष्ट्री और इंडिया को आर्थिक इत्यास की पहली पुस्थक माना जाता है याद रखी ठीक है थिर आपकी वेटिस काल में विदेशों में भीजे गए सिष्ट मंडल है यह आपका वर्स हो गया जिस सन में भीजे यह आपकी शिष्ट मंडल हो गए यह देश हो गए यह गवर्नर जनल जिसके समय भीजे गए गया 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 था किसके समय कौन बालिश की समय 3797 में मैलकम शिष्ट मंडल फर्स्ट यह आपका इरान भी जा गया था किसके समय वेलीजली की समय 1808 में एल्फिंस्टन सिष्ट मंडल यह आपका कहां भी जा गया था काबुल में मैंटू की समय किस embodied collas दो या आपका इरान भी जा गया था मिंटू के समय ने 1809 में आपका डेविट सेटान सिष्ट मंदल या आपका सिंध भी जा गया था मिंटू के समय ने 1892 में रोबाइट सिष्ट मंदल या आपका काबूल भी जा गया था लैंस डाउन की समय 1893 में हेन्री डूरंड सिष्ट मंदल आपका काबूल भीजा गया था लैंस डाउन की समय ठीक 1903 में यंग हज़बेंड सिष्ट मंदल तिबद भीजा गया था करजन की समय किसके करजन की समय में 1904 में डैन शिष्ट मंदल या आपका काबूल भीजा गया था किसके समय करजन की समय में 1912 में डॉक्टर अंसारी मिशन चेकिसा या आपकी तुर्की भीजा गया था हार्डिंग की समय में 1938 में डॉक्टर अटल मिशन या आपका चीन भीजा गया था लि यह आपके राष्ट मंडल, राष्ट दूर थे, राष्ट मंडल, एभी आपके आते रहेते हैं, राष्टी, सुतंता अंदोलन, सम्धी, पिर्मुक, बच्चन और नारे, ये भी आपका पूचते रहेते हैं, सौराज हमारा जनम से ददिकार है ये किसका बक्तब था यानि की नारा था ये बाल गंगदर तिलक साहब का नारा था सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है ये आपके रामपेसाद विस्मिल साहब का बक्तब था यानि की नारा था सारी जहां से अच्छा हिंदुस्थान हमारा याकी एकवाल ने नारा दिया था जै हिंद याकी सुभास्चंद बोस ने नारा दिया था हे राम याकी महत्मा गांदी ने नारा दिया था जनगर्मन अधिनायक जय यह आपकी रविंदनाथ टेगवर साहब ने कहा था हू लिप्स इप इंडिया डाइच इसके इसी आपकी जवाला नेहरू न बोला था किरांती की तलवार में धार विचारी पत्तर पर रगड़ने से ही आती है यह अपकी भगस सींग ने कहा था इंकलाब जिन्दवाद भगस सींग बाद में मोहमद एकबाल में दिल्ली चलो यह आपका सुभाश्चंद बॉस ने कहा था किसने सुभाश्चंद बॉस ने क्योंकि यह सावान ज्यान के लिए तो पूछ लेते हैं कई वार कई बार कुश्चेंस भी इस इनसे बने गए करो और मरो करो या मरो यह आपकी मातमा गांदी ने कहा था मेरे सरीपर पड़ी एक-एक लाठी बेटे समराज के कफन में केली सिंध होगी यह आपके लालाल लाच्पद राय ने कहा था आराम हराम है यह आपके पंडिन जवाहलाल नहिरू ने कहा था भारत बर्स को तलवार के बल पर जीता गया था तलवार के बल पर ही उसे बिलतामी कपजे में रखा जाएगा यह आपके लौड एलगिन के द्वारा कहा गया था यह बंदे मात्रम यह आपके वाकीम चंद चटडी ने लिखा था उनकी रचना है इसलिए उनका बक्तव है पूर सराज पूर सराज यह आपके जवाहलाल नहिरू ने कहा था बहारत छोड़ो म्हात्मागाल दी लें ह ये आपके भारत हिंदू भृस्चंद से संबन्दी थे हैं तो मुझे कुन दो मैं तुमें आ जाती दूँगा यह आपकी सुभास्चंद नेता सुभास्चंद बोस ने कहा था समूचा बारत एक विसाल बंदी गरे था सी आरदास ने एक कहा था यह एक ऐसा चेक था जिसका बैंक पहली ही नर्ट हो जाने वाला था याकि महत्मा गांदी साहब ने कहा था किर्ष पिस्ताव के संदग में कहा था हमने घुटने देख टेक कर रोटी माली किन्तु उत्तर में हमें पत्तर मिले याकि महत्मा गांदी ने कहा था सभी ने गया अंदुलन की पूर्व कहा था यह ठीक है विजय विस्ति रंगा प्यारा याकि स्याम लाल गुपता पार्शन ने कहा था बेदों की ओर लोटो लोटो यह आपके दयानन सरसुती ने कहा था यह थे कुछ मत्कून नारे और मत्कून से समधित बेटती अब हम चलते हैं भारत का राश्टी आंदोरन और सुतनता प्राप्ति की ओर यानि कि हम आजाद होने की तरफ अब चलते हैं 1885 से 1947 तक का टायम तो सबसे पहले आपका पहला चलन होता है भारतिय राश्टी आंदोरन का फित्थम चलन इसे आप लोग उधारबादी चलन भी बोलते हैं ठीक है यह आपका 1888 से 1905 तक चलता है तो इस समय की प्रमुक घटनाओ की बात करें तो भारत में राश्टी आंदोरन का प्यारम 1885 इस भी में माला जाता है तब भारतिय राश्टिय कॉंगरेस की स्थापना करने का उद्देश इतना था कि आप सोचिए कि इतना बड़ा देश भोगोली चेक फल भी उसका है कि मालुचला कि यहां सी मैं कोई वर रड़ घृए किसी और है के लिए मालुचला भोपाल मैं कोई वर लड़ रा एंगवालियर में कोई पटना कोई लड़ रा है तो सबकह एक बीजन तो होना चाहिए इस लिए आपको भारतिय राश्टिय कह पित्थम चर्ण की मुक घ रटना थी 1885 इजबी में भालतिय राष्टिय कॉंग्रेस की स्थापना इसका पिथम अधिवेशन 28 दिसंबर 1888 को बंबई इस्थित गोकुल दास्तेजपाल संस्कित से विद्यारे में हुआ था इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे बियुम्चंद बनलज तो आप सी भालतिय राष्टि कॉंग्रेस की स्थापना कभी तो आपको बता देना है 1885 और इसका पिथम अधिवेशन कहां हुआ था तो आपको बता देना है बंबई में कभी था 28 दिसंबर 1885 में इसके पिथम अध्यक्ष कॉन थे बेयुम्चंद बनलज जी इतने कुश्चन से बन स के मज़न सकते हैं। सब्सक्राइब ब्लकुरा सकते हैं आपकी भालतीय राष्टि कॉंगरेस के संस्थापक थे Wars *** स्कॉटलेंड की नवासी थे एलन ओक्टिवियन हिूम इनका ए ओ हिूम का पूरा नाम था एलन ओक्टिवियन हिूम एक पिसासनी का दिकारी राजनेतिक सुधाराक और बैटिस भारत में सौकिया पक्छी विज्ञानी थी बारतिवियराष्टी कॉंग्रेश संस्ताप को मैंसे एक थी हाला की वह कॉंग्रेश के जन्म जाता जनम दाता थे परन्तु उसने कभी भी इसकी अद्यक्षा की के कांघेर सिन में आपके 32 सदस्सों ने इस सालिया था कितने 72 सदर्स्तों के लिए ओंग्रेस के महामंत्री पत पर 1850 से 1907 तक रहे महारती राख्टी कॉंग्रेस का पिता ओंग्रेस को कहा जाता है कॉंग्रेस नेताओं ने अपनी मागे मनमाने की उद्दे से बेटन में नोरोजी की अध्यक्ष्टा में दादावाई नोरोजी की अध्यक्ष्टा में 1887 को भारती सुदार सम्ती की स्थापना भी की थी कहां बेटन में 1888 में बिलियम डिगवी की अध्यक्ष्था में लंदन में बैटिस कमेटी ओप इंडिया की स्थापना भी की गई थी 1888 1885 में कॉंग्रिस की स्थापना की बाद इससे एक गुट का फिरभाव बड़ा इसमें जिसे आप लोग उधारबादी गुट भी कहते हैं क्या कहते हैं उधारबादी गुट है उधारबादी गुट में अगर नेताओं की हम भाद करें कि कौन-कौन सामिलते तो इसमें उधारबादी प्रमुक नेता थे दैदा भाई नौरो जी सुर्यंद नात्मनव जी फिरोज साह मेता गोविंद नराडे दीन सावाचा गोपाल किष्ण गोकले मदन मोहन माल भी है या कि उधारबादी यह में प्रमुक नेता थे उधारबादी नेता कि उधारबादियों का उद्देश की बात अगर हम लोग करें ते सम्मिधानी तरीके से भारत को चुदंता दिलाना था तथा अंग्रीजी शाषन की नया पीता में इन उधारबादियों की गोर आसता थी यानि कि इनका काम तोड़ पोड़ करना नहीं था सोंसकते हैं आरा कि बसे हैं और भी जो आपकी रेल पठली हैं इन्हें उखाडने लगते हैं गांधी भी इनहीं की समझ तक थे आपके उधारबादियों में उधारबादियों नेता अपने मांगें पिती वेदनों प्रात्ना पत्रों और शिष्ट मंडलों के द्वारा सरकार की सम्मोग नेताओं ने उधारबादी नेताओं की इस लचीले पर बेवार की कारण इसे राजनितिक भेक्षा वित्ती कहा था किनों ने ओगवाती नेताओं ने 1885 में कॉंग्रेस के पितनों वहती वेशन में पार्यत मांगों को बिनम निवेदन के साथ पितीक अधिवेशन में दोहराती रही है कॉंग्रेस के उयुदारबाधी निताओं की अंसिक दभाव की पड़्डाम शुरूई 1892 में भारतीय परिश्यत दिनियम पारिट हुआ जिसके द्वारा निर्वाजित इस्थानी निकायों को कुछ अधिकारी भी आपकी दिन गए या आपके खुद उधारवबादीयों निताओं का ही युगदान था जो 1892 का भारत परिश्यत दिनियम पारिट हुआ बारती राष्टी कॉंग्रेस की अध्यक्षता करने वाले पिथम मुसलिम अध्यक्ष अठाए सो सताशी में बदुरुद्दीन तेयब जी थे और पिथम अंग्रेज अध्यक्ष थे अठाए सो अठाए सो अठाए सी में जॉर्ज इवल ये भी आपका कई बार उच लेता है पिथम मुसलिम अध्यक्ष और पिथम अंग्रेज अध्यक्षमों है मुसलिम अध्यक्ष थे लेक बदुरुद्दी उत्यफे चिश, और पिथम अंग्रेज अध्यक्ष थे जॉर्जू इवल लोग से बायोग की स्थापना भारत एबं एंग्लेंड में एक साथ परिच्छा कराने की सहमा थी भारतिय बेगी समिच्छा है तुँ वेलवाई आयोग की निखती और 1892 का भारतिय परिच्छत दिनियम इस चैन की यानि की 1885 से 1905 की राष्टी आंदोलन की पैर्मिक उपरब्दियां थे इनकी उधारवादियों की फिर आता है आपका भारतिय राष्टी आंदोलन का दूतिय चैन यह आपका 1905 से 1919 तक चलता है इसे उग्गबाद भी पुलते हैं राष्टी आंदोलन की इस चैन को नव राष्टबाद यह आथवा फिर उग्गबाद की उधाय का काल माना जाता है उसी समय स्वधिसी अंतिकारी आतंक बाद का सूथ बात हुआ कि अगर हम लोग कॉंगरेस के उग्गबादी नेताओं के बारे में बात करें तेसमें सामिल थी आपकी बाल गंगा अधर तिलक अरविंद गोस बिपिन्देशन पाल और लाला लाच पत्राय इपिर मुख इन में थे बारत में उग्गबाद के उदय का स्रे किने जाता है बाल गंगा दर तिलक साहब में उन्होंने उग्ग राष्टिय जितना की विकास में धार्मिक रूडीबाद का आसरे लिया था तिलक ने 1894 में गड़पती महत्सो और 1895 में सिवाजी महत्सो प्यारम किये थे सौराज सौदेशी वहिसकार का नारा सरफ वितम तिलक ने दिया था याद रखना सौराज सौदेशी वहिसका नारा सरफ वितम किस ने दिया था तिलक ने बाल गंगधर तिलक ने उग्वादी नेताओं का विश्वास था कि भीक मागने से कभी सुतंता नहीं मिल सकती है उसके लिए स्वालम्बन संगठन और संगहर्ज की आवस्त्ता होती है बारतीय राष्टी आंदोलन के तितिये चर्ण में लालवाल पाल उग्वाद के तीन प्रमोक इस्थम कहलाते हैं दुतिये चर्ण में भी थे ये लोग जीए बारत में करांदीकारी गतिविडियों का सूत बात 1897 में महराष्ट से हुआ था महराष्ट राष्टी आंदोलन के दुतिये चर्ण में करांदीकारी आत्तंक बाद के प्रमोक इन आपके बंगाल पंजाब महराष्ट थे यही आपका विद्रोग होते रहते थे जो भी करांदी होती थी यही से सुरू होती थी इस चर में करांतिगारियों ने तिलक द्वारा दीगे नारे अनुनाय बिनए नहीं अपितु यूद्सा को अपना आदरस गोसित किया फिर होता है आपका बंगाल विवाजन क्योंकि आपने देखाओगा जो भी विद्रो हुए जो भी आंदोलन हुए करांती हुई बंगाल से ही होती थी तो बंगाल में एक जुटता थी अच्छी तो अंगरेजों ने सोचा क्यों ना इने अलंग अलंग कर दिया जाए बेभाजन कर दिया कि वह सकते हैं बंगाल में राष्टिय चेतना कुनष्ट करने के उद्देश से लौड करजन इस नाम को याद रखिए लौड करजन द्वारां 20 जुलाई 1905 को बंगाल विवाजन की नेड़े की गोश्णा की थी 16 अगस्त 1905 को बंगाल विवाजन का नेड़े प्रभावी हुगा तो आपसे पहले पूछ सकता है कि बंगाल विवाजन कब हुगा था तो इसकी गोश्णा हुई थी 20 जुलाई 1905 को और यहापका फिर्भावी हुगा था 16 अगस्त 1905 को किसके समय में हुगा था लौड करजन के समय में कि बंगाल विवाजन के विरूद में कॉंग्रिस द्वाना साथ अगस्त 1905 को तलकत्ता की टाउन हॉल में सौदेशी आंदुलन की गोश्णा की गई साथी वहिसकार फिस्ताव भी पारित किया गया इसी टाउन हॉल में कि जब 16 अगस्त को 16 अगस्त 1905 को बंगाल विवाजन प्रभावी हुआ तो इसे संपूर बंगाल में कॉंग्रिस द्वारा सोक दिवस आयोजीत किया गया सौदेशी आंदुलन का विचार सरपितम किष्ण कुमार मित्त कि पत्त संजीवनी में 1905 में पिस्तुत किया गया था सौदेशी आंदुलन का विचार ठीक है सौदेशी और बहिसकार आंदुलन को ओगपंती नेता वाल गंगतर तिलक लाला लाचपत राय और अर्वेंद गोहस ने पूरे देश में फेलायता इसे सौदेशी और बहिसकार आंदूलन वहुष्ण के इंतोर ना किवल वेदेशी वत्रों का वहिसकार किया गया अपितों स्कूल अदालतों उपादियों सरकारी नौकरियों आधी का भी वहिसकार कर दिया गया बंगाल विवाधन के समयए बंगाल का लेटिनेंट गवर्नर सर एंडी उज हैंडर्शन इसे एंडर्शन लीत फेजर था एंडी उज हैंडर्शन लीत फेजर बंगाल बिवाजर के विलोध में हुए प्यारम भी कांदूने का नेतत सोरेंदनात बनर जी ने किया था किसने सोरेंदनात बनर जी नें बंगाल में बेटरीन की बस्तूगों की बहिस्कार का सुज्वाओ सरफ इसम किष्णेकुमार मित ने दिया तै किष्णेकुमार मित ने बंगाल बिभाजन का मुक्ः कारण हिंदू और मुसल्मानों को विभाजीत करना था हिंदु मुस्लिम को विभाजीत करना था 1911 में दिल्ली तरवार में बंगाल विभाजन को रद्ध कर दिया गया और राध्धानी को गलकत्ता से दिल्ली हस्तानति कर दिया गया 1911 में सोदेशी आंदुलन को एक बात आप लोगे है याद रखे ना 1911 में दिल्ली दरवार में बंगाल विभाजन को रद्ध कर दिया गया था राध्धानी को को कलकत्ता से दिल्ली हस्तानति करने की घोषना की गयी 1912 में आपकी दिल्ली राध्धनी बनाई गयी ठीक है पूरे देश में अजी सिंग और लाला लाजपत राएने पंचाब उत्तरविदेश में सियद हैदर रजा दिल्ली में चिदंबरम पिल्ले में मद्राश प्रेसिडेंसी में इसका नेटर्ट किया सौदेश पत्तकार सौदेश आंदोलन के द्वारान बंदे मात्रम भारती राष्टिये आंदोलन का सीड सकी बंदे मात्रम फिर मुसलिम लीग की स्थावना होती है इसे भी देखते हैं एक अक्टूबर 1906 को आगा खान की नितत में मुसल्मानों का एक सिष्टम अंदल लें सिम्ला में वाइसरायल लॉड मिंटो से मिलकर मुसल्मानों के लिए इत्थक निर्वाचन विवस्था की मांग की थे एक अक्टूबर 1906 को डाका के लिए सली मुल्ला मुल्ला की नितत में 30 देसंबर 1906 डाका में आज़े तिक बैटक में मुसलिम लीग की स्थावना की लिए कव 1906 में 1908 में अमरस्तर में हुई मुस्लिम लीग के अधी रिशन में मुसल्मानों के लिए पित्थक निर्वाचन मंदल की मांग भी की गई थी इसमें और इस मांग की पूर्थी सीखी 1909 में भार्तिये परिश्यत अधिनियम मारले मेंटो सुधार अधिनियम द्वारा हुई थी याद रखे जो भार्तिये परिश्यत अधिनियम 1909 है इसे आप लोग मारले मेंटो सुधार अधिनियम की नाम से भी जानते हैं कि अंग्रेश चाय भी रहे थी कि हिंदू मुसलिम में विभाजित हो जाए यानिकि यह अलग-अलग हो जाए तब ही तो उनकी पित्थक जो निर्वाचन की मा elect्स mudा निया है मुसलिम लीक का पिधम अद्यक्श आगा खानते हैं और 1907 में मुसलिम लीग का वालसीक कई वेशन कराची में हूआ मुसलिम लीग का मुख्याल है था लखनव में उत्तरविदेश लखनव 1908 में इसकी एक साखा लंदन में सियद अमीर अली ने स्ताफित की दी कहां लंदन में थरग होता है आपका कामा गाटा कामा गाटा मारू पिकर एक नवंबर 1913 इसवी को गदर अखवार का पहला अंग पिकासित हुआ जो आपका उर्दू भासा में था 9 दिसंबर 1913 को से गुरू मुखी में चपने लगाई पहले आपका उर्दू में था उसके बाद गुरू मुखी में चपने लगा गदर के पितेगनक के पहली पिष्ट पर शप्ताता अंग्रेएभी राज का कच्चा चिप्था क्या चप्ता था अंग्रेएभी राज का कच्चा चिप्था कामा गाटा महरू पिकरन आपका race 1914 में घैर्ठी थ कुग ये कि कुछ लोग श्में 194 में भार्तियों के कनाड़ा प्रविश खुले कर कुछ भार्तियों पर लगे पिती वेंदों की विरूत आंदूलन हुआ था इस आंदूलन की नेताओं ने शोर कमीटी सोर कमीटी की भी इस्तापना की थी इन नेताओं में थे पिरम बल्वंद सिंह हुसें रहीम सुहनलाल पातर तो इन्हें जब यह भार्तिये कनाड़ा गए अपने जहास से तुन्हें वहां उतरने या उन्हें रिविश्ट करने पर पावंदी लगा दी गए इसे ही आप लोग कामागाटा मारू के तरण बोलते हैं पित्थम विश्ट के द्वारान भारत की गुरु दीव सिंह कौन थेश में प्रमो गुरु दीव सिंह ने जल्पोत किराय पल लेकर कनाड़ा के बंदरगा बैंकूबर की वह इस्तान किया प्रिपेश नहीं दिया गया था फिर होता है आपका कॉंग्रेस का सूरत अधिवेशन एह होता है आपका 1907 में राष्टी आंदोलन की उगता के साथ साथ कॉंग्रेस के उधारबादी निताओं और उगबादी निताओं के मद्भेद व्यापक होते जा रहे थे जिसके बा याधि राष्टी कंग्रेस के सूरत अधिवेशन में कउग्रेस वधारबादी और उगवादी गोटों में बिङत हो गई कव 1907 में कि तो आपसे पूंचे क्ई है कि अगर सूरत विवाजिन के बीच ता उदारबादी ओगवादी गोटों में 1907 के सूरत दीवेशन में उग्गुबादियों द्वारा पास कराएगे पिस्ता हो सुदेशी, बहसकाल, राष्ट यसिक्छा और सुसासन की परियोग को लेकर कॉंग्रिस में पहला बेभाजन हो गया 23 देसंबर 1912 को लॉर्ड हाइडिंग पर दिल्ली में पंप फेका गया जिसमें आपकी भाई बाल मुकुन ने को फासी दे दी गई तीज में 1912 में फिर होता है आपका लखनुपेक्ट लखनुपेक्ट कब होता है आपका 1916 में 1915 में मुहमद अली जिन्ना के ब्यक्तिकत प्रयास से बंबई में कॉंग्रेस और मुसलिम लीग के अधिवेशन साथ साथ हुए मुसलिम लीग और कॉंग्रेस द्वारा न्युक्त सम्तियों ने मिलकर एक से अधिवेशन बनाई जो 1916 में के कॉंग्रेस के लखनुपेक्ट कहलाती है क्या कहलाती है लखनुपेक्ट कहलाती है लखनुपेक्ट द्वारा कॉंग्रेस ने पहली बार मुसल्मानों के लिए पित्तक निर्वाचन मंडल की मांग को और चारिक रूप से सुईकार कर ली जो कल अंतर में कॉंग्रेस की भाहिंकर भूल से द्वी क्या हुई भूल से द्वी उगवादी एवम उधारबादी के पोनर मिलन की विद्करिया में एनि बेरसेंट और तिलख ने भूमिका निभाई थी जबकि मुहमद अली जिनना और तिलख कॉंग्रेस लीग समझाता में भूमिका निभाई थी इन्होंने यानि कि कॉंग्रेस और लीग यानि कि मुस्लिम लीग के समझा था में मुहमिका किसन ने भाई थी मुहमद अली जिन्ना उत्ति लगने और उधारबादी जो आपके दो धड़े थे कॉंग्रेस के हो गए थे इसमें एनिवेजन्ट और तिलगने भूम काईने कि मुलाकात हुई थी जिन्होंने उन्हें चमपारण के किसानों की समस्याओं से अवगत भी कराया था रामकुमार सुकल थे ठीक है और इसी चमय भाहरत लोटे थे अपकी गांदी की 1915 में ही और चमपारण इनका पहला सफल आंदूरन था भाहरत में और पहला ही था इनग 1916 में सरपितम आयलेंड में आयरिश नी था रेड मांड की निदत में हॉम रूल लीग की स्थापना हुई थी 1916 का लखनुव दिविशन हॉम रूल लीग के सदस्थों के लिए अपनी तागत दिखाने का अच्छा मौका था 28 अपरल 1916 को बाल गंग दर तिलाग द्वारा महराष्ण में हॉम रूल लीग की स्थापना की जिसका केनड था पूना पूना फूना इसका केन हुआ ता सेप्टमबर 1916 में एनिवेशन द्वारा मक्दराश में अखिल बास ये हूम रू लीग की स्थापना की दिखा एनीवेसेंट दवारा मद्राज na अखिलबाम थी है हॉमलूरू रोल की लिक की स्थाफना किए ए शोवय मन्यम एएर एनीवेसेंट की हॉम रोल लिक की स्थापना से समखन दित थी एनी बैसंट ने अपने पत निव इन्डिया तथा सब्धाहिक पत common wealth द्वारा होम रूल आंदुल रून का पिचार किया था यह आपका कही वार वूच लिया जाता है कि एनी बैसंट के देने इक पत कौन कों से थे और सब्धाहिक पत तो यह न्यूडिया था और एक कोमन बैल्द था तीर विल झाल और बालगंग दर तिलक के पत्त थी केशरी यह मराठी भाचा में था और माराठा यहां कि अंगरी जी भाचा में था बालगंगाद तिलक के केसरी और मराठा पत्रों ने भी इस अंदूलन यानि भी होम रूर लीग अंदूलन की पिरचार में अगड़ी कारी किया था फिर आता है आपका राष्टी अंदूलन का तितिय चर्ण 19-1947 तक जब तक कि यहमारा भारत आजाद नहीं मुझाता बारतिय राष्टी या अंदूलन के तितिय चर्ण गांधियुक की नाम से जाना जाता है क्योंकि इस समय गांधी का प्रिवेस हो गया था वो गांधी जी बहूत इस्तिती में भी थे 1915 में दच्छिड पीका से लोटकर मोहन करमचंद गांती ने गोपाल केश्ण गोकली को अपना राजनितिक गुरु बताया क्या बताया राजनितिक गुरु बताया तो अगर पांप से पूंचे कि मात्मा गांधी कब लोटे थे भारत तो 1915 में और इनके जो राजनितिक गुरु थे उनका नाम क्या था गोपाल किश्ण गोकली मात्मा गांधी 1893 में एक गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ठा का मुगत्मा लणने के लिए दछिड़फी का डर्वन गए थे और जहाँ वो 21 बरस तक रहे कब तक 21 बरसों तक मारे है भारति भारत बापसी कि समय पिथम बिशिवध चलर आथा भारत में जब गांधी की भारत बापसी हुति है तो उसमाय आपके भारत में बिशिवध पिथम बिशिव चलरkov गांदी जी ने बेटी सरकार की युद्ध परियासों में सहायता की, फलता बेटी सरकार ने उन्हें केसर एह हिंद सम्माज से सम्मानिक किया, आगे आपकी असरियू आमदोलन की समय केसर एह हिंद पादी को त्याग देते हैं, गांदी जी ठीक है, गांदी जी ने सिफ पिटोरिया, पिटोरिया तक रेलवे द्वारा पिथम सेड़ी के डिपों में यातरा करने की क्रम में, मेरिट्स वर्ग नामक स्थान पर, गांदी जी को स्वेत लोगों द्वारा पट्री से नीचे, यानि की ट्रेंस से नीचे ठेक दिया गया था, डिपे से, ये कौन सा इस्थान था, मेरिट्स वर्ग, गांदी जी ने 1904 में डर्मन में फीनेक्स फार्म की स्थाबना भी की थी, 1904 में, गांदी जी की दिरिष्टी में एहनसा का अर्था, सत्य की प्राप्ति का रास्ता, इसे ही रामराज कहते थे, क्या कहते थे, रामराज, गांदी जी का जनम होता है, 2 अक्टूवर, 1879 को, गुजरात के पूरवंदर नामाकिस्थान पर, तेरे वर्ष की आईउ में, कस्तुर्वा गांदी के साथ, इनका वेवा कर दिया जाता है, आप समझ सकते हैं, तेरे वर्ष की आईउ में, गांदी जी दा इनर टेंपुल, लंदन से बेरिष्टी कप्रिशिक्षान लिया थे, तता रस्किन की पुस्तक, अन्टू दालाष्ट से सर्वादी पिरवावित हुए थे आपके गांदी जी, इस पुस्तक की अनुसार बेक्ती का कल्याड सबकी कल्याड में नहीं थे, इसी यादार पर सर्वुदर की अवधाणा का पित्ती पाधन होता है, और इसी कसाहरा लिखे सर्वुदर युजिना आज भी चलाई जाती है, लेकिन गांदी जी की सिविर्पर हट कर रहता है इन एहमदाबाद के समीश सावरमती नदी, कित्तर पर सावरमती आत्रम की स्थापना भी गे थी, सावरमती नदी के वास, कहां एहमदाबाद में? भारत में 1978, 1978 की दवरन गांदी जी ने, चमपारन किसान आंदूलन, खेडा किसान आंदूलन, और एहमदाबाद मजदूर आंदूलन का सफल नितत्ति भी किया याद रखते हैं, चमपारन किसान आंदूलन आपका 1970, खेडा किसान आंदूलन, और एहमदाबाद मजदूर आंदूलन ये बहिए आपका 1908 में होता है, क्योंकि कही बार ये क्रम में लगाने के लिए आजाता है ठीक है, धरम नेरपेक्ष लेखों में गांधिवादी विचारधारों को थोरो, रस्किन, टाल इस्टोय से सबसे अधिक प्रभावित किया था अब बात करते हैं अब रॉलेक टेक्टी, ये आपका 1919 में आये था, क्रांतिक्यारी राष्टबादी भावनाओं को कुछलने के लिए 1918 इसमी में गठित सर स्रिडिनी रॉलेक्ट समती कि सिपारिसों के आधार पर फरवरी 1919 में के अंधरिये विधान परिशत द्वारा एक विधेव पारित किया गया जिसे आप लोग रॉलेक्ट एक्ट करेते हैं इस एक्ट में क्या होता था कि बिना मुकत्मा चलाए जेल में किसी को भी बंद रखा जा सकता था इस एक्ट के द्वारा गरजी सरकार जिसको चाहे जब तक चाहे बिना मुकत्मा चलाए जेल में बंद करकर रख सकती थी यह कानुन जन्ता के सामान सुतंता पर पित्यक्ष कोठारागाद था इसे आप लोग भारतिये जन्ता ने इसको काला कानुन भी कहते हैं आपने सुना होगा 1975 से 77 का कारकाल जो इंद्रा गांदी ने अहपात काल लगाया था इसे भी समढ़ेदा काला दिन जाता है इस रॉलेट रैट्रेट को भी काला कानुन कहते हैं क्योंकि इसमें य Throughout की उच्छा कर दिया जा रहा सभी तरइकी सुतंताय चिह ले गए थी समिधान में बड़े इस तरफ पर एक सम्मिधान संसुदन किया गया था 12 बार वह सम्मिधान संसुदन जैसे आप लोग में नी सम्मिधान भी उतक नदा आनिकल अनिकल एंड रेवो लिंशनरी करांई में टुनिस सोंडिस को सामान बोल्चाल में रॉल एक्ट रॉलेट ऐटक कहा जाता था रॉले एक्ट की विरोद में कि गांधी जी ने रॉलेक्ट एक्ट की आलोचना करते हुए सत्यागे करने कनेश्य किया एवं सत्यागे सभाः स्थापित की थी किसने आपकी गांधी जी ने च्छेपरेल 1919 को गांधी जी की अनुरोर पर देश बर में हडतालों का आयूजन किया गया। च्छेपरेल 1919 को रोलेक्टेट की बिरोद में ही। सर्मक्रकार ने गांधी जी के पंजाब और दिल्ली में प्रवेश पर पितीबंद लगा दिया। 9 अपरेल 1919 को गांधी जी के दिल्ली में प्रवेश करने की करते ही उन्हें ग्रबतार कर दिया गया। यससे जन्ता में आक्रोस बढ़ गया और अंतदा सरकार ने गांधी जी को बंबई ले जाकर रहा कर दिया। परन्तु आक्रोस कम नहीं हुआ और जलिया वाला बाग की घटना घटित हो जाती है। इसी के आंगे। अब बाग करते हैं लोग जलिया वाला बागत्याकानदगी है। तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है। यह आपका 13 एपरेल 1919 को होता है। यानि की 1919 की एगटना है। जलिया वाला बाग नर संखार को मौन्टिग्यू ने निवारक हत्या के नाम से बिसे सीकेट किया था। रॉलेक टैट के विरूद में जगे जगे पर पंजाब में जनसभाएं आयजित की जा रही थी। इसी दोरान सरकार ने पंजाब की लोगप्रिये नेता, डॉक्टर सिफुद्दीन किछलू और डॉक्टर सत्पाल्म को गरभतार खलिया। और आपकी इसी गरभतारी के विरूद में 13 अपरेल 1919 को एक जनसभा अमरसर में जालिया जो जलिया वाला बाग था इसमें आयविजित की गए। अमस्तर के फोजी कमांडर जनरल डायर इसको भी आप याद रखिए। जनरल डायर ने इस सबा को घेर कर नहती भीड पर गोलिया चलवा दिया। क्या करवा दिया। गोलिया भी चलवा दिया। इस सत्याकांड के संदर्व में सरकारी रिपोर्ट का अनुसार दस मिनिट तक हुई गोली बारी में लगवक चार सो बेक्ती मारे गए तथा दो हजार लोग घायल हुए थे। ये अंग्रेजियों की तरफ से सरकारी रिपोर्ट थी। अब हकीकत क्या था वो आप समझ सकते हैं। जब अभी सरकारी रिपोर्टों में आकड़े गड़वड़ा दिये जाते हैं तो उस समय की स्तिती तो कुछ औरी थी। इस अत्याकांड ने राष्ट की सोई हुई आत्मा को जख जोड डाला और राष्टी अंदुलन की दिशा परिवर्तित कर दी। इस अत्याकांड की विरोद में रवेनार्ट टेगोर साहब ने नाइट की उपादी बापस कर दी। वाय सराय की कायकायडी सदस्य संकर नायर ने तो याद रखना इस अन्दोनों ने आपका जलिया वाले बाग अत्याकांड की बाधी रवेनार्ट टेगोर ने नाइट की उपादी बापस की थी और वाय सराय की कारकायडी सदस्य संकर नायर ने त्याकपत्य भी लिया था इस अत्याकांड की बिरोध बढ़ते जन आसंदोस से भैवी सरकार ने लौड हंटर की अध्यक्ष्टा में एक जांसमती गठित की जिसे हंटर आयव की नाम से जाना जाता है हंटर आयव की रपोर्ट के अमसार जनरल डायर के कित्यों को बैद यानी किसा ही ठहराय गया खिलापतांदुलन क्या होता है खिलापतांदुलन यह आपका 1921 की बीच चलता है पित्थम बेस्योदी के द्वरान बेटेन और उनके सहयोगियों द्वरा तुर्की पर किये गए अथ्याचारों ने मसल्मानों के बर्ग को गहरा आगाद पहुँचाया था जिसके पैडाम सवरूप सेप्टमबर 1919 में अखिल भारतिये खिलापत कमेटी का गठन किया गया और अंग्रेजों के विरुद्ध खिलापतांदुलन प्यारम किया गया सेप्टमबर 1919 को बारत के मुसल्मान तुर्की के सुल्दान को खलीभा मानते थे यानि की गुरू मान देते एक तरह से और पिथम विस्योद्ध के द्वरान विस्योद्ध के समय बैटेन ने बचन दिया था कि वे तुर्की को नुपसान नहीं पहुंचाएंगे लेकिन बैटे सरकार तुर्की का विक्टन करने का निश्य किया गांदी जी असेयों आंदे लंचलाने की सलाय द एराश्टी कांग्रेस को खिलापन आंदोलन को समर्थन देने के साथ साथ असस्यो अंदोलन चलानी के लिए भी तेयार किया उन्ने सो से पहली आपका मुसलमानों हिंदू मुसलिम में इतनी एक्डा थी उसके बात एक समय आता है आपका एक खिलापत आंदोलन और मुसलिम और हिंदुओं में बड़ी एकता थी है दोनों एक दूसरे से बहुत सहवयोग किया इस समय भी में कोंग्रेस और मुसलिम लीग के साथ साथ दिल्ली में अखिल भाजति है खिलापा सम्मेलन वआ जिसमें आपके गांदी जी को सरव संमति से संम्मेलन का अध्यफ्शं क्याने खैंजी को खिलाऊंत खिलापा संती के सदक रुट हो तर्षा ना थि आपके इसमें आपके गांदी जी अध्यक्ष देगा हकीम अजबन खाने खिलापा तांदोलिन के दोरान हाजित उल मुल्की की पद्वी त्याग दी थे खिलापा तोर रसयोग की घटना पर एचेंसन ने कहा था कि हम मुसल्वानों को हिंदों से बेड़ा नहीं पाई मतलण उनका उनकी अंग्रेजों की चाल चल नहीं पाई और हिंदू मिसलिम दुबारा एक हो फिर आपका असयोग आंदोलन चाल उता है कि एक अगस्त इनीस सुबीश को खिलापात अंदोलन के साथी 1919 में आपका खिलाफत अंदुलन शुरू होता है उसके बाद एक अगस्त 1920 को आपका असहेव अंदुलन शुरू होता है 1920 में नांगपूर अधिवेशन में असहेव पिस्ताव सीयार दास ने पिस्तावित किया था किसने सीयार दास ने याद रखे लाला लाजपतराय की अधिश्ता में हुए कलकत्ता कॉंग्रेस अधिशन में गांधी जी ने असहेव अंदुलन का पिस्ताव पारित करवाया गांधी जी द्वारा चलाये गया पिथम जन आंदुलन असहेव अंदुलन को माना जाता है यकनी की इसमें सभी ने भाग लिया था गांदी जी द्वारा असयूग आंदूलन एक अगस्त उननीससो बीस को प्यारब किया गया सिक्षा सनस्थाओं का असयूग आंदूलन की समय सरवाधिक बहसकार आपका बंगाल में हुआ कहां बंगाल में इस आंदोलन के दौरान बरिष्ट अनिक बरिष्ट बकीलों जैसे आकिमोधिला नहरू लाला लाजपत्राय शरदारवल लभाई पटेल पंडिक जवाहलाल नहरू चितरंजय अंदास बिठल भाई पटेल राजन पिसाद राजन पिसाद ने नियालेयों का कि अपनी केसर हिंदी की उपादी भी बापस करती थी तो याद रखी ऐसा ही हो गांदोलन के दौरानी गांधी जी ने अपनी केसर हिंदी की उपादी त्यागी थी 17 नमबर 1921 को प्रेंस ओफ बेल्स के भारत आगमन पर संपूर्ण भारत में सारुजुने खरताल काई सरकार का दमन चक्त भी आंदोलनकानियों को रोग नहीं पाया अंतता सरकार ने कॉंग्रेस और खिलाबत कमेटी पर पितिवंद लगाते हुए अली बंदू, पंडित मौतिला नहिरू, चितरन जंदास, लालालास पत्राय, मौलाना आजात आधी लोगों को गिरफतार कर ल कि यादी एक हपते के अंदर सरकार की उत्पीडन नेतियां बापस नहीं लिगें, तो व्यापक सभी ने अयोग्या अंदोलन आरम कर दिया जाएगा। पुलिस के एक ठाने में आग लगा दी, जिसमें आपकी 22 जवानों, 22 जवान जिन्दा जला दिये गये थे इसमें, तो याद रखना आपको चोरी-चोरा घठना कब हुई थी, पांच फरवरी 1922, इसी के बाद आपका असायोग आधनुलन को इस्थिकित कर दिया गया था, यानि कि बंद कर दिया गया था, इस घठना से गांधी जी अतेंत अहात हो गये और उन्होंने 12 फरवरी 1922 को असायोग आंधोलन को समाप्त घोसित कर दिया, आंधोलन समाप्त होती ही सरकान ने 10 मार्च 1922 को गांधी जी को गरवतार कर लिया, तथा आसंतोस बढ़काने के में 6 वर्ष की कैद की सजा ती गई गांधी जी को किसे गांधी जी पांच नवंबर 1922 को अल इंडिया कॉंग्रेस कमीटी के अधीवेशन में गांधी जी ने असायोग आंधोलन सुरू होने के एक बर्ष के भीत है, सुराज फ्राप्त करने का नारा दिया था, बालगंगा की पिथम दिन ही उनकी मित्तिव हो जाने के कारण वो इसका पैड़ाम नहीं देख सके, यानि कि एक अगस्त 1922 को आपके बालगंगा धर तिलक साहब की मित्तिव हो जाती है, और वो इसका पैड़ाम नहीं देख पाते हैं, चोरी-चोरा की घटना के समय गांधी जी, बार दौली में सामुविक सत्यागे द्वारां सभी ने एग्या अंदुल प्यारम करने की तैयारी कह रहे थे, अस्योग अंदुलन के द्वारां, विदेशी बस्तों के लिए जलाय जाने पर रवेंद्नाट टेगोर ने महत्मा गांधी को लिखा था, कि या निश्ठो बरबात है, क्या है, बस्तों के जलाय जाना निश्ठो बरबात है, मैंने कहीं पढ़ा था, आर्टीकल में कहीं, कि जब बिदेशों में कहीं भी जापान, अमेरिका तरफ, यानि कि बिकसित देशों में, कोई आंदुलन होता है मजदूरों का, तो लोग क्या करते हैं, जैसे वो किस जूता बनाने बाली पेक्टरी में आंदुलन हो रहा है, वहां के करमचारियों का, यानि कि बरकर्स को, तो वो क्या कहते हैं, एक पैर का जूता, एक ही एक पैर का जूता बना देंगे सब, कि वाल एक पैर का, दूसरे का नहीं बनाएंगे, और जब उनका आंदूलन खतम ह होता है, तो उस दूसरे पैर का भी जूता बना दिया जाता है, यानि कि ऐसे नादो कंपनी को आनी होती है, और नहीं बरकरों को, ठीक है, इस तरह से हमारे यहां, कि सब कुछ बंद कर दिया जाता है, खाने के लाले पड़ जाते हैं, कंपनी को तो घाटा होता ही है, उसमे की का तो फरक देखते हैं आप लो बिख से तो और विकास सील दे समय कि आप तभी तो विकास सील में पिशड़े हुए हो क्योंकि तुम अपनी संपत्ती को नुक्सान करोगे उसके बाद भरपाई दिवी तो आप ही लोग करते हैं कोई दूसरा थोड़ी जा रहा है आप जो टXT दे रहेे हैं यहां tats देने का मतलब विंद्रेट और वदारेक्ट दोनो टेक्स सांबिल किया जाते हैं ऐसा 1921 में Much य Kings 10 किया गया यह भी भारतीय कम्युनियस्टपाईटी का गठन किसके के दवारा किया कहता में एम एन राय उननेस्सों इकीज में भारत में 1922 इस भी में इलाबाद में सिविल सिवा परिक्षा की सुरुआत्वी थे जिसकी तयारी करते हैं आपनों सिविल सर्विस हाई एस टीक है यूपी एसी तो 1922 में इलाबाद में सिविन सिवा परिक्षा की सुरुआत्वी अब बात करते हैं सौराज पार्टी का गठन जैसा कि आपको पता होगा जैसे ही आपका असाययो आंदूलन की समाप्ति होती है और मार्च 1923 में मौतिलाल नहरू और सीयार दास नहलावाद में सौराज पार्टी की इस्थापना की गांदी से नाराजू कर सौराज पार्टी का उद्देश था कि कॉंग्रेस के अंदर रहकर चुनाओं में यह सलेया और विधान परिशत में सवदेशी सरकार क्यठन की मांग उठाना मांगों की ना मानने पर विधान परिशत की कारवाही में बाधा पहुंचाना यानि कि जो सौराज पार्टी थी यह चुनाओं में भाग लेने यानि कि भारतियों के भाग लेने की पक्च में थी कि सेप्टंबर 1923 में दिल्ली में मौलाना आजात की नेतित्य में हुई कॉंग्रिक के विसेश अधीवेशन में सौराज पार्टी को मानता पिदान की गए सौराज पार्टी की राजनीती के फ़ल्सवरूप ही भारतियों को सरपितम संसद बनने का गौरब भी प्राप्ति हुआ सौराज पार्टी की देंति है 1925 में बिठल भाई पटेल का केंद्रिय विधान सभा में चुना जाना सौराज जीओं की मात्पून उपलत्ती थी यानि कि पहली बार आपके बिठल भाई पटेल चुने जाते हैं इसके तहर्ट 1924 में नगरपालिकाओं और इस्थानीय निकायों की हुई चुनवा में जी इन्हें विशेश सपलता भी पराप्त हुई कलकत्ता की मेर सीयरदास एहमदाबाद की मेर बिठल भाई पटेल पटना की मेर राजिन पिसाथ और इलावाद की मेर आपके पंडित जवाहला नहरू निरवाचित हुए थे इसमें 16 जून 1925 को सीयरदास की मित्ती हो जाने से स्वराज पारटी सित्थल होने लगी और स्वराज जी बादियों के आसफल होने पर कॉंग्रेस की बागडोर पुनहा गांदी जी के पास आवे थी स्थ्री निवास एंगर मद्रास प्रांथ स्वराज पारटी के संस्थावाग थे तथा एंसी केलकर ये स्वराज दल के अन्निता थे मॉंटिगीव घोशना के समद में कॉंग्रेस में बिक्टन हुआ इस बार उदारबादियों ने कॉंग्रेस छोड़कर अखिल भारतिय उदारबादी संग यानि कि इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना की थी किनोंने उदारबादियों कि देश बंदू किसे कहते थे चितरण जन्दास साब को देश बंदू चितरण जन्दास ने कहा था कि सौराज आम जन्ता के लिए होना चाहिए फिर बात करते हैं किरांथिकारी आंदूलनों की बारे में 1922 इसवी में गांधी जीद्वारा असयु आंदूलन समाप्त कर दिये जाने के पस्चार देश में राजनितिक गतिविदियों के आवाव में उत्साही नवीवक नेरासा में पुना किरांतिकारी गतिविदियों की ओर उन्मुक हुए इस दौर में किरांतिकारी अंदुलन दो धाराओं में विक्सित हुगा एक पंजाब उत्तरपिदेश बिहाल में और दूसरा आपका बंगाल में एक आपका पंजाब उत्तरपिदेश बिहाल में और दूसरा बंगाल में और उत्तर भारत में अग्हिए दिक्रांदिकारी नेðाओं में सामिती सचंदनाट, सन्याव, राम पेसाथ विस्मिल और 6 सेकर सरवाधिक चल्चित थे अक्टूबर 1924, अक्टूबर 1924 में सचेन नाथ सान्याल रामपसार बिस्मिल और चंदे सेकर ने कानपूर में एक करांधिकारी संस्था बनाई थी, इसे HRA कहते हैं, हिंदुस्तान रिपाब्लिकन एसोसियेशन के नाम से जानते हैं हालो हिंदुस्तान रिपाब्लिकन एसोसियेशन अक्टूबर 1924 में बनती हैं, इस संस्था यानि कि HRA ए हिंदुस्तान रिपाब्लिकन एसोसियेशन द्वारा 9 अगस्त 1925 को उत्तार रेलवे के लग्णव सहरान को संभा के काकोरी नाम इस्थान पर ट्रेन पर डगेटी जालकर सर याद रखना काकोरी कांड के नाम से जानी जाती है, तो याद रखना काकोरी कांड आपका 1925 में होता है, 9 अगस्त को, इसमें आपका समले थे H4 इंदुस्तान रिपाब्लिकन नहीं डखेंस दी डाली थी सरकार्निक काकोरी कांड के सडेंज में सामिल आपके 2929 किरांती कारियों को अभियोक्त बनाये, जिसमें आपके रामपेसाद में सिर्मिल सामिल थे, अस फाक उल्ला साहब खान, रोसनलाल और राजिन लहेडी कुफासी दीगी इसमें, इस कांड से संस्था HRE का अस्तित समा हो गया है, क्योंकि मैं जो अभी करता थी इसमें, यानि कि जो कार्य करता थी, वो ग्रफतार कर ली गए, और में फासी दे दी गए, चंद सेकर आजात की नितत में, सेप्टमबर 1928 को, दिल्ली में आपका हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन की स्थापना होती है, कब? H.S.R.A. हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन सेप्टमबर 1928 में, याद रखना इसे, किसके नितत में? चंद सेकर आजात साहब की निततता है. साइमेन कमिशन के बिरोध की समय, लाला लाजपत राय पर लाठियों से प्रहार करवाने बाले साहिक पुले सदीक्चक सांडर्स लाहोर की 31 अक्टूबर 1928 को, भगसीन चंद सेकर राज़गुरु द्वारा की गई हत्या हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिये साइमेन कमिशन की करांती कारी गतीवी थी, यानि कि साइमेन कमिशन भारत की में सुधार के लिए आया हुआ था, इसमें सबसे बड़ी कमी यह थी कि इसमें कोई भारत, भारतिये सामिल नहीं किया गया था, इसका कोई चतस भारतिये नहीं था, इसका विरोध किया जा रहा वाप भी समस्कें कि जब आपकी जिन्दगी का फैसला लिया जा रहा हूं लेकिन उसमें आपको ही सामिल ना किया जा रहा हूं तो एक चिस तरह से संभव हो सकता है समच सकते हैं पाउर कि आधcción जर्कें हिंदोस्थान हिंदुस्तान हिंदुस्तान सोचलिष्ट रिपब्लीकर रिपब्लिक एसोसीशन के दो सदस्थों जिनमें आपके भगस सींग ओबर्टू के सुर्दत ने 8 अपरेल 1929 को केंद्री वे विधान मंडल में बहस के द्वारन बंग फेका जिसका उते सरकार को आद तांकित करना था यानि कि जगाना था सीधा साथ जिस तरह से अभी नहीं कहते हैं कि इन्सान मुर्दा बन कर गुम रा कestar टो येंए जगने के लिए कई लोग एंसानीयत की निसाल करते हैं तो इसी तरह स्वले हूँ यह लोगों को जगाना इस बंका उद्रेस था कि सी को मारना या इस बंकाउद्रेस के नहीं था ठीक है बेधान सबार पर बन फेकते समाई ही पहली बार भगस्तिंग ने इंकलाब का नारा दिया था किसने भगस्तिंग ने इंकलाब जिंदाबाद की रचना मुहम्मद इकवाल ने की थी परन्तु सबसे पहले इसका नारा भगस्तिंग ने दिया था तो अगर पूंचे आपसे इंकलाब जिंदाबाद की रचना किस ने की थी तो मुहम्मद इकबाल ने और सबसे पहले इसका नारा किसे ने दिया था भगरसी ने क्योंकि ये कई बार questions पूंच लिया गया है और आप इसमें इससे अच्छे से नहीं जान पाते हैं और गलत कर ब 1931 को भगस सींग और सोकदेव राजगुरु को बैट सरकार द्वारा फासी दी गई तो याद रखिए इससे भी कि अगर पूंचे कि 23 अगस्त 1931 को किन किन लोगों को फासी दी गई थी तो इसमें आपके भगस सींग सामिल थे सोकदेव थे और राजगुरु इंती नाम को आपको याद रखना है कि तत्पष्चा हिंदुस्तान सोसलिष्ट रिपलिक एस्वोसियेशन के एक मात बच्चे सदस चंद सेकर राजा 27 परबरी 1931 को पुलिस के साथ मोटवेड में सहीद हो गया कहां इलावाद में इसे आप लोग चंद सेकर भार्ग भी बोलते हैं अग इंदुस्तान सोसलिष्ट रिपाबलिक एस्वोसियेशन की कतिविदियों का सदेवल के लिए अंध हो गया क्योंकि जो प्रमुक थी इसमें वो सभी मारे जा चुके थी यानि कि इन्हें भासी या दे दी गई थी बंगाल में सूर सेन ने इन्डियन एप रिपबलिक आर्मी यानि कि आई आर ए की स्थापना की किसने सूर सेन ने यह संस्था चटगाओं में सक्रिये थी यह संस्था के अंदर प्रमुक सज़स्ते अनंत सींग अमीका चकवर्ती प्रेती लता वाड़े दिकर गडेश गोस और कलपना गोस तो अगर कोई पूचे आपसे की चटगाओं से संबंदित कौन था तो सूर सेन थे लिए 16 फरवरी 1931 को राज़द्रोहों के आरूप में सूर सेन को बंदी बना लिया गया और 12 फरवरी 1934 को उन्हें फासी दे दी गई और उन्हें जो आपकी अंग्रेश थे उन्हें बहाना भी मिल जाता था इसी के चलते इसलिए तो घंधी जी सपोर्ट नहीं करते थे हिंसा का क्योंकि अगर आप किसी के साथ हिंसा कर रहे हैं तो उसे भी बहाना मिल जाता है कि वो अपनी जान बचाने के लिए गोली चला है या कोई भी काम इतिकरिया दे रहा है फिर आती है आपकी साइमन कमीशन भारत में पिसासनिक सुधार की जाज कर आप एक्ची सुधार के लिए रिपोर्ट देने के लिए 1919 में एक्ट की अनुसार 1927 में सर जौन साइमन की अद्यवशता में एक आयव गटित किया गया जिसमें कोई भारतिय सतस सामिल नहीं था तो याद रखना इसके अद्यक्ष थी आपके सजौन साइमन 1927 में लॉर्ड इडविन के सुझाओं परभारतियों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था साइमन कमीशन की निफ्ती 1919 के एक्ट के गरियार्मन की पुश्टाज के लिए की गई थी यानि की 1919 के एक्ट के बारे में जाने के लिए की गई थी इसकी स्थाफना और भारत में पिसासनिक सुधारों के लिए की गई थी परड़ाम सुरूप कॉंग्रेस ने इसका बहिसकार किया जहाँ जहाँ आयुग गया उसका विरोध किया गया और कालेज हंडे दिखाये गया इसमें 1928 में साइमन कमिशन के विरोध पिदर्सन में पुलिस की लाटी की चोट से घायल लाला लाश्पतराय की मित्य हो जाती है कब 1928 में या तकना साइमन कमिशन ने मई 1930 इस भी में आपनी रिपोर्ट पिस्तुत की जिसके आधार पर लंदन की गोल में सम्मिलोनों में विचार विमर्ष हुआ बारत की सुतंता संगराम में साइमन कमिशन बिरोधी आंदोलन ने भारतिय राष्टी आंदोलन को निडायक दोर में पहुचाती है इसके बाद आपकी नहरू रेपोर्ट आती है साइवन कमिशन का बहिसकार करने पर लॉर्ड वरकन हेड ने भारतियों को समीधार मनाने की चुनोती दे भारतिये नेताओं ने इस चुनोती को सुईकार करते हुए फरवरी 1928 को दिल्ली में सर्वदली ये संबेलन का एविजन किया है इसका सीधा सा मतलब है आप लोग इस तरह से ले सकते हैं कि आप से कोई बोले कि आप एक काम कर नहीं सकते हैं आपको चुनोती दे समझ रहें फिर आपकी मन में भी चाहत बढ़ेगी जुनून बढ़ेगा वह आप उस काम को कर लेंगे इसी तरह आपका देश आजा दुगा तो विदेशों जितने भी विदेशी थे यानि कि अमेरिका सभी देश बेटें उन्होंने काया कि भारत कुछ दिन बाद कई हिस्सों में बढ़ जाएगा कि हमकि भारत में कई जाती धरम की लोग रहते हैं भारत सबको एक साथ लेकर नहीं चल पाई लेकर आज तक हम लोग देख रहे हैं कि भारत सभी नागरेगों को साल लेकर आने बढ़ रहा है ठीक है बेहतर पिदर्शन कर रहा है तो लौड बरकन हेड की किचनोतियों को सुईकार किया सम्मिलन में इस आसय का पिस्ताव पारित किया गया जिसमें एक ऐसे समिधान निर्माड की योजना थी जिसमें पूर्ण उत्तरदाई सरकार की विवस्ता नहीं थी 11 मई 1928 को दूसरे सरफ दली है सम्मिलन में पंडित नहरू ने की अध्यक्ष्टाव है एक सास सतसीय समिती की स्थापना होती है मौतिलाल नहरू की अध्यक्ष्टा में याद रखना है जिसे समिधान के सिधानतों को निर्धारित करना था इस सम्मिलन में 28 अगस्त 1928 को आप लोग नहरू रिपोर्ट के नाम से जानते हैं इस रिपोर्ट में उपनेवेसिक सवराज केंद में उत्तरदाई सासन प्रांतिये सुतनता और मौलिक अधिकार जो आप लोग आज मौलिक अधिकार दीखते हैं यह 1928 में इस चर्च्छा में आ चुके थे पूर्ण सुराज को ततकालिक लक्ष की रोम में जवाहलाल नहरू और सुवास्चंद वॉस ने इंडिपेंडेंस पोर इंडिया लीग की रोम में कॉंग्रेस के भीतर एक दवाव समू का निर्माड किया फिर आता है पूर्ण लक्ष का सुराज का लक्ष 1928 इसवी में लखना हुए सरफ दली है सम्मिलन में नहरू रिपोर्ट पर विचार हुआ और मुहमद अली जिन्दा ने इस रिपोर्ट को आस्वीकार कर दिया यानि केसे मानने से आस्वीकार कर दिया मुहमद अली जिन्दा ने कॉंग्रिस में सुभाष्चंद वस और उसके बाद पंडित जवालाल नहरू ने डॉमिनियन इस्टेट की जगए पूर्ण सुराज की कॉंग्रिस का लक्ष बनाने की आखांच्छा पिद्रसित की नहरू रिपोर्ट पर कलकत्ता में 1928 में कॉंग्रिस दिवेशंग में पूर्ण सुराज और डॉमिनियन इस्टेट को लेकर मदभेद किस्तिती उत्पन हो गई जिसे गांदी जी ने हस्त छेप कर सुल जाया कोई भी बिबाद होता थो गांदी जी की पास ये खत्यार उगा करता था यानि कि भूब पर बैठ जाती थे हड़ थालब उनकी बच्चों की जैसे और कर उनकी माने मांगे मान नी पड़ती थी गांदीजी की पिस्ताव के इनसार सरकार को एक वर्स के समय दिया गया और चेतावनी दी गई किए दिय एक वर्स के भीतर नहरू रिपोर्ट में पिस्तावी सम्मिधानी के उजना को सुईकार का डोमियन नियन इस्टेट पिदान ना किया गया तो कॉंग्रिस पूर्ट सुराज से कम किसी भी पिस्ताव पर समझोता नहीं करेगी थेर आता है आपका जिन्दा भार्मूला मुसलिम लेग के नेता मुहमद अली जिन्दा ने नहरू रिपोर्ट में मुसल्बानों के लिए पित्थम निर्वाज शक्त मंडल की सुविधा ना दिये जाने के कारण मुसल्बानों की चौदे मांगों का प्रपत्त जारी किया गया जिसे जिन्दा का चौदे सूत्रिय फार्मूला भी करते हैं आप लोग आप लोग सुनते हैं जिन्दा का चौदे सूत्रिय फार्मूला यही है आपका इसमें आपकी चौदे मांगे थी इनमें कौन सी मांगे सामिल की गई थी तो ये मांगे थी मुसल्मानों के लिए पितक निर्वाचन की सुविथा केंदरिय तता प्रांतिये मंती मंदलों में मुसल्मानों के लिए एक दियाई पितिने दित मुसलिम बहूल बाली प्रांतों का पुनरगठन राजी की सभी सेवाओं में मुसल्वानों के लिए पदों का आरक्चा ये सभी मागें इसमें सामिल की गई थी फिर होता है आपका कॉंग्रेस का लाहोर अधिवेशन कॉंग्रेस का लाहोर अधिवेशन 1929 में कॉंग्रेस द्वारां बैटी सरकार को दी गई एक बर्स की समय सीमा डॉमिनियन स्टेट की स्थापना के संदर में समाप्त हो जाने के बाद परशा 31 देसंबर 1929 को लाहोर में कॉंग्रेस का दिवेशन आयुजित किया गया इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे आपके पंडिच जवाहलाल नहरू जिसकी अध्यक्षता में कॉंग्रेस ने नहरू रिपोर्ट को निरस्त गोसित कर दिया कि अगर दिया निरस्त कर दिया इस अधिवेशन में पंडित जवाहलाल नहरू ने वुद्गोष्णा की कि आज हमारा किवल एक लक्ष है स्वाधीनता का लक्ष मैं समाज बादी और गरतंत बादी हूं पूर सुतंता ही भारत की जनता का लक्ष है यह आपके पंडित जवाह वाजने यहा इंग्या अंदुलन तो नि्यसा औसरों ौम ludzi की लाहर कॉंग्रेस अधिवेशन में कॉंग्रेस काराणी को सभिंव में आयङ आयुग्या अंदूलन प्यारम करने का अधिकार ने करती है भर्वरी नाहर्विं साबनमत्य तौन में हुए कॉंग्रेस कारकरणी की दूसरी बेठक में महतमा गांदी को सभिन्य गया आंधूलन प्यारम करने का दायत स्तुप अधूलन प्यारम करने से पूर्व महतमा गांदी ने वाए सराय इ समक्छ है किनक्तose एक मांग पत्त किया परन्तू वासरा गांधी की मांगें आस्वी कित करती गएं आप समझ सकते हैं मातमा गांधी की अइंसा की नीदी को या कि कोई भी काम करने से पहले कई वार उन्हें समझाने की कॉसिस करते थे यानि क्योंने टाइम देते थे फिर भी कुछ नहीं मिलता था ठीक है फल्दा गांधी जी द्वारा सविनय ग्यांधुलन का सूत पात त्यार किया गया 12 मार्च 1930 को महत्मा गांधी ने इतिहासिक नमक सत्या गये प्यारम करके सविनय ग्यांधुलन कपत तसस्त किया 12 मार्च 1930 को आपका नमक सत्या गये चालू होता है गांधी जी ने सावरमती आसरम में अपने 78-78 अनुयाईयों के साथ डांडी मार्च किया 24 दिन की लंबी यात्रा कि बश्चाथ 6 अबरेल 1930 को डांडी में गांधी जी ने सांकेतिक रूप से नमक कानून तोड़ा यहीं से आपका सवी ने एक व्यांदोलन प्यारम होगा गांधी जी डांडी या इस सभी पत्तकारों को संभूधित करते हुए का था कि सकती की विरुद अधिकार किस लड़ाई में मैं बिस्व कि साहन होती चाहता हूं इसा ही समय आपका जर्मनी में हिटलर का उदय हो रहा था तो कली पर सौम लोगों ने जर्मनी के बारे में जाना है पूरा कि अला सही पूरी लेक्चर है आपका डेड़ से दो घंटे का चरीव से जाकर देख लें किस तरह से मान भी यह विवार उनके साथ जितना हम लोग जानवर के साथ साहथ गलत विवार नहीं कर सकते हैं यानि कि जानवरों से बत्तर जिंदगी जिने के लिए उस समय आपकी यहूदी हो चुके थे उनके साथ इतना गलत विवार किया गया उन्हें कितना अत्याचार किया गया आप जहां जाकर आप तहल तो आपको उसे पढ़ना चाहिए ठीक है वैसे तो आपको एंसी याटी की इबुक्स सभी को बढ़ना चाहिए बहुत कुछ सीखने को उसमें मिलता है आपको और याद रखिए आप लोगों को आघे याen के सभलता आघे बढ़ने में एक हत तक आपका जो भी मेनद करते हैं वो साथ देता है लेकिन कुछ जाना यांगा बढ़ना हैं आपको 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 आपका अनुभाव प्रियान को आगे बढ़ाता हैं तो आप जो भी हुआ करें जब फिर याप लोग होते हैं तो एक-दो किताबें आप लोग पढ़ सकते हैं महत्मा गांदी की वाहिवर आपी पढ़ सकते हैं विवेक अनंद की जब भी आपको टाइम मिला करिएगा कोई आप स्टूरेंट है या नहीं आप लोग आप सुनते रहते हैं कि मैंने चुटियों में यह बुक्स बढ़ी कई बड़े-बड़े बिजनिस मेहनों के द्वारा में तो आप भी पढ़ लिया करिए और आपके लिए अप तो इतने लेक्षर पढ़ी हो गया वहां से भी सुन लिया करिएगा जब आप फिर ब्योकम सत्यागय की निता के लड़ ने नमकान अंदोलन की सुरुआत की थी ता मेलाणू में सी राजगोपाला चारी मालावार में थे ब्योकम सत्यागय की निता के लड़ पश्मोत्त सीमा परांत में खान अब्दुलकफार खान की निद्ध में सवीने अगया अंदोलन संचालित रहा उनके द्वारा गटित खुदाई खिदमतगार लालकुर्ती संगतन ने सवीने अगया अंदोलन की में मात्मूं भूमिका भी नवाई तो याद रखना वत्वादगार लालकुर्ती अंदोलन भी बोलते हैं या लालकुर्ती भी बोलते हैं संगतन ओर जोसे संब्धित खान अबदुल गफ़ार खान इसके नेत्द करता थे बैटे सरकातवारा सभीने अगया अंदोलन को उत्वीडण कारी तरीकों से कुछलने का प्रयास किया जून 1930 में कॉंग्रेस और उससे समझते सभी संगठन गयर कानूनी को सित कर दिये गए जब आलाल नहरू और मात्मा गांदी को इस समय गरभतार कर लिया जाता है यह तो कोई भी आंदोलन शुरूं होता है उस समय आपके पिथम मतलब जो प्रमुक नेता हुगा करते थे नमक कानून के उलगन पर गांदी जी को गरभतार कर यहरवदा जेल में रखा गये तस पश्यात आंदोलन कर नितत अबबास तेव जी के हातों में आ गये वेब मेलर एक अमेरिकी पत्तकार था जिसे गांदी जी ने दांडी मार्श के समय सावनमती आसरम में ठैयर आया था यह रखना वेब मेलर और याद रखिए नमक कानून के उलगन में गांदी जी को गरभतार करकि यहरवदा जेल में रखा गया था कहां यहिवदा जेल में अब है आपका पिथम गोल में सम्मिलन जो लंदन में तीन गोल में सम्मिलन हुए इनके बारे में भी आपको याद रखना है क्योंकि इन से भी आपका questions अक्षर बनते रहते हैं तो पितम गोल में सम्मिलन आपका होता है 12 नवंबर 1930 से 13 जन्मरी 1931 तक होता है कहां लंडन में ठीक है यह एक ऐसी पहली बारता थी जिसमें बैटरिस सासकों द्वाराभारतियों को बरावर कर जा पितान किया गया इसमें इस गोल में सम्मिलन में आपके 89 सदसों में 13 बैटर जो थे भारतिये थे इन में आपके उदारबादी भी दल सामिल था मुसलिम लीग भी हिंदू महासवा दलित बग व्यापारी बग और रजवाड़े की पितिनीदी सामिल थे लेकिन याद रखिए इसमें आपके कॉंग्रिस का कोई भी पितिनीदी ने भाग नहीं दिया थ गाहतन बेटेन के समराठ जॉर्ज पंचम ने किया था किसने जॉर्ज पंचम ने वह इसकी अध्यक्ष्टा जो की थी पिदान मंतिरी रैम जी मैड़ो नौड मैड़ो नाल्डन ने की थी इसकी अध्यक्ष्टा इसमेलन में हिस्सा लेने वाले प्रमुखनेताओं की बात क जोने ना होमी मौदी है एम और जयकर मुञ्जे भीमराव मेडकर इन्होंने तीनों संविवन में भाग लिया थे और संदर्शी मजीठ या यह इसमें सामिल थे पहले कुल में यह समीलन में धिव्यमराव ऐसे ब्यक्ति को एक समझोता होता है जिसे गांधी इर्विन समझोता की नाम से आप लोग जानते हैं तो इस समझोते की फ़स्वरूप कॉंग्रेश न अपनी तरफ से सभी ने अंधोलन समाप्त करने की गोश्णा की और गांधी की दुथियस गोल में सम्मिलर में बहार लेने के लिए त्य आदूतना नाम क्या है इसी आप लोग दिल्ली सम्मझोता भी कहते हैं तो दिये गोल में सम्मिलर होता है आपका इसके बाद यह आपका होता है लंदन में यह साथ सेप्टमबर 1931 से सुरूं होता है इस सम्मिलर में कॉंग्रेश के एक मात पिती ने दी कि रूम में आपके गांदी जी इसमें भाग लेते हैं दुद्धी गोल में सम्मिलर में मैं बार बार दोहरा रहा हूं कि पहले और तीसरे गोल में सम्मिलर में कॉंग्रेश की तरफ से किसी ने भाग नहीं लिया लेकिन बस दूसरे में गांदी जी ने भाग लिया था कॉंग्रेश की तरफ से यह सम्मिलन संबदायक समस्या पर विवाद की कारण पूरता आसफल हो गया इसका कोई सफल उद्देश नहीं रहा है इस सम्मिलन फलस्वरूप यह सम्मिलन एक दिसंबर 1931 को समाप्त गोशित कर दिया गया 28 दिसंबर 1931 को गांदी जी निरास होकर बंबई बापस आगए भारत आकर उन्होंने वायसराय विलेंटन से मिलना चाहा परंतु वायसराय ने मिलने से इंकार कर दिया अताहा बेवस होकर गांदी ने पुनाह सभी ने एवग गया आंदुलन प्यारम गुद्दी है सरकारी दमन चकर तेज हो गया गांदी जी एस एस राजपूता ना जाज से लंदन पहुचें वहाँ क्रेंग किसले अध्क अल में थेivamente ist इससे गांदी जी एस एस राजपूता नाज जाहाद था इससे लंदन गए होगे थे और वह क्रेंक स्ले हॉल में ठहरे थे समय इसी समय बेटेस पिदानवंतिरी रैम जी मैक डॉनाल्ड ने संपदाएक पंचाट की गोशना कर दी और आंदोलन एक नया रूप ले लिया गां मदन मोहन मालविये ने इस सम्मीलाण में भागा लिया था यानिकि अथीुद्धु दुद्धिय भूल में में सम्मीलाण में लेकिन क्या हुआ था इसमें आपके सरोंजी नहाइडो और आप लोग पूना समझोता के नाम से भी जानते इसी किसमा 16 अगस्त 1932 को बिभीन संपदायों कि पिति निदियों के विसाय परबेटिस पिदान मंत्री रेम जे मैक डॉनाल्ड ने एक पंचाड जिसे आप लोग किमियू नल अवॉर्ड कहा गया जारी गया इस पंचाड में पितक निर्वाचन पदिती को ना किवल मुसल्मालों के लिए बलकि दलीतों बरबों के लिए भी लागू करती है संपदायक पंचाड के तहे आपका दलीतों के लिए भी पिथक निर्वाचन पदिती लागू किर दिये इसके तहे अंतरगत मुसल्मानों इसाई, सिक्खों, आंगल भारतियों तथा आन्ने के लिए पिथक निर्वाचन पदिती की सुविधा पिदान कर दी गई दलिदवर्ग को पिथक निर्वाचन मंडल की सुविधा दिये जाने की विरोज में मातमा गांदी जी ने जेल में 20 सेप्टमबर 1932 को आमरन अंसन प्यारम कर दिया जैसा की आपको पता हुआ कि जैसे ही कोई बिरोज जता दे थे गांदी जी तो ये भूँख खड़ताल पर बैठ चाते थे इसके बाद मदन मोहन मालवी और डॉक्टर राजिन पिसाब फुरोसोतमदास टंडन और लाजगोलप गोपालचारी की पेरतनों से पात दिन उपरांथ 26 सेप्टमबर 1932 को गांदी जी और दलित नीता अम्बेडकर में पूना समझोता होता है तो अगर आपसे पूचे कहीं भी किसी भी एक्जाम में कि पूना जो समझोता हुआ था किस-किस के भी चुया था तो इसमें एक तरफ गांदी जी साथ थी एक तरफ आपकी दलित नीता अम्बेडकर थी ठीके यह आपका 1932 में होगा 26 सेप्टमब 1932 को पूना समझोता कि अनुसा दलितों के लिए पितक नेरवाचन वेवस्था समाप्त होगी फिर होता है आपका तितिये गोल में सम्विलन तितिये गोल में सम्विलन यह आपका 17 नमबर 1932 से सुरूँ होता है 24 दिसमबर 1932 तक चलता है यह सम्विलन लंदर में मात होटी सेक्स यानि कि 46 पितिनितियों की भागेदारी में संपन हुआ था इस सम्विलन का कॉंग्रेस ने भाहिशकार कर दिया था इस सम्विलन में भारत सरकार अधिनियन 1935 को अंतिम रूप दे दिया गया था डौक्टर भी मराउमेटकर कई वार पूच विया गया है वी तीनों गोलमे संविलन में भाग लेने बाले भा़त्ये पितिनिती थे यानि कि इन्हों नें तीनों गोल्मे संभीलनों में की बैठकों में भागे लिया एक तीनों अलग-अलग संभीलन नहीं थे अपितु यह एक ही संभीलन की अवस्था थी जो तीन सत्रों में संपन्ग भी थी यानि कि आज एक बैठक हो जाती है उसे आप नाम दे देते हैं कोई उसके बाद कुछ संभीलनों के बाद उसी बैठक कुवा में बढ़ाते हुए दूसरी बैठक होती है तीसरी बैठक होती है तो इससे तीनों कोड में संभीलन बोल देते हैं अखिल बाती है किसान सभा का पित्थम संभीलन अपरेल 1936 को लखनव मोय हुआ जिसके अध्यक्ष थे आपके स्वा पिस्ताव दूतिय विश्यूद प्यारंब 1949 में होने पर कॉंग्रेश ने यूद में समर्थन की बदले भारत को सुतंतराष्ट घोसेद किये जाने का पिस्ताव रखा मार्च 1940 को कॉंग्रेश ने अपने राइगर बिहार में आईजित बारसे का दिवेशन में एक पिस्ताव पारित कर सरकार से इसपष्ट किया कि यदि हुआ केंद में एक अंतरिम सरकार गटित करे तो कॉंग्रेश दूतिय विश्यूद में सरकार पसेहों दे सकती कि आपको बता होगा 1949 में आपका दूतिय विश्यूद सुरू हो जाता है और इसमें हैं अमेरिका और बाकी देशों की तरफ से मित्राश्टों की तरफ से दवा बढ़ता है कि भारत को यदि में सामिल किया जाए कॉंगरेस के इस पिस्ताओ के उत्तर में वायसराय लॉर्ड लिन लेटगो ने आठ अगस्त उननी सो चालीस को अगस्त पिस्ताओ पिस्तत किया तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है अगस्त पिस्ताओ अगस्त पिस्ताओ के वושन इस तरह से कर्म में लगाने के लिए आपका आ जाता है सुमलेत करने के लिए पर इस तरह के व्यासराय की कायकारणी में अतिसीक है गाकी सदस्तों की संख्या में बिद्धी तरह होता है पितक पाकिस्तान की मांग, यानी कि भारत को बारस से पाकिस्तान को अलग करने की मांग क्योंकि आपमें देखा होगा 1928 से नेरू रिपोर्ट से आके मुहमत अली जिन्ना एक तरफा भगने लगी थे मतलब वो अलग होने की चाहर रखने लगी थे 1933 से 1935 तक के भीच कैम्बरिज इंग्लेंड में पढ़ने वाले चौधरी रहमत अली नामा के एक मुसलिम चात ने एक परचा जारी कर बिथक राज पाकिस्तान की परीकल्पना को जनम दिया तो अगर पूछे आपसे कि पाकिस्तान सबसे पहले प्रयोग किस ने किया था तो यह थे आपके चौधी रहमत अली इन्होंने पहली बार पाकिस्तान की परीकल्पना का जनम दिया यानि कि इसका प्रयोग किया था 22 मार्च 22 से 23 मार्च 1940 को मुसलिम लीगन की लाहर अधिवेशन में पहले बार पितक पाकिस्तान राज की निर्माण का प्रयोग किया परंतु प्रयोग में पाकिस्तान सब्द का वो लेक नहीं था ठीक यानि कि अलग देश मुसलमोनों के लिए अलग देश बनाने का इसमें नेड़ यानि कि प्रयोग प्रयोग किया गया कब 1940 में लाहर अधिवेशन में मूसलिम लीग के लाहर अधिवेशन में पिथक पाकिस्तान की मान को पहली बार मान ने था 1942 में क्रेट से पिस्ताओं में सन्य थी जो 1942 में आपका क्रेश्प से पिस्ताओं आता है इसमें समलिट की गई थी पाकिस्तान को पिथक यानि की अलब करने की मान भारत से जिन्ना ने की थी इस अधीवेशन में भारत में से अलग मुसलिम राजी पाविस्तान की माल की गई इस माल को फजलू लहेक ने पिस्तुत किया और खजी खली कुजमान ने इसका अनुगूदन किया मुहम्मद इकबाल को मुसलबानों के लिए पितक राष्ट की विचार का विवाल तक माला जाता है क्रिफ्ट से पिस्ता हो क्रिफ्ट से पिस्ता हो दूतिय विश्योद के दौरान अमेर की राष्टपती रोजबिल्ट और स्टेलियाई पिदारमंती इयार तथा चीनी राष्टपती चयान काई सेग ने बेटिस पिदारमंती चर्चिल पर दवार डाला की वह भारतियों का योद में सहीव प्राप्त करने ही तू उनसे उनकी आप अच्छाओं के अनुपूल बिचार बिमर्स करें और इसी का परड़ाम था कि आपका भारतियों से बात की इसकी मामले में तो दुधिये विसी उद्धि जब चल रहा था आपका तो इस समय अमेरिका के राश्पती थी रॉजबिल्ट ऑस्टेलिया के पिदारमंती थी इयाद चेनी राश्पती थी थी च्यांग काई सेक और वेटिस पिदारमंती थी इस समय चर्चिल याद रखिए पिदामता वेटिस सरकान ने भारत के राश्पती एवं बैदानी गतीरोत को दूड करने के लिए इस्टिफ हड़ किप्स के नितत में एक मिसन भारत भी या जिसे क्रिस्प्स मिसन के नाम से आप लोग जानते 22 मार्च 1942 को भारत पहुँचकर सभी दनों से भेंट के पश्चात कुछ पिस्ताओ पिस्तुत किये जिसमें ऑपनेवेसिक राजी की स्तापना, समीधान का गठन, परांतों का पितक समीधान बनाने का अधिकार इसमें सामिल किया लिए किसमें क्रिस्प्स पिस्ताओ में और मौलाना आजात साहब थे क्रिस्प्स पिस्ताओ में थिर आपका सुरूं होता है भारत चुड़ भारत चुड़ो आंदोलन इससे भी आपके कुश्यंस बनती रहते हैं भारत चुड़ो आंदोलन कितना पड़े हैं लोग पड़ने का यह की तरीका है कि कोई भी वुक्स लीजिए आप लोग उसे एक से दो बार पढ़िए और फिर कुछ पॉइंट बचते हैं नहीं रट लीजिए क्योंकि इसे कितना भी पढ़ दीजिए आप लेकिन तब भी यह खमी ही बनी रहेगी तब भी आप सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब नहीं कर पाने हैं चूटना आपका तह रहता है पिर चाहे कोई भी कितना भी पढ़ा लिखाओ अब तभी तो समझ सकते हैं सेविल सर्विस की तैयारी करना है वाला लड़का 48 से 50 कुष्टेंस में पास हो जाता है सब्सक्राइब और अगस्त पिस्ताओ एवं त्रेट से मिशन की आसफल था एवं कॉंग्रेस द्वारा सुरो की गई आंदोलन के द्वारा राष्टी सरकार की स्थापना की मांग को आसुईकार किये जाने पर कॉंग्रेस ने बंबई यदिये विशन में 8 अगस्त 1922 को भारत छोड़ो पिस्त पिस्त हुआ था लेकिन एक सुरूंप का भुगा 9 अगस्त 1922 को गांधी जी ने बंबई के ग्वालिया टैंक मैदान से लोगों को करो और मरो का नारा किस समय दिया था कांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन के दोरा भारत छोड़ो आंदोलन के 9 अगस्त 1922 सीसबी को प्यारम होने होते ही गांधी और अनस्तिष नेताओं को गरपतार कर लिया गया इसमें गांधी जी को इस समय गरपतार करके आगा खां पैलेस में नजरवन रखा गया आपसे बन जाता है कि गांधी जी को भारत छोड़ो आंदोलन के दोरान गरपतार करके कहां रखा गया था तो आगा खां पैलेस में ठीक है आंदोलर के पिती बेटी सरकार की दमनात्मक नीती के विरूद गांदीजी ने आगा खांप पैलस में 10 फरवरी 1943 को 21 दिन उपवास की गोशना कर दी मैंने बताया ना पीचे कि कुछ भी होता था गांदीजी उपवास पर बैट जाते थे गांदीजी को बेटी सरकार ने उनके खराब स्वास्त के कारण 6 माई 1944 को जिल से रहा कर दिया गया मुस्लिम लीगी ने भारत छोड़ो अंदोलन का समर्थन नहीं किया लेकिन ततर्स्ता का रोख अपना है यानि की ना तो हां पूला इसने ना ना बोला लेकिन इसने समर्थन भी नहीं किया कमिनिस्ट नेताओं ने भारत छोड़ो अंदोलन का बहिसकारी किया था इस तरह की पॉइंट याद रखा करिएगा जन्रेल नोलेज के भी लिए भी आपको जरूरियते हैं गांदी जी ने जेल से चूटने के बाद रचनात्मक कारियों का सहारा लेकर उन्हा सक्क्रीता दिखाई और संगहर्ष की संभावने से भैवीत होकर सरकार ने बेवल योजना पिस्तुत की भारत छोड़ो का पिस्ताओ स्वय महत्मा गांदी ने नहरू और राजात के सहयोग से बनाये था नहरू ने पिस्ताओ को पेश किया था और बल्लबाई पटल इसका समर्थन किया था यानि कि भारत छोड़ो अंदोलन के पिस्ताओ को नहरू ने इसे पेश किया और Unionist Party of India, Unionist Party of Punjab Muslim League ने भारत छोड़ो अंदोलन का समर्थन नहीं किया था मूच लेता है कई बार कि इन मैं से किनने समर्थन नहीं किया था या पूच लेगा कि किनने समर्थन किया था तो ये नाम आपको याद होना चाहिए जिनोंने भारत छोड़ो अंदोलन का पिस्ताव का यानी भारत छोड़ो अंदोलन का समर्थन नहीं किया था भारत छोड़ो अंदोलन के दौरान बंबई से नेमित रेडियो पे सारन राम मनोहर लोईया राम मानोवर लोईया को समारिवादी पार्टी अच्छा मानती है जो अकले से आदव की है मुलायम सिंगी और इनी से उपजे हुए ये लोग नेता हैं यानि कि इनी की विचार धारा को लिखा चले हैं जबकि उसा में ही तक कॉंग्रेस के भूमेगत रेडियो का संचालन दल की मत्मूर सदस्या थी भारत चोड़ो अंदोलन के दोरान लुई फिसर मात्मा गांधी के जीवनी कार हैं लुई फिसर मात्मा गांधी के साथ थे आउना अस्तपली उसा महिता जैबिकाष नारायन राम मनुगत लोहिया आदी ने गरपतारी के बाद भूमीगत रहकर 1942 के बाद भारत चोड़ो अंदोलन का नित्त किया थे 1942 में 1942 के दोरान तीन इस्थान बलिया मीधनापूर और सतारा में समांतर सरकारों की स्थापना की गए थे बलिया में मीधनापूर और सम सतारा में वेवेल यूजिना आपकी अक्टूबर 1943 इसवी में लौड लिन लेत्वो के स्थान पर लौड वेवेल आपकी भारत की वायसराय बनी थी दिनी के नाम पर वेवेल यूजिना इसा ही कहा गया उन्होंने बेटे सरकाल से परावाश की पश्याद भारती समस्या को दूर करने पचीस जुन 1945 को सिम्ला में एक सम्मेलन का यूजिन किया जिसे सिम्ला सम्मेलन की नाम से आप लोग जानते हैं तो याद रखिए सिम्ला सम्मेलन आपका 1945 में हुगा था सिमला सम्मिलन में लॉड बेविल द्वारा भारतिये समस्याओं का नभीन हल पिस्तुत किया गया जिसे बेविल योजना के नाम से आप लोग जानते हैं बेविल योजना में कहा गया कि वायसराय इवं पिधास सेनापती के दरिक्त वायसराई की वरिषद में सभी सदस भार्ति होंगे तीन दिन तक चलने वाली संमिलन को कॉंग्रेस और मुसलिम लीग में बेवाद हो जाने की कारहरा समप्त गोशित करना पड़ा मुहम्मद अली जिन्ना कमत था कि वाइस्टराई की कायर कारड़ी में सभी मुसलिम सदस मुसलिम लीग से ही चुने जाएं जिसे वेविल ने आसुईकार कर दिया थिर आता है आपका कैबिनिट मिशन जनवरी 1946 मैं कैबिनिट मिशन का बाता है जनवरी 1946 मैं बैटिस्विदार मंतरी एटली ने भारती निताओं ने श्री अनुपचारीज विचार विमर से तुई एक संसरी डली कैबिनिट मिशन भारत पेचनवी का निश्चे चुए 24 मार्च 1946 को कैबिनिट मिशन भारत यानि की दिल्ली में आया इस सिष्ट मंडल की सदिश्ट थी आपकी इस्टिपोर्ड किपस है अध्यक्ष्टि बूर्ड ओप ट्रेड की पैंतिक लॉरेंस यह नितित करता थी भारत सचिप थी एवी अलेकजेंडर यह आपकी नौसेना मंतरी थी समय कैबिनिट मिशन ने सिमला में एक सम्मिलन हाय जीत किया जिसमें कॉंग्रेस और मुसलिम लिग के तीन-तीन सदर सम्मिलित हुए यह सम्मिलन पांच मई 1940 से 11 मई 1940 तक चलता है आपका इस सम्मिलन में सर्ब संमत नेड़ ना हो पाने की स्तिति में कैबिनिट मिशन ने 16 मई 1940 को अपने पिस्तावों की गोशना कर दिए केबिनीट मिसन योजना की विस्तावों में परांतों का विवाजन मुसलिम लीग को संतुर्ष्ट करने लिए किया गया था जिसे उन्हें मुसलिम बहूल परांतों में पूर स्वायत था करने के लिए पाकिस्तान का सत्र पराप्त हुआ मुसलिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को सीधी पित्यक्ष कारवाही दिवस कलकत्ता में मानाया था कब 16 अगस्त 1946 को उस समय बंगाल में मुसलिम लीग की सरकार थी जिसके मुकमंत्री थे सहीद सुहराबलती इनके नाम के आगे सहीद कर दिया गया थर आपके एटली की घोष्णा होती है बैटेश पिदान मंत्री एटली ने हाउस ओप कॉमंस में 20 परवरी 1947 को एक इतियासिक घोष्णा करते हुए का कि अंग्रेज जून 1948 याद रखी इनने अपनी घोष्णा में कौन सी टेट चुनी थी जून 1948 के पहले ही उत्तरदाई लोगों को सत्ताहस्तांतीत करने के उपरांत भारत छोड़ देंगी यानि कि अब भारत छोड़ने का समय आ चुका था पंडिक जबाल लाल नहरू ने एटली की स्गोष्णा का स्वागत करती हुए इसे एक बुद्धी मता पूर इम साहसिक नहड़े बताए फिर आपकी मांट बेटन यह उजना उस सतंता पिरापती होती है यानि कि हम आजाद होने की तरफ बढ़ रहे हैं 22 मार्च 1947 को भारत क के अंतिम बैटिस्ट गवर्णर जेनरल वाइसराय लाड मांट बेटन भारत आए आप लोग से हमेशा बोलता है हूं इस पॉइंट पकड़ना कुष्चंस बनाना सीख जाई है उसके बाद आपके से कुष्चंस अधिकसत सौल्व हो जाया करेंगे अब यहां पूछ लेग जिसे आप लोगं माउंट बैटन ये बोलते हैं या फिर तीन जून य zawi से आप लोग बोलते हैं ठीक्यां मांट बैटन ये अह मुल्टा भारत वेवाजन की ये ंजना थी इसमें वह सपेक्रिया का लेग था जिसके अन्ग्रेजम द्वाना पार्ट्तियों को सत्ता हस्ता कान्तिर की जानेती ही तथा मुसलिम बहुल प्रांतों है य। आप HUHYASA में सम लेता हो। यानि कि जो बहूल प्रांद थे इन्हें छूट दी गई कि वो किसी या तो भारत में समलेत हो सकते हैं या पाकिस्तान में समलेत हो सकते हैं माउंड वेटर्न यहिना के विस्ताओं को गोविंद बल्लब बंत ने सुईकार किया अबुल कलाम आजाद में समझतन किया जो बटवारी की विरोध में थे अब अबुल कलाम आजाद आपके पाकिस्तान और भारत की अलग होने की पक्च में नहीं थे यानि कि बोनी चाहते थे कि पाकिस्तान भारत से अलग हो आगे बात करते हैं इस पिस्ताओं के बिरोध की बात करें तो चौध राम मिडवानी डॉक्टर किचलू पुरोसोत्तम दास टंडन और मौलाला हपीर जुर्रहमान इसके बिरोध में इते इस पिस्ताओं के कॉंग्रेस कारकारणी सम्ति ने 12 जून 1947 को तधा कॉंग्रेस महास सम्ति ने 15 जून 1947 को दिली में हुई बैठक में माउंट बेटन योजिना की उष्टी क्याती माउंट बेटन योजिना की आधार पर बैठी संतन ने 18 जूलाई 1947 को भारत जुतंत आदिनियम उननीस सो सेटालीश पारिश हुआ कव 18 जूलाई 1947 को इस आदिनियम द्वारा 15 अगस्त 1947 को भारत बिभाजन हुआ और 14 अगस्त 1947 को मद्रात्री की समय भारत सुतंत हो गया इसी समय आपके पंडित जवाल लाल नहीं ने बड़ा च्छबक तब दिया था कि जब पूरी दुनिया सो रही होगी उस समय हम बार आजाद हो रहे होंगे तो याद रखना 15 अगस्त 1947 को आपको आजादी मिलगा जाती है अब आजाद हैं आप या नहीं या आप पर 147 को मुहमद अली जिन्ना पाकिस्तान के पिथम गवर्नर जनरल बने एक क्या हुगा कि मुहमद अली जिन्ना कि यहां कदर घटने लगे थी करते कॉंक्रेस में क्योंकि इन्होंने अलग चुनाव भी लड़ा उनमें नहीं ना के बराबर सपनता बिली तो यह सोचने लगी रही कि यानि कि इन्हें लोग चाहेंगी और यह वहां के कुछ पद्री मिल सकता है क्योंकि भारत में रहते हुए कई महान नेता थे उनके रहते हुए इन्हें सकफलता नहीं मिल सकती थी लॉर्ड माउंट बेटन को सुतंद भारत का पिथम गवर्नर जनरल बनाए गया सकता है कि जब भारत को आजादी मिलेंट का समराट को था जॉज शस्टम जॉज छटवा जो भारत का अंतिम समराट और को मन बेल्ट राष्ट मंडल का पिथम पिदहन था यहां आपकी आजादी खतम होती है यानि की आजादी मिल जाती है अंग्रेजों का त्रिवुत्त खतम होता है । थिर वोता है आपका सुरू एक टॉपिक और ही नहरु यूग भारत की सुतंता से 1964 तक पंद्र अगस्त 1947 को आपका भारत को आजादी मिलती है भारत सुतंत गोसेत होता है लोड मांट मेंटन सुतंत भारत की पितम गवर्णर जर्नल बनते हैं ओंटी जबा समस्य आए थी आपके देश के सामने इनसे किस तरह से निप्टने इस आपके नहिरूजी की सबसे बड़ी चुनौती थी नहिरूजी के सामने क्योंकि कई हमारे यहां की रियासते अलग अपना जम्मू कस्मीर हो गया है अलग हो रहे थे मतलब अलग देश की मांग कर रहे थे अब पूरी तरह भारत है और बीच में आप सोचे कि कोई नया देश बन जाए कैसे चलीगा तो यह समस्या है बड़ी ओभरी वही थी 27 ओक्ट जना का कस्मीर में प्रिवेस होता है 30 जन्वरी 1948 को नई दिल्ली में नाथुराम गौंड से द्वारा महत्मा गांदी की गोली मार कर हत्या करती जाती है कब 30 जन्वरी 1948 को यहां बताई कि महत्मा गांदी का जनम कब हुआ था पीछे हम लोग देख भी चुके हैं तो कमेंट 20 जून 1948 को चक्कवर्ती राजगोपालाचारी लौड माउंट वेटन की स्थान पर सुतंत भारत के फित्थम भारती गवर्नर चनरल निक्त किये जाते हैं 27 सेप्टमबर 1949 को हैदराबाद रियासत का भारत में संग में बिले किया जाता है 27 सेप्टमबर 1949 को 3 नवंबर 1948 को पिदार मंत्री पंडी जवाहलाल नहीरूद्वारा सयुक्त राष्ट संग महासाहबाब में संभुद्यन यानिकी भासट दिया जाता 13 दिसंबर 1948 को भारत एवं पाकिस्तान की भी कस्मीर को लेकर आपका योद जो हुगा था ये योद बिराम होता है 13 दिसंबर 1948 को 15 जनवरी 1949 को जनरल के एम करियाप्पा पितम भारतिये सेनाध्येट निप्थ होते हैं तो याद रखना पितम भारतिये सेनाध्येक्ष कौन थे जनरल के एम करियाप्पा पितम नौ सेप्टमबर 1949 को हिंदी राष्टवासा के रूम में सुईकार की जाती है 6 अक्टूबर 1949 को राष्टिये रख्चा कादमी का सिललनयाज होता हैं 26 नवंबर 1949 को समिधान सबाद्वारा भारतिये समिधान अंगिकिट एवं सर्वोच नियालाय की स्तावना की जाती है 24 जन्वरी 1950 को समिधान सबाद्वारा जन्गर्मन राष्टगान की रूम में सुईकार किया जाता है तो याद रखने 24 जन्वरी 1950 को अपका राष्टगान समिधान सबाद्वारा राष्टगान की रूम में जन्गर्मन को सुईकार किया जाता है 26 जन्मरी 1950 को क्या क्या हुगा है भारत संपूर्ण प्रिभुता संपन्न लोगतांत्रे गड़राज घोसित होता है भारती समिधान लागू होता है राष्ट चिन्ने के रूम में असोक इस्थम को अंगिकित किया गया भारत सयुक्तराष्ट स्तुरक्षपईशत का आईस्थाई सदस बनता है और देशी रियासतों के बाद भारत संग में बिलह का काड़ पूर्ट हो जाता है ये सभी यटनायापकी 26 जन्मरी 1950 की होती है 9 फर्वरी 1959 में सोतंत भारत में पहली जन्गरना होती है तो अगर आपसे पूछे कि सुतंत भारत की पहली जन्गरना प्यारम का होई तो ये आपकी 1959 में होई थी एक अपरेल 1959 को पित्थम पंच भर्षी ये योजना प्यारम होती है अब आपने देखा होगा कि ये योजना ये की जगे अब आपका नीती आयोग ले आ गया है इसलिए अपित्थम पंच भर्षी ये योजना इस तरह की जो भी पंच भर्षी योजना के बाद खतम कर दी गए है ठीक है बार्षी पंच भर्षी योजना आपकी 2012 से 2017 तक चली थी 18 जून 1951 को भारती समिधार में पहला संसोधन किया गया है तो याद रखना भारती समिधार में पहला संसोधन 1951 में किया गया था 21 परवणी 1952 को भारत के पहले आमचुनाव को यह आपका कई बार UPPCS में भी पूंच लिया गया है अप्टिरी में तो याद रणा भारत के पहले आमचुनाव कब हुए थे 1952 में 12 मईई 1952 को पहली लोकसभा की बेठक हुई थी 12 मईई 1952 को 12 एक्टूबर 1903 को आंधविदेश नामक नवीन राज गठित हुआ यह आपका भासा की आधार पर गठित होने वाला पहला राजी था आंधविदेश 1 एक अक्टूबर 1903 को 1 एक अक्टूबर 1903 को स्रीमती विज्यालच्च मी पंडित सयुक्तराष्ट महासापा की पहली महला अध्देख्च बनी थी 28 जून 1905 को चीन के पेदार मंतरी चाउ एन लाई की भारत यात्रा के दोरन यह आपका पंचिसील समझोता भारत और चीन के बीच हुआ था 1905 8 जूलाई 1905 को भागडा नागल बांध का निर्षेल अन्यास की आगया था नवंबर 1905 में भारत में पहली बार भारत रतन, पदम विगुशन, पदम बुख्चन, पदम स्त्री, आधिक, आधिनागरिक सम्मानों से सम्मानित करने की कप प्यारम हुए था यानि कि यह सभी सम्मान आपकी नवंबर 1905 से प्यारम हुए 21 जून 1955 को अखिल वारतिय कॉंग्रेस कमेटी के आवडी चेन रही अधिविचन में समाजबादी समाज का लक्ष सुईकार किया गया था 18 में 1956 को फ्रांस द्वारा Pondicherry, Karm Michael और माही की अपनी बस्तियों को भारत को समाप्रित करने ही तो दूई पक्षी संदीग हुई थी किसके द्वारा फ्रांस की द्वारा है और 22 मार्च 1957 को भारत सरखार द्वारा सक संबद को भारती राष्टी ये पंचांग के रूम में सुईकिती मिली और अभी भी यही आपका उपयों होता है सक संबत एक अपरेल 1957 को बारत में दूसरा आम चुनाव होता है पंडि जबाहलाल नहरू द्वारा पिदान मंत्री के रूम में पुना सपत गेंड की जाती है यानि कि दुबारा सपत लेते हैं पिदान मंत्री बनते हैं पर पाच अपरेल 1957 को डॉक्टर राजन पे साथ आपको पहला पता होगा कि पहले राष्ट्पती थे और दूसरी बारे नोंने राष्ट्पती बने थे पंडि जवालल नहरू का जनम दिवस बाल दिवस के रूम में मनाने का प्यारा मुदा क्योंकि ये बच्चों से बहुत प्यार करते थे पंडि जवालल नहरू बच्चे ने चाचा भी होलते थे चाचा नहरू 22 फरवरी 1958 को महाल सोतंता संगराम सैनानी मौलना अबुलकलाम आजास सहब का नेदन हो जाता है कब 1958 में 22 अपरेल 1958 को वाइस एडमिरल रामदास कठारी भारतिय नोसेना की पित्थम अध्यक्ष ने उप्त की है तो याद रखना भारतिय नोसेना की पित्थम अध्यक्ष थे वाइस एडमिरल रामदास कठारी दो फरवरी 1969 को स्रीमती इंद्रा गांदी कॉंग्रेस की अध्यक्ष बनती है कहते हैं कि इसका बिरोध किया था किसने पंडित जवाद लाल नहिरो ने लेकिन बिरोध के बाद भी प्रवी बनाए गया थेने अध्यक्ष तो इकत्तीस मार्च 1969 को तिब्बत पचीन का आखमर एवं राजनितिक सरण के लिए 14,000 सरणार्थी सहत उहां की धरमगुरू एवं सासक दलाईलामा का भारत आगमन होता है याका 1969 में एक मैं 1960 को ततकाली नबंबई प्रांथ का विभाजन कर नए राज महराष्ट और गुजरात गोशिप किये जाते हैं 1960 मैं पहली आपका विभाजित प्रांथ हुगा करता था उसे विभाजित करके महराष्ट और गुजरात दो भागों में बाटती आ गया 26 नबंबर 1960 को भारत में पहली STD सेवा कानपोर अलगनाउंट की मद्ध फ्यारम की गई थी तो एक कई बार पूँच लेता है कि भारत में पहली STD सेवा कब सुरूं की गई थी 1960 में 19 देसंबर 1960 को पंडिक जवाल लाहिरू की पाकिस्तान यात्रा एवन पार्क के राष्ट पती आयू खान के साथ सिंदू नदी जलबटवारी की संदी फरहस्ताप्चर किये जाते हैं 24 परवरी 1961 को मद्रास राज्जी का नया नाम तमिलाडू हुगा पहले तमिलाडू जिसे आप लोग आज तमिलाडू नाम से जानते हैं राज्जी को उसे पहले आप लोग मद्रास के नाम से जानते थे पहले उसके बाद इसका नाम 1961 में तमिलाडू रखा गया 18 दिसंबर 1961 को भारतिय सेना द्वारा गोवा दमन एवंदुई को पुर्दगाली सासन से मुक्ती मिली कम 1961 को तो याद रखिए 1498 में में आपके यहां पुर्दगाली आते हैं और सबसे बाद में जाते हैं 1961 में भारत छुड़कर पुर्दगाली जाते हैं क्योंकि जो आपके गोवा दमन दू इप्था इस पर पुर्दगालीयों का 1961 तक कभजा बना रहता मई 1962 में तीसरे आम चुनाव में सभी राज जिवं संग सासे छेत्रों में कॉंग्रिस पाइटी सत्तारून पंटी जवालल नहेरू के धान मंत्री बने तीसरे बाद पिथक नागलेंड संग सासे छित का गठन हुए गओ संग सासे छित बना डॉक्टर सरपली राधाकिष्ण राष्ट पती पर पंधी पाथ से प्रबसाहिब का जनम दिन आप सिक्षप की रूमें आज भी मनाते हैं सरपली ज्यादा किष्ण करा ठीक है कि 20 सक्टूबर 1962 को देश की उत्री सीमा नैपा एवं लद्दाप पर चीन द्वारा आखमण कर दिया जाता है और 26 सक्टूबर 1962 को राष्टपती द्वारा आपात काल की घुष्णा कर दी जाती है 21 नवंबर 1962 को चीन द्वारा एक पक्षिये योद बिराम को सित्की कर दिया जाता है इसमें आपके भारत की हारोई थी 21 नवंबर 1963 को पूर्व राष्टपती डॉक्टर राजिन पिसात का निल्धन हो जाता है एक दिसमबर 1963 को नागालेंड भारत का सोलेवा राजज बनता है 27 मई 1964 को पंडिजवाल लाल नहिरू का निल्धन हो जाता है और 9 जून 1964 को लाल बहादुर साफ्करी भारत के पिदान मंत्री बनते हैं इनके बारे में बहुत चल्चित कहा बते हैं कि ये अपने पिदान मंत्री रहती हुए एक काल नहीं खेरी पाई इतने इमानदार थे समझ सकते हैं एक कदमें बहुत छोटे थे लेकिन ये काम बड़े-बड़े करते थे किसी ने बोला था कि इनका ये बहुत छोटे हैं तो इनका जवाब रहता था कि मुझ से बात करने के लिए तुम इस तरज जखा कर बात करनी करती है मेरी उचाई इतनी है तो कभी कद से छोटा नहीं होता है ठीक आपने एक कॉमेडी आती है खान देश छोटू-छोटू आपने देखा होगा उसे देखते हैं कितना छोटा सा है कितनी कॉमेडी करता है और कॉमेडी में साइद उसका हमारे याँ यूटूब पर उसे सबसे जानला लोग फॉलू भी करते हैं तो समसकते हैं जो छोटा होता है उसे भी कम मत लिए लिया करिएगा तो यहां कब खानी होती आपकी पंडिजवालान ने रूप यूग की याद रखिए इनके बारे में लालबाद सास्त्री नई कार ख़ड़ी इनके बेट्टों ने जब इनसे जिद की तो इनकी जब निदन हो जाता है लालबाद सास्त्री का तो उसके बाब इन्डरा गांधी पिदान मंतरी बनती है उन्होंने इनका जो रिड था उसे माप किया था आप समझिये कि एक पिदान मंतरी रहते हुए अपनी कार का जो लिई हुई थी इसका रिड पूरा नहीं यानिकि इसकी कीमत नहीं चुका पाये थे और आज आप देखते हैं एक बिदायग बन जाता है तो वो पोर्शूनर भी एक साल में खरीद कर खड़ी कर देता है उतना इमानदार होना बहुत बड़ी बात हो जाती है तबी तो देश इतने मुसीवदों से जूज रहा था इसलिए तो पार पाया उस समय अब खुद देख रहे थे कि भुकमरी एक तरफ खाध्यान की कमी एक तरफ आसिक छित पूरे सभी लोग थे दूसरी तरफ आपके पा अब लोग देख सकते हैं अब हम बात करते हैं अनुनिक भारत की राजनीति के वंग राष्टवादी संस्थाओं के बारे में तो इनसे आपका डारेक्ट कुश्चन पूछ लिए आ जाता है तो यह आपकी संस्था है और जिस सन में इसकी स्थाबनावी यह बर्स है ठीक है इसके जो संस्थाबक हैं उनका नाम है और जिस स्थान पर हुई है इस्थान है जैसे आपकी लैंड होल्डर सुसाइटि इसके जो संस्थाबक थे दौर का नाथ टैगोल थे कब बनाईगी 1838 में कलकत्ता में ठीक है फिर आपकी वेटिस इंडिया सुसाइटि यह आपकी 1849 में बनाइगे इसके संस्थाबक थे William Adam और London में इसका ही स्थावना की गय Angeleightis Association यहां कि 1843 में बनाइगी द्वायका द्वारिका नाथ defending टैग और कंपति यहां कि कलकत्ता में कि ठीक आपकी बेटिस इंडिया इसोसियेशन याकी अठारे सो इंग्यावन में बनाई गी इसके जो संस्थाबक थे देविंदनाट टेगोर और राचेंद लाल मित्र याकी कलकत्ता में बनाई गी थी 1852 में आपकी बनाई गई है मद्रास Native Association यह आपकी मद्रास में बनाई गई थी 1852 में Bombay Association बनाई गई इसके संस्तावक थे जगनात संकर यह आपकी Bombay में बनाई गई थी कहां बनाई गई थी? Bombay में फिर आपकी London India Committee यह आपकी 1862 में बनी है इसके संस्तावक थे सी पुरोसुत्तम मोदालियर यह आपकी London में बनी थी फिर आपकी East India Association यह आपकी 1866 में बनी दादा भाई नौरोजी ने इसके संस्तावक थे लंदन में ठीक? National Indian Association आपकी 1866 में बनी है इसके जो संस्तावक थे उनका नाम था Mary Carpenter London में बनी है फिर आपकी Indian Society यह आपकी 1872 में बनी आनन्द मोहन बोस इसके संस्तावक थे कहां बनी थे? London में India League यह आपकी 1875 में बनी कलकत्ता में Indian Association यह आपकी 1876 में बनी इसके संस्तावक थे आनन्द मोहन बोस और SN 182 यह भी आपकी कलकत्ता में ही बनी थे ठीक है? फिर आपकी Indian National Society यह बनी आपकी 1883 में इसके संस्तावक थे सरीश्चंद both कलकत्ता में बनी थे भारति राष्टी कॉन फ्रेंस यह आपकी 1883 में बनी थे कहां कलकत्ता में? कौन थे इसके संस्तावक? SN बनर जी पिर आपकी मधराश महाजन सभा यह आपकी 1884 में बनी थे इसके जो संस्थापक थे वे उनका नाम था वीर, रागवाचारी और A.I.R. चाल्डू A.I.R. और चाल्डू यह आपकी मद्रास में बने थी तो यह आपकी बंबई Presidency Association आपकी 1885 में बनती है इसके संस्थापक थे फ्रोस्ट सामेटा, केटी तेलग और तेयकची यह आपकी बंबई में बनती है बारती राष्टी कॉंग्रेस इसकी स्थापना होती है 1885 में A.O. Hume इसके संस्थापक थे बंबई में इसकी स्थापना होती है ठील फ्रयापकी United Indian Patriotic Association 1885 में बनी सरसेयाद रह्मत खान इसके संस्थापक थे अलीगड में बनी है ठील प्रयापकी Servant of India Society यह आपकी 1888 में बनती है गोपाल किशनगोकली इसके संस्थापक थे बंबई में बनती है कहां बंबई में फ्रयापकी India Home Rule Society 1905 में बनती है इसके संस्थापक थे स्याम किष्ट वर्मा उत्तर पिदेश किसान सबार यह आपकी 1915 में बनती है इसके संस्थापक थे मदन मोहन मालविये इंदनारायन और गौरी संकर लखनू में बनती है सरयापका Home Rule League 1916 में बनता है इसके संस्थापक थे ही एनिवेसेंट और लोगमान तिलग यह पूरे में बनती है फ्रयापका एहमदाबाद Textile Labor Association यह आपकी 1918 में बनती है महत्मा गांदी संस्थापक थे इसके एहमदाबाद में फ्रयापकी National Liberal Federation यह आपकी 1918 में बनती है S.N. बनरजी इसके संस्थापक थे कलकत्ता में फ्रयापकी भारती है Communist Party 1920 में बनती है M.N.I. इसके संस्थापक थे तास्कंद बनी Servant of People Society यह आपकी 1920 में बनती है इसके संस्थापक थे लाला लाजपतरा है यह आपकी लाहोर में बनी थे कहां लाहोर में फिर आपकी अवद किसान सभाद यह आपकी 1920 में बनती है नहरू, रामचंद और गौरीजन के इसके संस्थापक थे पिरताफगड में उत्तक देश फिर वारतिये टेड इउनियन कॉंग्रेस यह आपकी 1920 में बनती है इसके संस्थापक थे एन एम जोसी संस्थापक थे और लाला लाजपतरा है इसके अध्यक्षते लखनू में यह बनती है Communist Group of India यह आपकी 1921 में बनती है इसके संस्थापक थे नलीनी गुपता कलकत्ता में यह बनती है सौराज पाइटी यह आपकी 1923 में बनती है मौतिलाल नहिरू और सीयारदास इसके संस्थापक थे दिल्ली में फिर आपकी 1925 में बनती है Communist Party of India सत्थ भकत इसके संस्थापक थे कहां कांपूर में यह बनती है ठीकिए फिर आपकी 1925 में बनती है राष्टीय स्वम्सेवक संग जैसे आप लोग आज देखते है RSS के नाम से जानते है फिर राष्टीय संस्थापक संग यह वह ही है इसके संस्थापक थे केवी हैड गेवार यह की नांदपूर में बनी थी 1927 में बनती है बीमें बीमेंस इंडियन एसोसियेशन इसके संस्थापक थे लेडी सदासेव अयर और मद्रास में यह बनती है सेमिक सोराज फार्टी 1928 में बनती है काजी नजरूल इसलाम इसके संस्थापक थे खोदाई खित्मतगार यहां की 1929 में बनती है खान अब्दुल गफफार खान इसके संस्थापक थे पेसावन में बनती है खुदाई किस्तमतगार खित्मतगार इसे लाल कुर्ती भी आपने सोनावगा इसे ही बोलते है ठीक है कॉंग्रिस समाजबादी पार्टी 1934 में बनती है आचार नरंद देऊ और जय विकास नारायन इसके संस्थापक थे पटना में यह बनती है प्रगतिसी लेखक संग यह आपका 1936 में बनता है मुंसी प्रम्चन लखनों में बनती है अखिल भारतिये किसान सबाद यह आपकी 1936 में बनती है इसके संस्थापक थे एन जी रंगा स्वामी सहजयानल्द लखनों में अखिल भारतिये विद्याल्थी पर्चन उननीस सो च 4418 में बनती है इसके संस्था भथे सुवार्चंद ऑस कलकत्था में इसकी इसथा ना उटी उतिया फ़ीत लखनों थे। फिर आपकी radical democratic दल 1940 में बनता है, M.N. राय इसकी संस्था बक्ति कलकत्ता में बनती है बारतिय बोलसेविक लेनिन दल 1941 में बनता है, अजीत राय और इंदसें इसकी संस्था बक्ति कलकत्ता में इसकी स्थाफना होती है किरांतिकारी समाजबादी दल 1942 में बनती है, इसके इसकी संस्था बक्ति सौमेंदनाद टेगोर कलकत्ता में बनती है तो यह थे आपकी कुछ संगठन, इनिसे आपकी questions बनते रखने यार एक बड़ा दुख होता है एक बात का आप लोगों से अब आप सोचिए इतना लंबा lecture ले रहा हूँ, इतना लंबी किला समाजब हमारी हो जाती है मैं आप लोगों से कई वार बोल चुका हूँ, बड़े बेनम्म तरीके से कि आप लोग एक काम तो कर सकते हैं, छोटा सा, कि अगर मुझे से कहीं गलती हो जाती है इसी questions का, यानि कि कोई गलती हो जाती है, कहीं गलत बता देता हूँ कोई तो आप क्या किया करिएगा कि comment box में उसका सही answer लिख दिया करिएगा, बस इतना तो कर सकते हैं आपको पता है कि ये गलत है मेरी तरफ से पूरी कौसिस रहती है कि आपको सही बता देता है फिर भी अगर कहीं गलती हो जाती, तो मैं हर समय अपनी गलती मानने के लिए तयार हूँ और आप मुझे भला भला कह सकते हैं, लेकिन उनके लिए जो और student आएंगे तुम्हारे बाद देखने, उन्हें तो कम से कम सही answer पता होना चाहिए इतना तो कर दिया करो यार, मैं देखता हूँ कि मतलब कई लोग लिखते रहते हैं, सर बोलने में प्रॉबलम है, तुम्हारे आवाज नहीं आ रही, ये नहीं आ रहा है, को नहीं आ रहा है मेरी कौसिस पूरी रहती है, बस आप सलाय दे सकते हैं, और उसके बाद सही कर सकते हैं, अब आप सोचिए दूसरा तो ये lecture बनेगा नहीं, एक बार record कर दिया गया पूरा, तो बहुत महनत लगती है यार, तो इसलिए इतना तो यार, बिनम तरीके से बोला हूँ, भाई, और आप लोग देख रहें होगे कि मद्विदेश पूरा सामान पढ़ाए गया, मैं इतना कह सकता हूँ भी अपनी तरफ से, जितना मैं बता रहा हूँ, उतना आप पढ़ लेते हैं, तो आपको किसी के सामने ना दुहात फैलाने की जरूरे पढ़ेगी, ना ही किसी के सामन मत पढ़ पढ़ ये कोचिंग होचें, सामान गयान के लिए आपके लिए इतना मटेरियल उपलब्द करा दिया गया है, कि आप इससे एकजाम कोई भी निकाल सकते हैं, आपका मत्विदेश सामान गयान पूरा कबर किया हूए एक क्लास में, उत्तर पिदेश, उसके बाद क कम्प्यूटर, कम्प्यूटर और मत्विदेश से आप लोग एक बार पूरा पढ़ लीजे, उसके बाद आप लोग 10 साल के पेपर उठा लीजे, फिर MPSIO या पर कम्प्यूटर पढ़नीजे, उससे संबंदी जो परिक्षाए हुई है, उनके पेपर उठा लीजे, आपको यसा नहीं लगेगा कि कोई questions से आपका छूट रहा है, इतना detail की साथ पढ़ाए गया है, थोड़े जल्दी पढ़ाए गया है, तो इतना है कि आप लोग adjust करना पढ़ेगा आपको, बाकी पढ़ा, material में आपके पास कोई कमी नहीं रहेगी, आपके PCS, UPCS, State PCS जो भी है, आईएस हैं, इनके सभी आपके आपने देखा होगा, syllabus बड़े साधारान भासों में समझाए गया है, उसमें कोई दिक्कित नहीं है आपको आईगी, आपको आराम से समझ में आजाएगा, पूरा pattern, ठीए, और एक बात, कि आपके भी जो भी paper solve किये गए हैं, फिर चाहिए से फिल सर्विस के हो, State PCS के हो, वो भी आपके बहुत अच्छी तरीके से बता दिये गए हैं, इसलिए डाले गए हैं, वो कि आप लोग जब भी papers देने जाएं, तो आपके पास दो होना चाहिए, किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं आप लोग, तो कोई चाहिज नहीं लेगा, अगर कोई बोलता है, तो मुझसे बोलिएगा, बस अगर आपको लगता है कि आपको फायदा हो रहा है, तो आप किसी भी बच्चे को गरीब को इस तरह से आप किसी और की मदद कर दीजी, मेरे लिए इतनी ही सीवा कर सकते हैं, आपके NCEID पूर आपको करना होगा, और पढ़ना आपको होगा, देखिए मेरी महनत का कोई मत लीजेगा, मुझे कोई फरक नहीं बड़ेगा, मैं तो महनत करके अपना पूरा जो उद्देस है मेरा, उसे कंप्लिट कर देता हूँ, और जितने बच्चों को फायदा हो रहा है, मेरे लिए व हमारे पास पैसे नहीं है, तो उन तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, मैं हूँ ना, सब कुछ मटेरियल उपलग कराऊंगा, बस आप लोग अगर मंद से पढ़ें तो, बात करते हैं भारत और विदेशों में गुप्त सम्तियों का गठन कैसे, यह आपकी सम्तियां हो जाती है, यह संगटन करता हो जाता है, बिसेस, अब आप ही सुचिए कि आपके लिए, देखी मेरे लिए इन वुक्स का पढ़ना कोई जरूरी नहीं है, मैं इतना पढ़ चुका हूँ, कि मैं मुझे कोई जरूरत नहीं थी इस वुक्स की पढ़ने की, आपके लिए खरीद कर मैं सब सेंट की हो, मुझे भी खरीद नहीं पढ़ती है वुक्स, मेरे पास कोई रखी हुई नहीं है, मुझे जो भी बाजार में पता चलता है किसी बच्चे से कि ये वुक्स अच्छी आ रही है सब, तो मैं उसी को खरीद कर आप लोगों को देता हूँ, और 17-18 गंटे का अगर आपका 19 गंटे का कोई लेक्चर अपलोड कर रहे हैं, तो उसमें सोचिए कितना टाइम लगता है, लैप्टॉप कई बार हैंग दे जाता है, वैट जाता है, और आप सोच सकते हैं, 19 गंटे छोटा नहीं होता है, बहुत बड़ा लेक्चर होता है, नेट कैसे चलता है, आपको प्रोप्लम है, वो दूसरे की सॉल्व करिए, आपकी दूसरा करेगा, इस तरह से मिल जूर कर रहेंगे, तो सब कुछ कर लेंगे, और सापको साथ में लेकर आंगे बढ़ना ही सफलता होती है, अकेले तो हर कोई आंगे बढ़ जाता है, ठीक है, अनुसीलन समिती, यह आपका ढाका में बनी थी, 1902 में बनी यह, पुलेन बिहारी दास इसके संगठन करता थे, वो इसकी विसेश्ट इसके बारे में प्रोवक तक थे कि बंगाल की पितम करांदीकारी संस्था दिये, तो कई बार पूच लिया गया है कि बंगाल की पितम करांदीकारी संस्थ अनुसीलन समिती याकी 1902 में बनती है पालिन, पलिन, बिहारी, दास, मित्य मेला याकी महराष्ट में 1902 में ही यह बनती है, बीडी सावर कर इसके संगठन करता थे, महराष्ट तथा पूरे भारत की यह पितम समिती थे, महराष्ट और पूरे भारत की, अभी नय भारत महराष चार में बनती है गडेश सावर कर संगत्वन करता रहते हैं गडश BDE सावर कर की बड़े भाई थी या रखी अनुसीलण सम्ंति कलकॉत अनुसीलां सम्ंति धाका कीई और यह अनुसीलां सम्म desert आपकी कलकॉत्ता की गड़वांज वरिंद Griffith इसके जत्यन नात्वनर जी और भूकेंद ददतिस के संस्तावकते यानि कि संगठन करता गदर पार्टी यह आपकी अमेरिका का सेंड फ्रांसेसको में मत्य है यह सब हम लोग पिछले भी पीछे भी देख चुके हैं एक चाइट के बारे में इसलिए लिखा गया है कि आप रिवीजन के लिए आपके गदर पार्टी 1913 में बनती है इसके संगठन करता में यानि कि संस्था पग रहे थे हैं डॉक्टर यानि कि लाला हर्दयाल सोहन सीन भागना यह भारत में ससक्त करांथी कर्माना चाहती थी हिंदूस्त्यान हिंदूस्तान रिपब्लिक कन इस सोसीजन 1924 में बनती है चंद सेखर आजाद इसके संस्थापक थे हैं इसकी इस्थापना अखिल भारतिये इस्तरव पर की गई थी हिंदूस्तान सोचलिष्ट रिपब्लिकन इसोसीजन 1922 में बनती है संदसेखर आजाद और भगसीं के द्वारान यह बनाएग जाती है दिल्ली की स्थापना दिल थे रास्वियारी बॉस अब बात कर लेते हैं हम लोग बैटिस जो बैटिस का लीन सम्तियां थी उनके बारे में यह आपके आयो गया सम्तिया हो गए इसके अध्यक्ष हो गया इस्थापना बरस हो गया वाइसराय हो गया उद्देश हो गया इनाम आयो इसके अध्यक्ष थे इनाम और इस्थापनावी 1852 में वाइसराय थे लॉड डलोजी उद्दिश था इसका बू स्वामियों की उपादियों की जाच करने के लिए बनाई हूँ थे इसके जो अध्यक्ष थे उनका नाम था रिचर्ड इस्टेची अठारे सो अठतर में बनती है इसके वाइसराय थे लॉड लिक्टन इसका उद्देश था अकाल पीडितों को राहत देलाने के लिए बनाई हूँ थे फ्रेया हंटर आयो इसके अध्यक्ष थे विल्यम हंटर 1882 में भी बनाई जाती है लॉड रिपन के समय सिक्षा को प्रगिती के पुनराव लोकन के लिए इसका गठन किया गया था हरसेल समती इसके अध्यक्ष थे हरसेल ये 1883 में बनाई जाती है इस समय वाइसराय थे लॉड लैंस डाउन इसका उद्देश था टकसाल समन्दी सुझाव देने के लिए इसका गठन किया गया था फर्याकी लियाल याल आयूग इसके जो संस्था बक्ति है उनका नाव था जेम्स लियाल 1897 में इसकी स्थापना की जाती है लॉड एलगिन इसके इस समय वाइसराय थे 1880 की दुर्भीग आयूग की रिपोर्ट का अध्यन कर सुझाव देने के लिए इसका गठन किया गया था मैकडोनल आयूग इसके अध्यक्स थे सर एंडोनी मैकडोनल 1900 में इस बनाई जाती है लॉड करजन वाइसराय था इस समय दुर्भीग पर इस्टेची आयूग की रिपोर्ट पर अपना सुझाव देने के लिए इसका गठन किया गया था अपर आपकी मौन करेब आयूग इसके जो संस्ता पक्ते सर बौल विंस्ट पाट इसकोड मान क्रेफ थे इसके 1901 में से मनाई गए लॉर्ड करजन इसके संथापक थे सोरी इस समय वायसराय थे लॉर्ड करजन सर बॉल बिन इसकोर्ट मॉन्क्रीब इसके अध्यक्ष थे या की सिचाईव बैग की योजना बनाने के लिए की गई थी फ्रेजय आयो इसके अध्यक्ष थे सर्डबलू फ्रेजर 1902 में बनाई गई है लॉर्ड करजन इस समय वायसराय थे पुलिस पिसासन की कार बद्धिती की जाच करने के लिए इसका गठन किया गया रेले आयो थॉमस रेले इसके अध्यक्ष थे 1902 में इसकी स्थापना की गई लॉर्ड करजन की समय विस्विध्याले से संबंदीत यह आपकी थे किससे विस्विध्याले से सेडलर आयो माइकल सेडलर इसके अध्यक्ष थी 1917 में मनाई गई लौड चिम्स फोर इस समय वायस रहे थी इसका उद्देश था कलकत्ता विस्विद्याले की कारपिर्णाली और उसके दोसों की जाज के लिए गठित किया गया था सेडलर आयो साही आयो लौड ली इसके अध्यक्ष थी 1923 में इसका गठन किया जाता है लौड रीडिंग इसके अध्यक्ष इस समय वायस रहे थी नागरिक सेबा से सम्मदी या की आयो बनाए गया था फर आपकी इसके न समती भारतिय सेंड हर्ष्ट इसके अध्यक्ष थी और 1925 में इसे बनाए गया लौड रीडिंग इस समय वायस रहे थी इसका उद्देश था कि भारतिय सेना का भारतिय करन करने सम्मदी सुजाव के लिए इसका गठन किया गया बटलर समिती इसके अध्यक्ष थी हर कोट बटलर 1927 में इसे बनाए जाता है लौड एर्विन इसके इस समय वायस रहे थी इसका उद्देश था बेटिस परम सत्ता उद्देशी राज्यों के अच्छे सम्मंद इस्थाफित करने के उद्देश से गटित की गई थी थिर है आपके वेटले आयो इसके अद्देश थे जे एच वेटले 1928 में बनाए गई लौड एर्विन इसके इस समय वायस रहे थे सेमकों की स्तिती का अध्यान करने के लिए और रिपोर्ट पिस्तुत करने के उद्देश से इसका गटन किया गया प्रयापके लेंड से आयो इसके अद्देश थे एडी लिंड से 1929 में बनाए गया इस समय वायस रहे थे लौड इर्विन इसका उद्देश था मिसनरी सिक्षा का कि विकास के लिए इसका गटन किया गया सप्रू सम्ती इसके अद्देश थे तेजबहादूर सप्रू 1934 में इसे बनाए गया लौड बिलेंग्टन इस समय वायस रहे थे सयुक्त राज सयुक्त राज में बेरोजगारी के कारणों के अद्देन के लिए इसे बनाए गया बोड हैड आयो दुर्भीक चाज आयोग इसे बोलते है इसका अध्यक्षता सर्जौन बोड हैड 1943-44 में इसका गठन किया जाता है लौड बेविल इसके समय वायस रहे थे बंगाल दुर्भीक के कारणों के जाज करने के लिए इसका गठन किया जाता है तो यह थी आपकी कुछ आयोग और समत्या अब बात करते हैं हम लोग इससे आपका कुष्टन्स हर परीच्छा में एक कुष्टन्स पूंच लेता है और आपको इन्हें रट लीजिए पर चाहिए आप लोग याद रख लीजिए लेकिन आपको इन्हें याद रखना पड़ेगा किरांती कारियों पर हुए मुकद में अलीपूर मानिक तल्ला सडैन्द केस किस से संबन दी थे तो यह अर्बिन्द गोस साहिद कई व्यक्तियों पर चलाए गया थे 1908 में इस सब इस तरह से पूँच लेता है अलीपूर या पर मानिक तल्ला 7th Case, किस ब्यक्ति से समंदित है, या इससे समंदित कौन सा ब्यक्तिता मिलता, हरव, अरबिंद, गोस, 1908 में यह आपका चलाए गया था, या तो फिर डेट कूझ सकता ह। नासिक 7th Case, 1910 में चलाए गया, यह आपका बिनाएक सावर्कर को को निर्वाशन किया गया और अन्य 26 को कारावास दिया गया स्कीता है को हावडा सर्डेंट केwest 1910 में हुआ इससे समंदी थी आपके जतिन मुखर जी मुख अभी उग थे थे स्में दाकासडेंत केस 1910 में हुआ इस समें इससे समंदिति पुलिंदस को साथ वर्ष की सजा हुई थी पुलिंदस इससे जुड़े हुए थी दिली सद्सकेस 1915 में हुआ इसमें सामिल थे मास्टर अमीर चंद अवद बिहारी बाल मुकंद को फासी दी गईë थी इन सभी सब्सक्राइब को बनारस सदेंथ किस उन्नीस सपंद्रे सुले में इस में सामिल थी सचिंद नाथ सन्याल को आजीवन काला पानी दिया गया था काकुरी सदेंथ यह आपका 1925 में हुगा रामपिसाथ बिस्मिल और असफाक उल्लाख खांको फांसी दी गई थी इसी सदेंथ क कापुरी सदेंथ के लाहो सदेंथ 1939 में होता है इसमें इससे संबंदित थी भागस सिंग राजपुरू सुकदी इन सभी सहत 19 लोगों को इसके तहत फांसी दी गई थी तो यह आपकी ग्रांती कारियों पर हुई है मुकद में थे कुछ ठीक है इनकी डेट याद रखना हो क पर विवस्ता आप लोग पढ़ चुके हैं दिखा होगा आपने याद होगा अगर आपने अच्छे से पढ़ाए तो यह आपके असाइडी में दे दिया गया बहुराज से पढ़ा ली होगे कुल भूमी का पितिसत हो गया लागु किये च्छेत हो विशेस के बारे में जो म बंगाल उडीशा मदरास के उत्तरी जिले और बनारस जिले में इसे लागु किया गया था 1793 में बिहार और बंगाल में कौन बालिश ने द्वारान लागु किया गया से परे आपकी महलवारी बंदोवस्त तीस पितिसत भूबाग इसमें सामिल था इसमें सामिल छेते थे गंगा की द्वाग पर्शमोत्तर प्रांथ मद्भारत की कुछ भाग और पंजाद इसमें जमीदारी पिता का ही संसुदेत रूप थाए तो यह आपका रेयदबाडी बंदोवस्त रेयदबाड वारी बंदोवस्त इसके अंतरगत इंक्यावन पितिसत कुल भूमी थी यह आपका मद्रास और मुंबई प्रेसिडेंसी की कुछ भागों में लाग पी गई थे रेड तथा थॉमस मुन्रो द्वारा विस्ताव किया गया था इसका रेड तथा थॉमस मुन्रो द्वारा भारत में अगर सिक्छायों की बात करें हम लोग तो यह आये हो गए यह बर्स हो गए जैम्स टामसन पिलान यह आपका 1843 में आया हंटर सिक्छायों 1882-83 में आया सेडलर आयो 1917-19 में आया सर्जेंट यह जना 1944 में आती है कोठारी सिक्छायों 1964 से 66 की वीच आता है बुड का डिस्पेच यह आपका 1880 में आता है रेले आयो 1902 में आता है हाड़ टॉक समती 1929 में आता है वर्दा यूजना 1937 में आती है राधा किष्णा यूजना राधा किष्णा यूजना आयो निस और ताली सुननचास में आता है अब आक का पुछ लेगा सिबिल में असंतरे से कुश्चंस बन सकता है कि इन मैं से कौन सिक्छा यूग से संमन्दीत है सिक्छाय होगे वह इन मैं से चार देएगा तीन देएगा और एक गलत बता देगा पिर तीन इस तरह लेगा कि आपका हंटर सिक्षा युक कब आया तो आप बता सकते हैं 1882 तेरासी में राधा किष्ण नायुक कब बना 1948-1989 में ठीक है तो आपको याद रखना है एक दो बार आप लोग देखेंगे अपने बाद अपने आपको याद हो जाएंगे अठाइसो पच्पन में जन अनुदेश विवाग और 1857 में कलकत्ता मदरास मंबई में विस्विध्यालेयों की स्थापना हुई थी 1882 में पंजाब और 1887 में इलावाद विस्विध्याले इस्तापित किया गये था तो याद रखिए बहुत पुराना है अठाइसो 1887 का हैं लावाद विस्विध्याले आपका 1904 का भारतिये विस्विध्याले अधिनियम पारिद किया गया जिससे विस्विध्यालेयों पर सरकारी नियंतर बढ़ा 1916 से 1922 के बीच मैसूर पटना वनारस अलीगर ढाका लखनू उस्मानिया विस्विध्याले खोले गए था तो यह कुछ मत्वून सिक्षा से सम्बंदी जान का रही थी आपकी चलिए अब हम बात करते हैं भारत के महान स्वाधीनता सैनानियों के बारे जिनकी बज़ए से हम लोग आजादी की सांस ले रहे हैं ये नाम हो गया उनके जनम हो गया और ये मित्ति हो गई और क्यों पिसिद रहे हो उनके बारे में क्या मात्पून रहा है ये वो तत्त है सबसे पहले बात करते हैं अब्दुल के गुलाम जिलानी इनका जनम होता है 25 अक्टूबर 1904 को और मित्ति होती है 10 फरवरी 1932 को ये आपके धाका जिल में मारे गए थे कहां धाका जिल में फिर आती है अब्दुल गफार खान इनका जनम होता है 6 फरवरी 1890 में और इनकी मित्ति होती है कब 20 जनवरी 1988 हो कब 20 जनवरी 1988 हो याद रुखिए ये चर्चित क्यों है बादसाए खान के नाम से लोग परी है सीमांद गांदी भी कहा जाता है खुदाई कित्मतगार अंदुलन लाल कुट्टी के निता थी और भारत रतन से ने समानित किया गया था तो इनके बारे में ये सभी मात्पून तत थे हैं ठीक है आगा खान ये आपके 1877 में इनका जनव होता है 1957 में इनकी मित्ति हो जाती है मुसलिम लीग के सस्थापक सदस एवं अध्यक्ष 1906-1913 तक रहते हैं ये आपके मुसलिम लीग के अध्यक्ष रहते हैं 1932 में लीग ओमनेसंस में भारती दल का पिती निदित भी आगा खान ने किया था अम लेंदू गोस्त इनकी मित्ति होती है 22 जनवरी 1947 को जनम की डेट इनकी केलियर नहीं है क्योंकि आप जानते होंगे कि अभी भी कई ऐसे लोग हैं जने अपनी डेट जनम डेट याद नहीं है बंगाल टाइगर के नाम से पिसे बेत नाम दिवस मना आते समय पुलिस फायरिंग में मारे गए थे कई लोगों को अपना जनम दिद दिने याद नहीं रहता है और पहले आप सोचते हैं गाउं में लिख दिया करते थे पंडिजी से के यहां लिखवा दी डेट उसके बाद माली चला पंडिजी चल बसे उसके बाद उनके बच्चे आए तो उन्हें पता भी नहीं है कि क्या सब कुछ बदल गए तो यह जनम दिन अभी मनाय जाने लगा ठीक है या फिर पड़े लेके जो परिवाद थे वो याद रखेंगी डेट जहां लाली पड़ियों खाने की वहां क्या याद रख सकते हैं कर्यापका सर्वादसूतोस मुखरजी साहब इनका जनम होता है 29 29 सेप्टमबर 1964 सोरी 1864 29 सेप्टमबर 1864 और इनकी मित्ती होती है 25 मई 1924 को 25 मई 1924 को इन्हें रोयल बंगाल टाइगर के नाम से आप लोग जानते हैं सर्वादसूतोस मुखरजी को फर आपके अर्वेंद गोस होते हैं इनका जनम होता है 15 अगस्त 1872 को 15 अगस्त 1872 और इनकी मित्ती होती है 5 दिसंबर 1950 को इन्हें बंगाल के उगबादी नायक थेया पॉंडी चेरी में संद बन गए और एगवांतर का संबादन भी इन्होंने किया था एन्वेसंट इनका जनम होता है 1 अप्टूबर 1847 को और इनकी मित्ती हो जाती है 20 सेप्टमबर 1933 को फिरमोग 305 सेंटरल हिंदू कॉलेज अब जिसे भी ये चू कहते हैं इसकी स्थापना इन्होंनी की थी हॉमरूल लीव 1916 में जुगा था इसकी संस्थापक भी रहें कॉंग्रेस अध्यक्ष कॉंग्रेस की अध्यक्ष भी रहें 1973 में कॉंग्रेस अधिवेशन की पहली अध्यक्ष थी आपकी एनिवेसंट याद रखिए ठीक पहली महला अध्यक्ष एनिवेसंट थी आचार जगदीश चंद बॉस 30 नवंबर 1858 को इनका जनम होता है और 23 नवंबर 1937 को इनका नेधन हो जाता है बंगाल के विज्ञानिक थे आचार बिनुवा भावी इनका जनम होता है आपका 11 सेप्टमबर 1895 को इनकी मित्ती होती 11 नवंबर 15 नवंबर 1982 को भूदान आंदूलन से जुड़े हुए थे बिनुवा आचार बिनुवा भावी बेजेंद गांगोली यह आपका इनका जनम होता है 11 जनमरी 1884 को और इनकी मित्ती हो जाती है आपकी 7 जुलाई 1990 को इन्हें देशबंदू भी कहते थे आप लों ठीक है फिर आपकी बोला बाई चटर जी बोलाना चटर जी इनकी मित्ती होती है 27 जनमरी 1916 को जानकारी चुपाने के लिए आत्मत्या इनोंने कर ली थी जानकारी को गुप्त रखने के लिए आप लोग देखते होंगे कि आई भी कि कुछ लोग जब पकड़े आते हैं हमारे यहां के खुपी आजनसी की लोग तो वो आत्मत्यातर कर लेते हैं कि उनसे कोई हमारे देश की जानकारी हांसिर ना करने बिरोधी मालनी पिसाद भटाचार इनका नेतन होता है तीन फरवरी 1935 को राजसाही जेल में ने फांसी दी गई थी एक बात आप लोग हमें सायाद रखिए इससे अगर आपका कुश्चन पूंचा जाता है तो इनका जनम दिन बहुत से बहुत पूच लेगा या मढ़ने की डिट कुछ लोग होंगी प्रमुक लोगों की लेकिन इनसे सबसे जानदा कुश्चन बनेगा आपका इन पॉइंटों से इनके मात्मून कारेओं से जिस कारण इने आप लोग जानते हैं क्योंकि आप देख रहे हैं कि अभी 135 के करोड जनसंख्या होने जा रही है कुछ दिन बाद हम लोग नंबर बन पर पहुंच जाएंगी जनसंख्या के मामले में तो क्या 135-40 कड बीपति को हर कोई को कोई को जानता है नहीं न जिनका काम रहता है उनहीं को जानते न अगर आप अच्छा काम करते तो आपको यात रखा जाएगा बना आप जैसे हजारों आ रहे हैं और हजारों चल चल जले गिमार कर कोई भरक नहीं पड़ेगा तो इसलिए तो कहते हैं कि अच्छा काम करिए अब अगर सिंग को देख लीजिए कि छोटी सी उम्म में कितना नाम कर गए 27 सेप्टमबर 1907 कोईन का जनम होता है 23 मार्च 1931 कोईने फांसी दे जाती है यानि की निर्धन हो जाता है साहिदे आजम कहते हैं राजगुरु और सुखदेव किसाद लाहोर जिल में फांसी दे गई थी लाहोर 17 केस में अव्यूक्त थे सेंडर्स की हत्या की थी इनोंने सेंटर लेजिस्टलेटिव एसेमली में बंफिका था इनोंने भागस सिंग साव ने यह 110 साल जी हैं कोई फरक नहीं पड़ता है कि किस लिए जी फिर भी पता नहीं रहता है किस लिए जी हो किस लिए मरें आगवी 24 गंटा मैं कहता हूं सबको सलाय देता हूं यह बात का कि 24 गंटा में पांच मिनट अपने आपको निकाल का मिल लिया करिएगा कि यह आप गलत राश्ते पर तो नहीं जा रहे हैं क्या आप जिस सफलता की पीछे पड़े हुए वह असल में सफलता है क्या उससे कुछ आपको हासिल हुआ क्या आपको चैन मिलेगा उससे संतुष्टी मिलेगी तो आप लोग डेली पांदस मैंट अपने आप से मिला करिएगा सब कुछ फॉन मौन फेक के बिल्कुल एक कांत यगए में जाकर एक ध्याल मगन मुद्रा में आप लोग बैठ जा अपरेल 1894 में इनका नेधन हो जाता है 1894 बंगाल के संद थी बंदी मात्रम आनंदमत की रचेता थी आपकी आनंदमत की रचेता थी बाकिम चंद चटरजी विपिंद चंद पाल इनका जनम होता है 7 नवंबर 1858 को उनकी मित्ति हो जाती है 20 माई 1932 को इनका जनम होता है 23 जुलाई 1856 को इनका नेधन हो जाता है 1 अगस्त 1920 को जब आपका असाय हो आन्दूलन शुरूंगाता है इनका लोकमान भी मानते हैं आप लो नाम से और उग्वपादी नेता थी बंदुरुद्दीन तेअपजी 10 अक्टूबर 1844 को इनका जनम होता है 1906 में इनकी मित्ति होती है हाई कोट में पहले भारतिय वकील थे याद रखना बदुरुद्दीन तेअपजी ठीक है हाई कोट में पहले वकील थे पहले वकील इनका जनम होता है 12 फरवरी 1871 को इनकी मित्ति होती है 5 फरवरी 1944 को इन्हें भी दीन बंदु के नाम से जानते हैं फिर आपकी चंद सेकर आजाद इनका जनम होता है 23 चुलाई 1906 को और मित्ति होती है 27 फरवरी 1931 को 100 युद्धों के नायक आजाद हिंदोस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के नेता थे हैं कर्नल मिस्रा इनकी मित्ति होती है 14 अपरेल 1945 को नेता जीने ने से रेहंद की उपादी दी थी फ्रयापके धीरेंद नारायन मुखर जी 24 जून 1899 को इनका जनम होता है 19 फरवरी 1931 को इनकी मित्ति हो जाती है नेधन हो जाता है हमेशा जेल में ही रहे है फ्रयापके दामुदर चापीकर हरी इनकी मित्ति होती है यानि की निर्धन होता है अपरेल 1898 में यरवदा में फासी दी जाती है यरवदा में दादा भाई नोरोजी इनका जनम होता है आपका चार सेप्टमबर 1825 को और निर्धन होता है 30 जून इनका जनम होता है पास सेप्टमबर 1888 को और इनका निर्धन होता है 23 अपरेल 1975 को महांदार्शनिक सुतंद भारत की राष्टपती थी यहां सिख्छक देवस इनकी सेप्टमबर को मनाया जाता है ना सिख्छक देवस इनकी जनम देन पर फिर आपकी डॉक्टर राजन पिसाद देश की पिधाम पिधान राष्टपती सौरी इनका जनम होता है 3 दिसंबर 1884 को और इनका निर्दन होता है 18 फरवरी 1963 को इन्हें देश रतन सुतंद भारत की पहले राष्टपती की नाम से भी जानते हैं आपको थे गोपाल किष्ण गोखली इनका जनम होता है 9 माई 1866 को और निर्दन होता है 19 फरवरी 1915 को इन्हें आप लोग देशनायक गांधी की राजमितिक गुरू भी थे और सर्वेंट आप इंडिया सुसाइटी की संस्ता भक्ती गोपाल किष्ण गोखली यतिन्द मोहन सेन गुपता इनका जनम होता है 22 फरवरी 1885 को और इनका निर्दन हो जाता है 23 जुलाई 1963 को देश परिया जैपेकास नारायन 11 एक्टूबर 1902 को इनका जनम होता है 8 एक्टूबर 1989 को इनका निर्दन हो जाता है लोग नायट समाजबादी इनके इनने जाना जाता है कस्तूरबा गांदी इनका जनम होता है 11 एपरेल 1869 को और इनकी मित्ती हो जाती है 12 फरवरी परवरी 1944 को सामाजी कार करता और गांदी जी की पत्नी यानि कि गांदी जी से पहले इनका निर्दन हो चुका था कुमर सींग 1777 में इनका जनम होता है 1858 तक इनका निर्दन हो जाता है 1857 का विद्रोग की निता थी बिहार की जगदी स्पुर्म से आंदूरन की शुरुवात की थी इनों ने आहीं बात करते हैं खुदी राम बोस अब इनके बारे में आप लुप देखिए कितनी चोटी सी उमर में इन्हें फासी दे दी गई यहां आपको पता ही नी चल रहा है कि क्या कर रहे हैं जिन्दिगी में यहां इतनी सी उमर में सब कुछ आ जाता था समझ में खुदी राम बोस इनका जनम होता है 3 देसंबर 1889 में और मित्ती हो जाती है 11 अगस्त 1908 को कब 11 अगस्त 1908 को पहले सदी सहीद थे हमारे भारत के खुदी राम बोस मुझापुरपुर की जज किंस फोर्ड की पत्नी की हत्या की जरूम में इन्हें फासी दी गई थी इसे किंस फोर्ड की हत्या का सड़यन्त भी कहते हैं आप लोग लाला लाजपत्रा है इनका जनम होता है 28 जनमरी 1865 वे इनका नेदन होता है 17 नवंबर 1928 पंजाब केशरी क नाम से भी आप लोग इन्हें जानते हैं लाल बहादूर सास्त्री दो अक्टूबर 1904 को इनका जनम होता है 11 जनबरी 1966 को इनका नेदन हो जाता है जय जयवान जय किसान का नारा इनों ने दिया था और भारत के पिधान मंत्री थे और तासकंद में इनका देयान थो गया था ठीक है ख्रयापका ले जोसेफिंग और हेवल डार स्टेले हेवल डार स्टेले यंका नेदन हुआ तेन अपरेल 1945 को आई एने की रानी जासी भाई जासी रेजिडेंट की दो बहार बहादूर महिलाए थी है ठीक है मिस इला सेंड और मीरा देवी इनका नेदन होता है 27 जनवरी 1932 को इन्हें काला पानी की सजादी गई थी वो मजेश्टेस सलेव की गोली मार कर हत्या की थी इन्होंने मात्मा गांदी मोहन डास करमचंद गांदी इनका जनम होता है 2 अक्टूबर 1889 को और इनका नेधन यानी की गोली मार दी गई थी इन्हें नातुराम गोर्ट से द्वारा 30 जनवरी 1948 को इन्हें राष्टपता भी बोलते हैं आप लोग बापू भी आपको बताना है कि राष्टपती की उपादी इन्हें किन ने दी थी किसने दी थी कमेंट में लिखना है क्योंकि हम लोग पीछे देख चुके हैं ठीक अगर आपन निर्धन होता है 22 परवरी 1958 को अल हिलाल पत्तिका के संपाधक थे राष्टी आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से एक थे मालीनी देवी इनका जनम होता है 20 नवंबर 1870 को और निर्धन होता है 25 मार्च 1955 को तर राष्टवादी नेत्री थे तरहें आपके मदन मोहन माल भी इनका जनम होता है 25 दिसंबर 1861 को और निर्धन हो जाता है 12 नवंबर 1946 को यह राष्टपादी थे और बनारा सिंदु विस्विध्याले की संस्तापक थे 1916 मा मनाक युपादी से विभूसित थे प्रहें आपके मदन लाल धींगरा इनका जनम होता है 18 परवरी 1883 में इनका निर्धन होता है 17 अगस्त 1909 में लंदन में करजन वाईली की गोली मार करत्या इन्हों नहीं की थी मदन लाल धींगरा ने थे आपके निर्मल जीवन गोस इनका जनम होता है 1916 में इनका नेधन होता है 1934 में ये आपके राष्ट भक्त थे नागेंदनाथ दत इनका जनम होता है 1885 में और इनका नेधन हो जाता है 1908 में राष्ट भक्त थे नेता जी सुवाश्चंद वोस इनका जनम होता है 23 जनवरी 1897 में और नेधन होता है 18 अगस्त 1945 में आजाद हिंद पहुच का गठन नहीं किया था फॉरवर्ड विलोग की संस्ता पकते दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा इनी के नारे हैं तो इनके बारे में इस पॉइंट आपको याद रखना है प्रगोत कुमार भट्राचार इनका नेधन होता है बारे जनवरी 1923 को मैदिनापूर जिल में इन्हें फासी दी जाती है तरह आपके पंडित मौतिलाल नहिरू इनका जनम होता है साथ साथ मैई 1861 को साथ मैई 1861 को और नेधन हो जाता है छे फरवरी 1931 को छे फरवरी 1931 को सवराज पार्टी के संस्थाफक और सच्चिम नहरू रेपोर्ट से संब्दित हैं नहरू रेपोर्ट इनी से संब्दित थी याद रखना है आपको प्रयापके प्पोल चंद चाकी इनका जनम होता है 18 दिसंबर 1888 को इनका नेधन होता है 1 मई 1908 को खुदीराम बोस के साथ ही थे प्रयापके पंडित जवाल लाल नहरू हमारे देश के पहले पिधार मंतरी थे और सबसे समय इनका सबसे जानदा समयकाला है पिधान मंतरी के रूम में इनका जनम होता है 14 नमंबर 1889 में वहने की मित्ति होती है 27 मई 1964 को इन्हें राष्ट निर्माता भी बोलते है 1940 में अंतरिम सरकार के नेता बनते है और सुतंत भारत के पहले पिधान मंतरी भी थे आपके पंडित जवाल लाल नहरू प्रयापके प्रोसाह मेता इनका जनम होता है 4 अगस्त 1845 को वह इनका नेधन होता है 5 नवंबर 1915 को बॉंबिक क्रोनिकल की संस्था बक थे 1903 में इंडियन एसोसियेशन की 1876 में इनों ने इस्थापना की थी किसने त्रोसाह मेता ने फिर आपके रासव्यारी बॉस इनका जनम होता है 25 मई 1886 को और इनका निर्दन होता है 11 21 जन्वरी 1945 को बेपलवी नायक दिली में लॉर्ड हाइडिंग पर बंफेक आता है इनों ठीक है प्रेयाप के रविन नाट टेगो इनका जनम होता है 7 मई 1861 को इनका निर्दन होता है 7 अगस्त 1931 को इन्हें कभी गुरु के नाम से जानते हैं गुरुदेव के नाम से जानते हैं इनके साह साहत गीतांजली के लिए नोबल पुरुषकार 1913 में सबसे पहली इन्हें मिला था सबसे पहली हमारी भारतिये पुरुषकार भारतिये व्यक्ति जिन्हें नोबल पुरुषकार मिला था रवेनार टेगोर को मिला था यह मूश लेता है किस के लिए मिला था इने तो याद बिस्मिल इनका जन्म होता है अठारे जून 1897 को इनका निर्धन होता है 19 देसंबर 1927 को गोरखपुर जिल में फांसी काकोरी सडेंथ के अभियुक्त थी इसी लिए इनका फांसी दे गई थी गोरखपुर जिल में स्वामी बिवे कानन इनका जन्म होता है 12 जन्वरी 1863 में इनका निर्धन हो जाता है 4 जुलाई 1902 में भारत का पिधर्यन से रोध इन्हें माला जाता है समझ सकते हैं दुनिया इन्हें दीवानी थी इन की 1893 में उन्हें जब सिकागों में भासट किया तो इन्हें दुनिया जानने रगी थी यहाँ इतनी सी छोट उम्हों में देखिए 63 से 1902 तक रहते हैं फिर आपके सुहनलाल पाठक इनका जनम होता है साथ जन्वरी 1883 में की मित्ती हो जाती है बार 10 फरवरी 1916 मांडले जिल में ने फांसी दी जाती है सतेंद नाथ बॉस एक जन्वरी 1894 में का जनम होता है चार परवरी 1974 में का ने धन हो जाता है सुरेंद नाथ बनर जी इनका जनम होता है 10 नवंबर 1848 में उनकी मित्ती हो जाती है 6 अगर्स्त 1925 को बार्तिय राजनीती के जनग माना जाता है नहीं सुरेंदनात बनर जी को बल्लबाई पटिल इनका जनम होता है 31 अक्टूबर 1875 को इनका निर्दन हो जाता है 15 दिसंबर 1950 को इन्हें लोई पुरुष की उपादी से विभूसित किया गया था तो पूँचें कि लोई पुरुष किसे कहते थे बल्लबाई पटिल को उदम सिंग इनका जनम होता है 26 दिसंबर 1809 में इनका निर्दन होता है 31 जुलाई 1940 को भारत की लाल की नाम से नहीं जानते हैं मैडलीन एसलेड मीरा बेन इनका जनम होता है 22 नमबर 1892 में इनका निर्दन होता है 20 जुलाई 1982 में गांदी जी की पिसिद सिस्या थी 1982 में ने पदम विभूसन भी दिया गया था कैथरीन मेरी हैली में इनका जनम होता है 1900 में इनका निर्दन होता है 18 जुलाई 1982 को गांदी जी की पिसिद यूरोपिय वक्ति थी हैं सामाजी कार करता थी कसोनी में आस्रम में रही हैं कुमायू पहडियों विनायक दामुदर सावरकर जिनके उपर आपने देखा हुआ वह महराश्क में अच्छी राजनी थी चल रही थी चुनाओगे टाइम तो विनायक दामुकर दामुदर सावरकर विनायक दामुदर सावरकर इनका जर्म होता है 28 मई 1883 को और नेदन होता है 26 परवरी 1966 को महराश्क के करांती कारी नेता थे हिंदू महासाबा के अधिव्ष थे अभीनो भारत के संस्थापक थे तो यह थे आपके कुछ मत्पून करांती कारी नेताओं के बारे में सामान ज्यान कारी ठीक है अब है आपकी अंग्रेज का अलीम पिर्मुक समाचारवत्त इससे भी आपका कुश्चन्स पूंचते रहता है यह पत्धिका का नाम हो गया यह पिकासन बर्स जिस संज में पिकासित हुई है इसके संस सन्स्थापक और जहां से पिकासित हुई उसस्थान का नाम जिस बहासा में आपकी यह पिकासित हुई उस बहाशा का नाम ठीक है जैसे बंगाल गजट यह की 1700 herb अस्य में पिकासित होती है के इसके जो संस्थाबक थे,सका नाम था, जे अगुर्स्टस हिक्की कहां से बवी थी? कलकतप से, किस भासा में थी? अंग्रेजी में भंगाल गजट ये भी बंगाल गजट है, ये आपकी 1816 में शुरूं होती है इसके जो संस्थाबक थे उनका नाम था गंगाधर बटाचारी ये भी आपकी कलकत्ता से ही पिकासित होती है अंग्रेजी भासा में रहती है समाचार दरपन ये आपकी 1888 में पिकासित होती है इसके जो संस्थाबक थे उनका नाम था मार्समें यह आपकी कलकत्ता से पिकासित हुई थी और बंगाली भासा में थी दिख दर्सन यह आपकी 1818 में पिकासित होती है मार्स मैन इसके संस्थापक रहती है यह कलकत्ता से होती है और बंगाली भासा में रहती है संबाद को मूर्दी ये आपकी 1821 में पिकासित होती है इसके संस्थापक रहते हैं राजाराम मुहराय और कलकत्ता से पिकासित होती है बंगाली भासा में रहती है तो ये आपकी मिरातुल अकवार ये आपकी 1822 में पिकासित होती है इसके जो संस्था वक्त थे उनका नाम था राजाराम मुहराय यह आपकी कलगत्ता से विकासित होती है फार्सी भासा में फिर उसके बाद है आपका बॉंबे समाचार कौन सा बॉंबे समाचार यह आपका 1822 में विकासित होता है इसके जो संस्था वक्त थे उनका नाम था फर्दून जी मर्जबान यह बंबई से पिकासित हुई थी गुजरादी बहसा में थी उदंड मार्तंड यह आपकी 1826 में पिकासित हुई थी इसके संस्थाबक थे जोगल की सूर एक कानपुर से आपकी पिकासित हुई थी और हिंदी में थी हिंदी भासा में फ्रेव बंगदत ये आपकी 1830 में प्रेकासित होती है। इसके जो संस्थाबक थे हैं उनका नाम था द्वारकानाथ टेगोर और पिसन टेगोर ये आपकी गलकत्ता से प्रेकासित हुई और बंगाली भासा में थी। पर आपके जामे जमसेथ यह आपकी 1832 में पिकासित होती है इसके संस्थापक थे पी एम मौती बाला बंबई से पिकासित हुई फार्ची भासा में थी राप्त गोपतार ये आपकी 1851 में पिकासित होती है वो इसके संस्थापक थे आपकी दादा भाई नौरो जी ये बंबई से पिकासित हुई गुजराती बाजा में थी सक्त्र पेकास यांकी 1852 में पेकास चेत होती है करसोन दास मुली इसके पिर्मुक यानी की जो संस्थापक रहते हैं यांकी एहमदावास से शुरूवात होती है इसकी वो गुझराती भासा में रहती है हिंदू पिट्ट्य वट याकी 1860 रेकनमे सुरूं होती है इसके संस्थाबक थे गृस्चंद घोस्थ और हर्ष्चंद मुकरजी याकी कलकत्ता से पिकासित हुई थी अंग्रेजी भावशा में थी सौम पिकास याकी 1869 में पिकासित होती है इसके संस्थापक का नहां था इस और चंद विद्या सागर। कलकत्ता में ये सिप्कासित होती है बंगाली भासा में। इन्डियन मेरर या की 18-18 में पिकासित होती है देविंधनाट टेगौर्ड और मंहमुवन गोष।İषके संस्थापकरेते हैं यह आपकी कलकत्ता से पिकास इतती है, अंग्रेजी भासा में थी, टाइमस ओप इंडिया, यह आपका 1861 में चालू होता है, अंग्रेजी प्रेष्थ, रोवर्ट नाइट इसके संस्थाबक थी, बंबै से यह पिकास इत हुआ था, अंग्रेजी भासा में था, कि पेकाष या कि 1862 में फूरू होता है इसके जो संस्ता वकत है उनका नाम था जॉस्टेश रनाड़ी बंब़ाई से शुरू हुता है मराठी भासा में रहता है नेटिव ओक निय आपका अठारे सरूशत सुरू होता है वी और मांडली इसके संस्था पक थे बंबई से पिकासित हुआ था और अंगरेजी भासा में था किसमें अंगरेजी भासा में फिरे आपका पाईनियर ये आपका 1865 में शुरू होता है अंगरेजी प्रेस, रोबर्ट नाइट इसके संस्थावग रहते हैं यह इलावाज से सुरू होता है अंगरेजी भासा में रहता है ग्यान पिदाइनी, यह आपका 1866 में सुरू होता है इसके जो संस्थावग थे उनका नाम था नवीन चंड राय यह आपका लाहर से सुरू होता है और हिंदी और बंगला बंगाली दोनों भासा में रहता है कभी वचन सुधा यह आपका 1866 में सुरू होता है इसके संस्था बक्ते भार्देंदू हरिश्चन ये वराणड़सी से सुरूँ हुआ था उत्तरविदिश से और हिंदी भासा में था प्रयापकी अमेर्थ बाजायर पत्तिका 1868 में तुरूँ हुई इसके जो संस्था बक्ते उनका नाम था मौतिलाल गोस और सिसर गोस ये कलकत्ता से सुरूँ हुई थी और बंगाली और अंग्रेजी दोनों भावशाओं में थी मद्रास में ranked 1868 में सुरू हुथे अंग्रेजी प्रेष रोवाट नाइट तूराम ये मद्रास से सुरूँ हुत भासा में रहती है किसमें अंग्रेजी भासा में फिर आपकी बंग दर्शन ये आपकी 1873 में शुरू होती है इसके संत्था पक्ते बकेंचंद चटरजी कलकत्ता से शुरू होती है और बंगाली भासा में रहती है फिर आपकी टिव्यून ये आपकी 1877 में शुरू होती है इसके जो संत्था बक्ते उनका नाम सर्दयाल सीम मचीठिया लाहोर से शुरू हुई थी अंग्रेजी भासा में थी हिंदी पिदी को ये आपकी 1877 में शुरू हुई थी बालकेष्ण भाट्टिस के संस्ता बक्ते और वराणड़सी से हुई थी हिंदी वासा में थी ठीक है फिर है आपकी इस्टेट्समेन ये आपकी 1878 में शुरू हुई थी इसके संस्ता बक्ते रॉबर्ट नाइट कहां से हुई थी कलकत्ता से अंग्रेजी भासा में थी हिंदू अंग्रेजी भासा में था बंगाली ये आपकी 1889 में शुरू हुए एस्टेट्समें शुरू हुआ नाइट कहां से निकलती है बंगला भासा में रहते हैं मराठा यापका 1881 में निकलता है बाल गंगाधर तिलक इसके संस्थापक रहते हैं बंबई से लिंकलता है और अंग्रेजी भासा में रहता है केशरी यह भी आपका 1881 में ही निकलता है इसके संस्थापक भी आपके बाल गंगाधर तिलक ही रहते हैं बंबई से निकलता है मराथी भासा में रहता है इंडिया यापका 1890 में निकलता है दादा भाई नौरोजी इसके संस्थापक रहते हैं बंबई से निकलता है अंग्रेजी भासा में रहता है इंदोस्तान स्टेंडर्ड रिवीव यापका 1890 में निकलता है इसके संस्थापक रह सन 1900 में इसके संस्थापक रहते हैं जी ए नटेशन यह आपका मंद्रा से निकलता है और अंग्रीजी भाषा में रहता है इंडियन ओपनियन यह 1903 में निकलता है महतमा गांदी के द्वारा यहाई कि महतमाग आप दिसके संस्थापक रहते हैं और और दच्छड अपीका में निकला था अंग्रेजी भासा में था यह फिर आपका इंडियन सोचियो लोजिस्ट लोजिस्ट यह आपका 1905 में निकलता है स्याम किष्ण बर्मा इसके संस्थापक्ति लंदन से निकला था और अंग्रेजी भासा में था किसमें अंग्रेजी भास में फ्रेयापका इवांतर यह आपका 1906 में निकला इसके संस्थापकते भूपेंदुदत और अवरेंद घोष यह आपका कलकत्ता से निकला था बंगाली भासा में था Мॉडन रिवियू 1907 में निकला इसके संस्थापकते रामाननन्द चटरजी और कलकात्त से निकला था अंगरेजी भास में बंदी मात्रम 1909 में इसके संस्थापकते हर दयाल और स्याम जी किष्न द्λαमा, ये आपका पैरिष से निकला था और अंगरेजी भास में परताब 1910 में निकला इसके संस्थापक्ति गडिश्चंकर विध्यार्थी यह आपका कानपुर से निकला था और हिंदी भासा में था किसमें हिंदी आल हिलाल 1912 में निकला था इसके संस्थापक्ति अभूल कलाम आजात कलकत्ता से निकला था उर्दू भासा में था बंबे क्रोनिकल उन्निस त्रेरह में निकला, फ्रोसहाय में था इसके संस्थाबक थी बंबई से निकला था अंग्रेजी भासा में था गदर इसके संस्थाबक थी लालाहरदेयाल और उनिस स्थेरह में निकला थै Leonard सेन फ्रांसिस्को से निकला था और अंग्रेजी भासा में था है कॉमन वील 1914 में निकलता है इसकी संस्थाबग रहती है एनिवेसेंट बंबई से निकलता है और अंग्रेजी भासा में रहता है निव इंडिया यह भी 1914 में निकलता है इसकी संस्थाबक्दी भी आपकी एनीवेसंट ही रहती है बंबई से निकलता है और अंग्रेजी भासा में रहती है सर्वेंट आप इंडिया 1918 में निकलता है, स्री निवास सास्तरी इसके संस्ता पग रहते हैं, मद्रास से और अंग्रेजी भासा में रहता है इंडिपेंडेंट उननीस उननीस में निकलता है मौतिलाल नहरू इसके संस्था पग रहते हैं इलावास से निकलता है और अंग्रेजी भासा में रहते हैं नव जीवन, 1919 में निकलता है, महत्मा गांदी इसके संस्थापग रहते हैं, एहमदा बास से निकलता है, और गुजराती बासा में रहता है, यांग इंडिया, 1919 में निकलता है, इसके संस्थापग महत्मा गांदी रहते हैं, यह आपका एहमदा बास से निकलता है, यह भी पड़िक कर यह आपका बंबई से निकलता है अंग्रेजी वासा में रहता है हरीजन 1933 में निकलता है महत्मगांदी के संस्था पग रहते हैं पूरे से निकलता है यंदी में रहता है इस तरह की कुश्चन्स आपके करी बार पूँच ले गए तो यह थे कुछ समाचर पत्त प अधिवेशन बस संबंदीत इस्थल इनसे तो इनसे संबंदीत हम प्रमुक तत्त भी देखेंगे और इनसे भी आपके कुश्चन सर्वार पूश्चते रहते हैं ठीक बहुत ही मत्मूर इस चेप्टर है ठीक तो इसमें यह संख्या होगी क्रम हो गया इनका यह बर्स हो गय हुआ इस्थान हो गया अधिवेशन कॉंग्रेश का हुआ 1885 में कहां बंबई में इसके जो अधिवेशन थे उनका नाम था बिवमेश चंद बनर जी इसमें बहत्तर पितिनी दियों ने भाग लिया था तो आपको याद रखना है अगर आपसे पूचे कि कॉंग्रेश का पहला अधिवेशन कहां हुआ था तो आपको तुरंत बता देना है मुंबई कब हुआ था 1885 में और इसके अधिक्ष कौन थी बिवमेश चंद बनर जी इसमें आपके बहत्तर पितिनी दियों ने भाग लिया था दूसरा फिर आपका अधिवेशन होता है 1886 में कलकत्ता में इसके जो अध्यक्ष रहते हैं उनका नाम था दादा भाई नौरो जी इसमें 450 पितिनी दियों ने भाग लिया था ठीक पहला आपका बंबई दूसरा मुअ कका कलकत्ता थीर तीसरा 1887 में होता है यह आपका मद्रास में होता है वे सके अध्यक्ष थे बदृददीन तेयप जी एकिस एक तí्था मुसलिम अध्यक्ष थे यह थे बाइध्यक्ष कुंगरिया हूए यह आपका कई बार कुश्चिंस बन चुका है कंग्रेस अधि तो यह तीसरा अधिवेशन था 1887 का यह मद्रास में हुआ था इसमें आपकी बद्रुद्दिन तेब जी अध्यक्ष थे पित्म मुस्लिम अध्यक्ष चौत्रा अधिवेशन होता है 1888 में इलावाद में इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज यूले पित्म अंग्रेज अध्यक्ष थे और 1300 पिति निदियों ने इसमें भाग लिया था तो एक बात हमेसा याद रखना है आपको कई बार पूछ लेता है वह कौन सा अधिवेशन था जिसमें पहले मुस्लिम अध्यक्ष ने अध्यक्ष ता की थी तो यह तीसरा था और कहां हुआ थे मद्रास में फिर पूछ आठवा होता है आपका 1889 में बंबई में सर बिलियम बिडर्मन इसके अध्यक्ष बनते हैं चटा होता है उन्नी सुन अथारे सुन अब्वे में कलकत्ता में होता है इसके अध्यक्ष बनते हैं फिरोसा है मेता साथबा होता है 1891 में यह नागपूर में होता है इसके अध्य बनते हैं पीचाली में अध्यक्ष पनते हैं अध्यक्ष मनते हैं पहले में भी एद्यक्ष था और यह अध्यक्ष्षा भी आपके इसने बनते हैं गए नावा किनेया सम्मिलन अध्यक्षन uh होता है 1893 में लाहोर में होता है इसके अध्यक्ष था भी दादा नोरोजी दादा भाई नोरोजी ने की दसबा होता है आपका 1894 में मदब्रास में इसके अध्यक्ष थे अलपरेड वेव एक कॉंग्रेस समिधान का कॉंग्रेस समिधान का निर्माड किया गया इसमे ठीक है दसबे समिधान में दसबे अधीवेशन में घ्यारहःवा होता है 1895 में पूणा में सुरैंधनात बनरजीज के अध्यप्ष थी वाहरवा बारहवा होता है 1896 में कलकत्ता में और में सयानीज के अध्यप्ष होते हैं पहली बार बंदे मात्रम गाया गया था इसमें तो आपसे question क्या बनता है कि वह कौन सा अधीबेशन था जिसमें पहली बार बंदे मात्रम गाया गया था तो यह 12 बार था और कब हुआ था 1896 में कहां हुआ था कलकत्ता में इसके अध्यक्त कौन थी MA सयानी इससे किसी भी तरह को कुश्चन्स बन सकता है वस आपको सभी पॉइंट याद रफना है तो आप कुश्चन्स सौल करने की स्तिति में होंगे तेरे बाद अधीवेशन होता है अपका 1897 में अमराबती में होता है संकरन नायर इसके अध्यक्ष बनते हैं 14 बाद होता है 1898 में मद्राज में होता है आनन्द मुहन बॉस इसके अध्यक्ष बनते हैं 15 बाद होता है 1899 में यह आपका लखनव में होता है रमेश चंद दत इसके अध्यक्ष बनते हैं 16 बाद 19 सो में लाहूर में होता है नारायन गडिश चंदार का इसके अध्यक्ष रहती हैं याद रखिए मैं भी समझ सकता हूं कि इतने आप लोग नहीं रख सकते हैं किसी भ आपको उनी को याद रखना है जिनके बारे में विसे स्तत्त हैं यानि कि जो महत्तपूर्ण है हमारे लिए उनी को आपको याद रखना है पहला हो गया प्र तीसरा हो गया चौत्रा होगा ठीक इस तरह से आपको याद रखना है जो हमारे लिए महत्तपूर्ण दिखते हैं इसके जो अद्यख्ष थी उनका नाम तदीन सा इदूलची वबाद में होता है इसके अद्यख्ष थी सुरेन्दनात बनरजी 19 बा होता है 1903 में ये मद्रास में होता है इसके अध्यक्ष होते हैं लाल मोहन गोस 20 बा होता है 1904 में ये बंबई में होता है सर हैनरी कौटन इसके अध्यक्ष रहते है 21 बा होता है 1905 में ये बनारस में होता है गोपाल किष्ण गोकले इसके अध्यक्ष रहते है पहली बार सौराज सब्द का प्रयोग किया गया इसके तहर तो इसे आपको याद रखना है अच्छे से याद तो रख सकते हैं आप सभी लेकिन बस थोड़ा फॉकस उन्हों पर जानदा रहना है जिल से हमारा कुश्चन सब्सक्राइब तो यह 22 बार अधिवेशन था कॉंग सब्सक्राइब, इसके अधिक्ष थे ङॉद्राइब विधार्या immai Bakुणा के प्रयास वर्णीच सब्सक्राइब तो इसे अधिवेश्चन थे ने campus पॉद्र Kerry के नृट भौरांट में लाहोर में हुता है पंडित मदन मोहन मालवी इसके अध्यक्ष थे 26 वा हुता है 1910 में इलावाद में हुता है इसके अध्यक्ष थे बिलियम बेडर्मन फिर आपका 27 वा 1911 में हुता है कलकत्ता में हुता है इसके अध्यक्ष थे पंडित विशन नारायन धर अब याद रहे गया था आपको याद रखना है 28 वा 1912 में बांकिपूर पठना में हुआ था इसके अध्यक्ष थी आरेन माधुलकर 39 वा होता है 1913 में कराची में होता है सियद मुहम्मद बहादुर इसके अध्यक्ष बनते हैं 30 वा होता है 1914 में इमत्रास में होता है भूपेंदनाद 1915 में बंबई में होता है सरसतेंद पिसन सिन्या इसके अध्यक्ष बनते हैं लौर्ड विलेंगिटन ने भाग लिया था इसमें 32 वा होता है 1916 में यह आपका लखनौ में होता है अमिका चरण मव्यूमदार ने इसमें अध्यक्ष बने थे मुसलिम लीक से समझोता इसी याद रखना है 33 वाग 1970 में होता है यह आपका कलकत्ता में होता है इसमें एनिवेसेंट अध्यक्ष बनती है और पित्थम महिला अध्यक्ष थी यह याद रखिए पित्थम महिला अध्यक्ष कौन थी है कॉंग्रिस की एनिवेसेंट किस अध्यवेसेंट में उन्हें अध् कॉंग्रेस का दूसरी वार विवाजन इसी में होता है बिसेश अदिवेशन का मतलब यह रहता है कि आप ने एक डेट कर ली कि इस पर आपकी मीटिंग होगी किसी से लेकिन आपको जरूरत पढ़ जाती है उससे पहले कि बहुत जल्दी में कोई मीटिंग करनी है तो आप उस मार्ण 19 richest में होता है इसके अभ्धक्ष होते है मौतिलाल नहिरू कि 36 वा 1920 में होता है नागपुर में होता है इसके अभ्धक्ष रहते हैं इसिव भिजय राकवाचारी कॉंगरेस समीधान में परिवत्तन होता है में 36 दिए में जो नांगपुर में अधिवेशन होता है 220 में फिर 1902 में ही आपका कल्गत्ता में विसेंश अधिवेशन बुलाए जाता है और इसकी अद्यक्षता करते हैं हमारे लाला लाजपत्र है 37 वा होता है 1921 में एहमदाबाद में होता है इसके अद्धिक्च रहते हैं हकीम अजमंत खान एक कारकारी अद्धिक्च थी पिर 38 वा रहता है 1922 में होता है एक गया बिहार में होता है वो इसके अद्धिक्च रहते हैं सी आर दास 49 वा होता है 1923 में काकी नाडा में होता है मौलाना मौमद अली इसके अद्धिक्च रहते हैं 1923 में दिली विशित होता है अबुल कलाम आजाद इसके अद्धिक्च रहते हैं सबसे युवा अद्धिक्च रहते हैं 40 वा 1924 में ये होता है बेले गाओं में होता है महतमा गंदी इसके अध्यक्ष रहते हैं कौन रहते हैं महतमा गंदी 41 वा 1925 में होता है कानपूर में होता है सरोजिनी डाइडू इसकी अध्यक्ष रहती है पितम भारती महिला अध्यक्ष थी कौन याद रखिए क्या रखना है जो दिल्ली में होता है इसे भी आपको रखने जो बिसिस अधिवेशन था 1923 का इसमें अबुलकलाम आजाद अध्यक्ष ता करते हैं और सबसे युगा अध्यक्ष थी जिस तरह सबसे युगा पिधारबंतरी कौन वने थे लो आपके राजीब गांदी इसी तरह यह सबसे युगा अध्यक्ष थी और जो 40 बार अधिवेशन होता है 1924 में बैल गाउं में इसमें महत्मा गांदी इन्हे में की थी बैल गाउं में तो ए कुष्चन कई बार एक वाण नहीं कई बार और अलग अलग परी तरह की परीष्च्व में पूझ लिया गया कि वह कौन सा अधिवेशन था जिसमें गांदीजी ने एक बार अध्यक्ष था कि थी तो एक 40 बार था 1924 वाला और बैल गाओं में हुआ था है थर पूचता है आप से कि पिथम भारतिये महला अध्यक्ष कौन थी पिथम महला अध्यक्ष तो एनिवेसंट थी लेकिन पिथम भारतिये महला अध्यक्ष थी कॉंग्रिस की सरोजनी नाइडू इन्होंने किस अधिवेशन की अध नानिवार कर दिये जाते ह जो भी सदस रहेत हैं उनके लिए खादी वस्थ अनिवार कर दिये जाते हैं टेयंetos लिए 1927 के लिए मद्यास में होता है एमे अंसारी इसकी अध्यक्षता करते हैं पूर्ण स्वाधिन्ता की मांग इसमें रखी जाती है 44 बा होता है आपका 1928 में कलकत्ता में होता है इसकी अध्यक्षता मोदिलाल नहरू करते है 45 बा होता है 1949 में लाहुर में होता है इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहलाल नहरू करती है पूर्ण सुराज की मांग रखी जाती है इसमें ठीक है फिर आपका 46 बाव होता है 1930 में 1931 में कराची में होता है इसके अध्यक्षते बल्लबाई पटेल इसमें आपके मौलिक अधिकारों की मांग लखी जाती है अब आपसे पूँच ले कि पूर्ण सुराज की मांग किस अधिवेशन में रखी गई थी वो उसकी अध्यक्षता किस ने की थी तो एच्चावालीस बाथ था सुरी एपेंटालीस बाद अधिवेशन था 1929 बाला लाहॉर में होई थी जवालाल लहरू इसकी अध्यक्षता कर रही थी अगर आपसे पूँचे कि मौलिक अधिकारी कि मांग किस अधिवेशन में रखी गई थी तो एच्चालीस बाथ था 1931 में हुआ था कराची में बल्ला भाई पटेल इसके अध्यक्षते सैंतालीस बाथ यह 1932 में हुआ दिल्ली में हुआ अमरच रर छोड दास सेट इसके अध्यक्षते 48 बाथ 1933 में कलकत्ता में हुआ स्रीमती नलीनी सेन गुपता इसकी अध्यक्षते ठीक है फिर आपका उननचा सबा यह होता है 1934 में बंबई में होता है डॉक्टा राजन पे साथ इसके अध्यक्ष रहते हैं कॉंग्रेस समाजबादी दल की स्थापना इसी समय होती है पचासवा होता है आपका 1934 लखनव में होता है पंडी जवाहला नहरू ही इसकी अध्यक्षता करते है इंक्यावनवा इंक्यावनवा 1937 में होता है फैचपुर बंगाल में होता है इसकी अध्यक्षता भी पंडी जवाहला नहरू ही करते है गाउ में आईजित पित्थम अधिवेशन था है याद रखना फैचपुर में हुआ था इस तरह के वुश्चिन्स भी पूच लेता है कि गाउ में आईजित पित्थम अधिवेशन कहां हुआ था फैचपुर बंगाल में इसके अध्यक्षता थी जवालाल नहरू इंक्यावनवा था ही 1937 का 52 वाह होता है 1938 में हरीपुरा गुजरात में इसके अध्यक्षत बनते हैं स्वास्चंद वास जवालाल नहरू की अध्यक्षता में राष्टी योजना सम्ती का गठन होता है 232 होता है 1949 में तिपुरी मद्विदेश में इसमें भी स्वास्चंद वास ही अध्यक्ष बने रहते हैं लेकिन कुछ समय पास पश्चाज स्वास्चंद वास ने इस्थीपा दे दिया और राजिन पे साथ अध्यक्ष बनते हैं क्योंकि गांदी जी के विरोद के कारण स्वास्चंद वास ने अपना इस्थीपा दे दिया था ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तरह आपका चंगनभाो 1940 में रामगर में मौलाना अवलकलाम और अ ज९üst अध्यक्ष दाण की पचपनभाद जीवी कपलानीने इसकी अध्यक्ष दागी थी आजादी के समय क्यों एय आजादी के समय के अध्यक्ष थी क्योंकि 1947 में कोई गर race दिली में राजिन्द भिसाथ, दिली में हुए गर ग्राफ पनबा उननीbles आड़सुन की अद्हेपूर है जैपूर में whiskey सितारमय इसके अद्धिप्च रहते हैं इस अदिवेशन का अरम बंदेमात्रम से सुरूं हुआ था तो यह थे आपकी महत्पूर्ण अधिवेशन और उनसे सम्मंदित कुछ महत्पूर्ण तत्थ और आपको याद रखना है अब है आपकी भारत के फिर्मों कितियासिक और दर्स्निय स्थान हम लोग इनके बारे में अधिकतर देख चुके हैं पीछे ठीक है लेकिन एक रिवेजन के पाइंटी भी उससे आप लोग इन्हें पढ़ सकते हैं यह दर्स्निय स्थान हो गए इस्थान एवं राज हो गए निर्माड करता हो गया और निर्माड का बर्स हो गया कनहेरी की गुफाएं यह आपकी मुंबई महराष्ट में हैं बौद्धों द्वारा बनवाई गये थी पहली सदी इस्था पूरुप से नौभी सदी के बीच बनवाई गये अजन्ता की गुफाएं और अंगा बनवाई गयी थी और कब बनवाई गयी थी और कहां बनवाई गये तो इन में आपसे जहना भूंछेगा-जन्त की गुफाएं कहां चणें कहां हैं तो आपके ज्याद रखना है औरंगावाद महराष्ट में यह едि बहुं बहुत दुन द्वारा बनवाई गया थे 450 से 650 इस भी के मन्दिर कांची पुरम के मन्दिर तमेलाडू चन्ड़ी में है पल्लव राजाओं ने बनवाई थी से छटी एबं साथ भी सदी में एली फेंटा की गुफाएं मुंबई महराष्ट में है या की साथ भी सदी में बने है 64 योगनी मंदिर खजराओ मद्विदिस में है चन्देर राजाओं ने बनवाए था 10 भी सदी में लच्मन मंदिर ये भी आपका चतरपूर में है चन्देर राजाओं ने इसे भी बनवाए 950 से 1050 इस भी की भी खजराओ मंदिल ये भी आपके शत्रपुर्जिले में है चंदे राजाओं ने बनवाय दस्थोपचीस से दस्थोपचास इस्थी के बीच, कंदरिया महादेव मंदिल ये भी आपका खजराओ मंदिप्रेश में चंदे राजाओं ने बनवाय था दस्थोपचीस से मन्हें MP के चातरपूर जिले में और महत्पूर्ट है लोह से भी आपके क्षचन्स बनती रहते हैं और अगर MP के हैं आप लोग और MP का कोई एक्जाम आता है तो यह रैट ले क्योंकि MB में इसे अधिक क्षचन्स पोछे जाती हैं कि ठीक है फिर आपका दिलबाड़ा का जैन मंदिर यह आपको आगू राजिस्थान में इसके निमाड करता थी विमल्जाय दस्सो इकीस इस भी में मदन महल आपका जबलपुन मद्धिविदिस में राज्या मदन साय ने इसका निर्माड करवाय था 1116 में चिन्ना मंदिर बैलूर में हैं विष्णू बर्दन इसका निर्माड करवाय था 1116 कुतव मीनार न्यू दिल्ली में कुतव बुद्दीन इवकनिस की न्यू रखी थी 1199 में धाइडिन का जोप्रा यह आपका अज्मेराजिस्थान में हैं कुत्व बुद्धीन एवक ने इसकी निवी रखी थी 1199 में आना सागा यह आपका अजमे राज स्थान में है आयोड़न राज ने इसका निर्माण करवाए था 1135 से 50 के बीच ठीक जगनात मंदिर यह आपका पूरी उड़ी सामें है अनन्त बरवन ने इसका निर्माण करवाए था 12 सधी में सतापदी में कॉड़ायक मंदिर यह आपका पूरी कॉड़ायक का सूर मंदिर आपने सुनाओगा यह पूरी उड़ी सामें है इसके निर्माड करता थी नर्सिंग देव पितम 13-वी सतावती में हौज खास इदिल्ली में है अलावदिन खिलजीन इसका निर्माड करवाए था 1305 में तोगलखाबाद इदिल्ली में है ग्यासुदिन तोगलख ने इसका निर्माड करवाए था 1921 ने 1321 से 1325 था खेड़की मंद मस्चिद एदिल्ली में जूना साय ने इसका निर्माण करवाया था धार का फिला यह आपका धार मद्धिदेश में है मुहम्मद बिन तोगलग ने इसका निर्माण करवाया था 1385 में 1344 में सोई एक बात आप लोग ध्यान दे सकते हैं कि देखिए कपस बनवाए गए थे अभी भी अच्छी इस्तिती में और आजकल आप देखते हैं कोई अगर कोई भी बन वाति हैं अगर सड़क भी वन वाते हैं तो पांच मेने में ़ोससे बन पाई साल चल जाईए इससे पहले ही उखड़ पिकती है और पुल बन्माते हैं कि तो बहुत से बादबन दो-चार साल चले गईगा उसकी वात खतम हो जाएं को पुल भी तो पहले और खतम हो जाता हूँ तो पहले कारियर भी अच्छ रहे होंगे और इमानदार राजा भी थे और इमानदार का रहने का मतलब क्या कि खुद के लिए बनवाते हैं कि लोग याद रखें उनके लिए अब तो फंड में से आदा उनी को चाहिए होता है किने ठेकेदारों को किसोर सागर कोटा राजिस्थान में लाचकुमार धीर दे ने इसका निर्माण करवाए 1346 में फिरोसाय कोटला दिल्ली में है इसके जो निर्माण करता थे फिरोसाय तुख लगते 1346 में बूंदी का महिल या आपका बूंदी राजिस्थान में है राजा नर्सिंग ने इसका निर्माण करवाए 1346 में पिछोला जील ये उदैपूर राजिस्थान में एक बंजारा की द्वारा बनाई गी थी 1362 से 1421 के बीच हिल्ती मीनारे एहमदाबाद गुजरात में है इनका निर्माण हुआ 1450 में काकरिया जील एहमदाबाद गुजरात में है इसके निर्माण करता थे सुल्तान कुतव बुद्दीन 1459 में इसका निर्माण करवाए गए बिजयस्तम चित्तोडगर राजिस्तान माराना कुम्बा ने इसका निर्माण करवाए था 1458 से 1461 मान मंदीर यह आपका गौलियर में है राजामान सिंग तौमर ने इसका निर्माण करवाए था 1466 से 1516 तक मिगनैनी का महिल गौलियर मद्धितिस में है राजामान सिंग 1466 से 1516 की बीच कोचीन का किला किरल महिया पुर्थगालियों द्वारा बनाए गये था 1503 में गोलकुंडा का किला हैदराबाद में है कुली कुतुप साहे 1458 से 1687 की बीच रामभाग आगरा उतरपदिस में बाबर ने बनवाय था 1526 में छत्माहिल बूंदीपोर्ट राजिस्थान में राजाशेट साल ने बनवाय था 1531 में कि यह बात आप लोग समझ रहे होंगे कि यह बनवा रहे थे जो भी इन पर आपने ऐसी कलाकारी देखी होगी कि उस समय हमें नहीं लगता है कि संभव पाई होगी या तो हम लोग सुचके हैं कि या तो किसी दानाव ने रखा हूँ कोई पत्थर उपर तक ले जाना बहुत मुश्किल रहता हूँ आद तो आपके पास ऐसी टेक्निक आ गई यानि कि वेवस्ता हो गई कि कोई भी पत्थर कुछ भी कहीं कित दो है का मकवरा यह आपका साथां विहार में इसलाम साही ने इसकर बनवाए था 1549 से 1545 के बीच बनवाइगया से साही बश्थर पढणा बिहार में आपकी से साही ने बनवाई थी 1545 में विल्ली में आपका से साही सूरी ने बनवाए था 540 से 1546 Kabut Durah不到 केल या आपका पुर आगरा फोर्ट ये आगरा उत्तर पिदिस में है ये अकवर ने बनवाय था 1566 में जहांगीरी महिल आगरा फोर्ट उत्तर पिदिस में है आगरा अकवर ने बनवाय था 1566 में फतेपुर सिक्री आगरा उत्तर पिदिस में अकवर ने से बनवाय था 1541 में सटी बोर्च मतरा उत में अकबर ने बनवाय था 1575 में यह अकबर की द्वारा बनवाय गया अंतिम किला था याद रखिए जूनागड का किला बीका ने राजिस्थान में बनवाय गया राजा जैसिंग के द्वारा 1587 में गोविंद देव का मंदिर बिंद्याबन उत्तर पिदिश में 1590 में चार मीनाद हैदराबाद पहले से पूर्वे आंद्वितिस में कुली कुद्व साहे ने बनवाय था 1591 में कब 1591 में कि इंदरगड सभाई मादोपूर रासिंग ने बनवाय था राजिस्थान में इंद साल इसके इंद साल ने बनवाय था सवाई मादोपूर राजिस्थान में 1605 में अकबर का मकबरा सिकंद्रा उत्तर पिदिश में इसे जहांगीर ने बनवाय था 1613 में मक्का मश्चित हैदराबाद में पूर्वांद पिदिश में कुली कुद्व साहे ने इसी बनवाय था 1614 में पत्थर की मस्चित पटना विहार में है परवेश साही ने इसे बनवाय था 1621 में इतमाद दौला का मकवरा ये आपका आगरा उत्तर पिदेश में है नूर जहाने इसे बनवाय था 1622 से 1628 के बीच तत्थर मश्चिद ये आपकी जम्हू कस्मीर में है, नूर जहाँ ने इसे बनवाए था, 1623 में, कब 1623 में रादा बल्लम मंदिर, भिंधा बन उत्तरप्यदेश में है, 1626 में इसका निर्मार करवाए गया था निसाद बाग ये आपका जम्मू कस्मीर में है इसके निर्मार करता थे आसब अली 1633 में खास महिल आगरा फोर्ट उत्तर पिदेश में है साय जहाने बनवाए था 1636 में सीज महल आगरा फोर्ट उत्तर विदेश में साह जाहने बनवाय था 1637 में दीबाने खास यह भी आपका आगरा फोर्ट में उत्तर विदेश में साह जाहने इसे भी बनवाय था 1637 में चीनी का रोजा ये आपका आगरा उत्तरप pessittis में इसे भी साय जहानी बनवाई था 1600 में कब? 1649 में ताज महल जैसे आप लोग जाते हैं देखने ताज महल आगरा उत्तरप pessittis में इसे साय जहानी बनवाई था 1630 से 1652 के बीच काणपूर माहिल यह धौल पूर राजिस्थान में है साजहाने बनवाये था असी 1640 में चस्मा साही जम्हुकश्मीर में अली मरदान खामने से बनवाये था 1612 में सालिमार बाग जम्हुकश्मीर यह आपका जहागीर के समय बनता है जामा वस्जित आगरा उत्तर पिदिस साह जहाने बनवाई 1646 में मौती वस्जित आगरा फूट उत्तर पिदिस में ये भी आपका साह जहाने बनवाई था 1646 से 1653 की बीच लाल किला दिल्ली में है ये साह जहाने बनवाई था 1648 में जामा मस्जित दिल्ली में हैं ॐ आपकी साहा जहां ने बनवाई थी 1650 से 1656 की वीच सैंट जोर्ज किला चैंडाल में लाड़ू में हैं Think India Company ने बनवाई था 1613 में मौती मस्जित दिल्ली में हैं ए औरंग जिब ने बनवाई थी 1659 में हुमायू कामा के बड़ा ये दिल्ली लाल किला में हैं हुमायू की वेगम ने बनवाय था 1665 से 1674 के भी फत्य सागर उदैपूर राजिस्थान में महाराणा फत्य सिंग ने बनवाय थी 1678 में सहीलियों की बाड़ी उदैपूर राजिस्थान में महाराणा फत्य सिंग ने इसी बनवाय था 1678 में अनिरुद्य का महिल बूंदी फोर्ट राजिस्थान में राजा अनिरुद्य सिंग ने बनवाय था 1689 में बीवी का मकरा मकवरा औरंगाबाद महराष्ट में औरंग जेम से भनवाय था 1689 में जैसंब्समंद include ध cyclies तान में महराणा जैसिग ने इसे बनवाय था 1691 में राणी की बाड़ी बूंदी राजिस्थान में रणinya नात्वती ने बनवाय था 1700 में जंतर मंतर धिली में आपका राजर सबाय सभाई जय सिंगने से बनवाय था कव 1724 में डीग महल यह आपका डीग राजिस्तान में है राजा बदन सिंगने से बनवाय था 1785 में कव 1785 में सौरी 1725 में यारे कभी इस तरह से अगर मैं गलत बता देता हूं वह आंगे बढ़ जाता हूं तो कमेंट में लिख दिया करिएगा कि इसका है वैसे आप लोग अगर इसकीन देख रहे होंगे तो उस पर तो सही डेट लिखी गई है लेकिन क्या है कि गलत निकल जाता है कभी कभी जंतरमंतर जैपुराजिस्थान में सबाई जैसिंग इसके निर्मार करता थे 1724 से 1727 में 1726 में तो थे आपका नाहरगर नाहरगर पोर्ट यह आपका है जैपुराजिस्थान में इसके निर्मार करता थे सबाई जैसिंग 1734 में भरतपुर का किला भरतपुराजिस्थान में है राजा सूरज महलने से बनवायता है 1732 से 1802 के बीच जगमोहन महल कोटा में इसके निर्माड करता थे राजकुमार बिरिच कुमार 1740 में पादरी की हविली पटना बिहार में है आपका फादर कापूचिन 3759 में बनेवाएगा सफधर का जंग का मकबरा दिल्ली में है सुजाउद्दोला इसके निर्माड करता थे 1753 में से चंगन में रहता था गिलियम फोट कोलकाता पश्चे मंगाल में लौड किलाइब ने बनवाए था 1757 में सुखनेवास यह आपका बूंदी राजिस्थान में है राजा विसेन सींग इसके अर्दिप्षते 1773 में गोल घर यह आपका पठना बिहार में है बैटिस सरकार में बनवाए था 1786 में बिश्णूपद मंदिर गया अभिहार में है रानी अहल यावाईने से बनवाए था 1787 में बड़ा इमाम बाड़ा लगन उत्तर पिदिश में है नबाव आसप उद्दौला ने बनवाए था 1774 में हवा महिल जैपुर राजिस्थान में है महराना पिता अप सींग इसके निर्मार करता थे 1789 में लाल लाल बाग सुना हुआ लाल बाग आपका इस बैंगलोर करनाटक में है है ऐदर अली और टीपू सुल्दान ने से बनवाया 28-27 ऑथी में टीपू क महल यह भी आपका बंगलोर करनाटक में है है अधर अलीश यह अपका अमरस्तर पंजाब में हैं महराच महरां या गर रजी स्ञींग सोले सो दो मैं 66 हर मंदीद यह आपका पटना भीहार मे मुसी रानी की चत्री अलवर राजिस्थान में महराजा बिने सिंग ने शी बनवाय था 1815 में गागरोन का किला यह जालावाड राजिस्थान में जालावाड राजबाडा ने बनवाय था 1818 में चोटा इमाम बाड़ा लखन उत्तर पेडिस में हैं मुहमद अली साय ने बनवाय था 1637 में काली मंदिर यह कोलकाता पश्चिमंगाल में जानी रास मौनी ने बनवाय था 1847 एक बात आप लोगों यहां दिहार रखिए कि आप जिस इस्टेट से यानि की उत्तर पेडिस से हैं हैं या फिर मौमदिर से हैं या राजिस्तान भीहार से था तो अपने आ सभी मारतों को प्राचीन मारतों को याद रखनाएं और प्राचीन तीट को सत Whew बनी रहती हैं Automated है कि आप सभी तो याद रख पाना मुस्किल रहता है सबके लिए आपके लिए ही नहीं है सबके याद रखना है और बाहर के स्टेटों की बोई याद रखना है जो चल्चा में रहती है खास ठीक है क्योंकि आपके यहां का जो एक्जाम होता है तो लोकल पूंचा जाता है उसमें अपकान चर्च यह मुंबई महराष्ट में बेटिस सरकार में बनवाए था 1847 में रंग जी का मंदिर बिंदाबन उत्तरपिदिस में 1859 में बनाई जैन मंदिर अजमीराजिस्थान में सेट मूल चंद सौनी ने बनवाय था 1865 में, साय जी का मंदिल बिंदाबन उत्तर पिदेश में, 1876 में इसका निर्माड हुआ, हाई कोट मुंबई महराष्ट में, बैटिस सरीकार की समय हुआ, 1878 में इसका निर्माड जोत्पुर दुर्ग जोत्पुर राजिस्थान में, रा सांती निक्रितन पश्चम बंगाल में, इसके निर्माड करता थी रविना टेवॉफ, 1905 में इसे बनवाए गया, उमेद भवन महिल जोत्पुर राजिस्थान में, महराजा उमेंद सींग, उमेद सींग ने बनवाया, 1905 में, त्रेंस ओब बैल्स म्यूजियम, यहापका ब परवंती आश्रम, एहमदाबाज गुजिरात में हैं, गांधी जी ने बनवाया था इसे, 1916 में, आनन्द भवन, इलाबाद उफ्तर पितिस में हैं, मौती लालनेहरू ने बनवाया था इसे, आप लोग जाकर इसे देख सकते हैं, बढ़िया जगे, ठीके, गेटवे ऑप बंबई महराष्ट में, बेटे सरकार में बनवाया था, 1926 में, राष्टपदी बवन, दिल्ली, बेटे सरकार में बनवाया था, 1929 में, लच्मी नारायन मंदिर, दिल्ली में हैं, बिला परिबार ने बनवाया था, 1938 में, जिम कारवेट पार्क, नेनीता लुत्तराखंड मे सर मेलकम हेलली ने 1935 में से बनाया लचमण जूला रेशी के सुत्राकंड में 1949 में इसका निर्माड किया गया तारापूर कमचली घर बंबई महराष्ट में तारापूर ने से बनवाया अब हम बात करते हैं कि त्राचीन भारत में संस्कित पाली और प्रक्रित और अन्ह भासाओं में लिखेगा गरंत उनकी लेक्षिकों के बारे में बात करते हैं पहले भी हम लोग ने देख चुके हैं लेकिन इन्हें आप करम में देखेंगे इनसे कुश्चन सापके बंदे रहते हैं अक्सब अश्ठद्याई यह गरंत आपका पाणिनी ने लिखा था पानिनी ने रामायड बालमीकी साहब ने लिखी बाहा भारत आपकी बेदवयास साहब ने लिखी याद रखिए इस तरह कि जो भी गरंत हैं आपको याद रखना भी चाहिए क्योंकि आप जैसे आपको पता होना चाहिए रामायड का लेका कौन था बालमीकी साहब क्योंकि आप इंडिया में रह रहे हैं और कोई भी आपसे कभी भी पूंच सकता है इस तरह के ठीक है सत्त सहिस्तिका सूत्त प्रिग्या पार्मिता सूत्त सास्त और माध्यमिका ये सभी नागारुजुन ने लिखी ये सभी गरंद नागारुजुन के हैं महायान संपरी ग्रह असंग के हैं अभी धमकोस वसु बंदु के हैं वसु बंदु के बुद्ध्य चरित, सारी पुद्ध पिकरंड, सूत्त्रालंकार, स्तुंद्रानंद, महायान, सुर्धोत, पत, अस गोस के हैं मुद्ध्राराक्चस, विसाखदत के हैं, अर्धसास्त, ये आपकी चाड़क की है महाभाद पतंजली का है, सांकी कारिका, ये इसोर कृष्णि की है कुमार सम्भाव, अभिज्यान सकुंतलं, बिक्रों बर्सियम, मेगदूत, रगुबंस, और माल भिकागनी मित्रम, ये सब ही आपकी कालिदास की है ठीक है, किसकी कालिदास की यार मुझे लगता ही कि हम जो भी भारत में रह रहे हैं, ये नहीं हमें भारत का इतियास तो हमें पता होना चाहिए, हम बढ़ रहे हैं, ये स्टुडेंट हैं या फिर कोई भी इनसान है आगा अगर भारत में आप रह रहे हैं तो आपके भारत के बारे में मालू तो होना चाहिए सासन पतिती क्या है भोगोली की स्थिती क्या है भारत की समीधान क्या है इतियास क्या रहा है भारत का इसके बारे में जनरल नॉलेज होना भी चाहिए विदेशियों को देखिए, वो तैयारी नहीं कर रहा है किसी एक जाम की, फिर भी उन्हें अपनी भवोल किस्तिती के बारे में मालू रहता है, और हमें पता ही नहीं रहता है कि बंगलादेश किस तरफ है, पाकिस्तान किस तरफ है, हमारा मद्विदेश किस तरफ है, फिर उस कि उडिशा इस तरह चर्चा में आते हैं जब गिरामीड चेत्रों में तो वो विदेश समझने लगते हैं कि ये विदेश का नाम बता रहे हैं किसी देश का तु सब लोग इतना तो जानना चाहिए सोपन वास्वद्धिता पितिग्या योगन धारंट ये भासने लिखे नागानंद रतनावली प्रिये दैर्शी का ये आपकी हर्ष वर्धन की हैं हर्ष चरित और कादंबरी ये वाणबट्टी की हैं गोणबाहु ये वाकपती की हैं बित्रमांक देव चरित ये आपकी विलहड की हैं कुमार पाल चरित ये आपकी जैसिंग की हैं कुमार पाल चरित ये हैमचंद की हैं याद रखे कुमार पाल चरित ये आपकी जैसिंग की हैं और कुमार पाल चरित हैमचंद ने भी लिखी हमेर काब जैचंद ने लिखी न से सांख सेरीत पदम गुपत है पत्द गुपत परीमल लिए लिए बोच पे बन इंद या आपका बल्लाल लोगई मैं पिद्वी राज रासू है मिमें पिद्वी राज चंद ब大概 गडाई या राज कलहन ने लिखी रसमाला कीर्थी कुमदी ये सौमेशोर ने लिखी थी सुकृत समकीर्थन एर अरी सिंग ने लिखी प्रवंद चिंतामडी ये महरूतुंग ने लिखी काप मेवानसा करपूर मंजरी बाल रामाइड भोवनकोस हरी बलाज प्रवंदकोस ये सभी राजसेखन ने लिखी किसने रास्ते करने इस तरह कि आपकी अधिकतार बार पूँच लेता है बाल रामाईड किसने लिखी आपको भिर्मित करने के लिए हमीर मर्दन हमीर मद मर्दन इस जैसिंग ने लिखी थी इंडिका मैगास्तिनीज ने लिखी माविसा विभासा सास्तेव वसुमत ने लिखी किसने वसो में चरक सहिता यह चरक ने लिखी कमंदक नीदिचार एक राश्थे सिकन लिखी देवीचंड गुट्तम विसाखा दत्त नी किसने विससाखा दत्तने कि ठीक है फिर है आँगे आपका म्रेच्छ कटिकम इसके लेकाख है सूद्रप कीरतार जुनियम इसके लेकाख है भारवी रावडबद इसके लेकाख है भट्टिकभी पंच्तंत इसके लेकाख है विश्नु सर्मा नेतिशार इसके लेकाख है कमंदक कामसूत इसके लेकाख है वातसाय पदार्त धरम संग्रय इसके लेका के प्रस्तपाद काबवया दर्स दसकुमार्चरित इसके आपके लेका के दंडी प्रमान समुच्चे इसके लेका के दिंग नाग वसु बंदू जीवनी इसके लेका के परमार्थ चंद ब्याकरन इसके लेका के चंद गोमिन सो सिद्धान्थ, इसके लेखा है। आर्वट। बेहत सईता पंच सिद्धान्थिका, बेहत जतिका लगुजातिका इसके लेखाए इससभी के वराह मिहिर। हस्तिया आयूबेद इसके लेखा है पालख प्या है। इलावा दिस्तम पिसस्ती इसके लेका के हरी सेन, यसो बर्मन पिसस्ती इसके लेका के वासुल, हरहा पिसस्ती इसके लेका के रवी सांती, कौने रवी सांती वदू वर्मन कुमार और गुप्त मंतसवृ सस्थी सके लेकक निए वद सभठ्टी, तल-गुंडा इसके लेकक हैं कुर्जा, हरी विजय गाता सप्शती इसके लेकक रहे हैं सर्वसेंड, काब्वे सेतू बंदू रावड हो बहो इसके लेकक रहे हैं प्रवसेंड दूतियर गीत गोबिंद इसके लेकक रहे हैं जैदिव सिंग कासी कावेटी इसके लेकक रहे हैं गयादित नेती सतक सिंगाल सतक इसके लेकक हैं भर्थरी कौन है भर्थरी पिर आपका बैरागिस सतक आयोवेत सर्वस बेवार समुचर सब्दा नुसाशन युक्ति कल्पतरू राज मिर्ग का इसके लेकक रहे हैं राजा भोज सहाब कथा सरित सागर इसके लेकक रहे हैं सौमदेव सिसू पालबद इसके लेकक हैं माग निसद चरित इसके लेकक हैं स्रीहरिस हरस कुट्टी नेम्तम इसके लेकक हैं दामुदर गुप्त तिलक मंजरी यस तिलक इसके लेकक हैं धनपाल वासबदता इसके लेकक हैं सुबंदू क बहुति उत्ता ढाम चरtha केले कहा है यह यहाद रखना हो आप इसे एक बार ऐसा किया करेंगा तो कि इसे एक बार नौर्मल तरीके से सुनलेना यह यह निए यह रखना है आपको उसके बाद क्या करना है दूसरी बार आपको ठोड़ा सिलो करके अच्छे से जो आपको नहीं याद रहता है उनकी बारे में तुड़ा याद कर लेना एक से दो बार आप लोग सुनेंगे मुझे भरोसा है कि आपके दिमाग में सब कुछ फीड हो जाएगा बस आपको ध्यान से सुनना है पूरा उसी में वगन हो जाना है जिस तरह से संतनी ह हो जाते हैं उसी तरह से आपको इतिहास में खोई आना है इतिहास कार बनकर ठीक है फिर आपका प्रमोश्चंद प्रमोश्चंद आनंद वर्दन इसके लेकर आपको भी इतिहास लिखना है जिस तरह आपको परिशान करें इतिहास में राजा इसी तरह से आप कभी इतिहास पढ़ा जाएकर कौशेस आपकी यही रहनी चाहिए इसलिए तो आप इतियास पढ़ रहें कि बरना उन बे लोगों जैसे नहीं रहते जो इतियास को हाथ भी नदी लगाते उन्हें पता ही नहीं रहता है सामचरित पालवंस कि है संध्याकर नंदी द्वारां लेकी गई पित्वी राज विजधी इसके लेकों के जैनक प्रमाण मिवांसा इसके लेक即ह मेंचनद कथा मंजरी इसके लेकों के छहमेंद कांतराव्याकरन इसके के सरव बर्मन नाट सास्त इसके लेका के भरकमुनी कोक सास्त इसके लेका के कोकापंडे संगीत रत्नाकार इसके लेका के आपके सारंग देव कौन है सारंग देव न्याय बिंदू इसके लेका के धर्माकित मिताक्षरा इसके लेका के आपकी बिज्ञाने सो अस्टांग संग्रे इसके लेका के बागवट सिद्धान्थ सिरोमडी लीलावती इसके लेका के भास्कराचार माधनिदान रोग बिनिश्चय इसके लेका के माधावकर। तिकूरल इसके लेका के तुरूबल्लू उवर। मतविलास पैसन इसके लेका के महंद बर्मन। सिंगार तिलग इसके लेका के रुद्धभट। अलंकार राज सार संग्रय इसके लेका के वुद्भट। काब्या लंकार सूत्विट्थी इसके लेका के बामन। दुन्या लोक इसके लेका के आनंद वर्धन। कौने आनंद वर्धन। सिद्ध्य। इसके लेका के बिंदा। निघंट। इसके लेका के धनवंत्री। कौने इसके लेकाखें स्रीधर बैद मानस इसके लेकाखें मनु लगू मानस इसके लेकाखें मन्जुल आरसिद द्धांत इसके लेका के आरवट, दूतिय, सरसावली, इसके लेका के कल्याड वर्मन, फ्रयापका तत्त कौमिद्दी, तत्त सार्दी, नियाय वर्तिका, तत्त अर्टिका, नियाय सूत्रुधाद, नियाय कनिका, यहुगा सार संग्रै, इसके लेका के वाच इसपती मिस, को ने भोच पनमार्ग Husam योग बर्तिक एक सार संवग मिलें कहाँ ज्यान भीक्षू। ततव इसके लेकक है ओदेन नियाय मंजडी इसके लेकक है आपके जैन्त नियाय सार इसके लेकक है भास वर्जना नियाय तत्त योगा रहिस इसके लेकक है नात्मुनिया गीत संग्रय महापूरस नेड़े सिध्धित्या अगम प्रमाण प्रमाण इसके लेकक है यम नाचारे दर्ध धुर्तर प्यामा समरादित कत्ष इसके लेकक हैं हरीबद कुबल माला इसके लेकक हैं दोगत नसुरी ओबदेश माला इसके लेकक हैं धर्मसाध गिनी ज्ञान पंचमी कत्ष इमहस्र महस्र सूरीद वालां लिखी गए फिर आपकी भवन सुन्द्री कथा यह बिजय सिंग द्वारां लिखे गए अजी सांती स्तो नंदी सेंड द्वारां लिखे गए गाता सप्त सती हाल द्वारां लिखे गए बियात कथा गुनान्यक द्वारां लिखे गए कथांत्रा सरव बर्मन द्वारां लिखे गए यह थ यहीं आप देख लेते हैं सुधंता अंदूलन से सम्मंदित कुछ मत्मून पुस्तक हैं और उनकी लेकक हैं सुधंता अंदूलन से बंदे मात्रम करमयोगी योगांतर लाइब डिवाइन सावित्री ए सभी पुस्तक हैं आपकी किसकी अर्वेंद गोस्तकी याद रखने अर्वेंद गोस्तकी निव लेंब्स फोर ओल्ड एवी आपकी अर्वेंद गोस्तक हैं भवानी मंदिर एवी आपकी अर्वेंद गोस्त की है हिंद स्वराज ये महत्मा गांधी गोरा रविनाट्टे गो घर बाहरे बाहरे रविनाट्टे गो भारत एक खोज जवालाल नहरू भारत एक खोज जवालाल नहरू सेज इनडियन एकोनुमिक्स महादेव गोविन्द रणाड़र राई ओप धा मराथा पाबर महादेव गोविन्द रणाड़र आरकेटिक हॉम ओप धा बीदाज बाल गंगाधर तिलक गीता रावस बाल गंगधर तिलक गीता रास भी आपकी बालगंगद तिलक की है इन्हें आपको याद रखना अच्छे से पावर्टी एंड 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 बैटिस रूल इन इंडिया ये भी आपकी कई बार पूछ ली गई है दादा भाई नौरो जी की है वी ये आपकी AMS गोल वालकर की है दुर्गेश नंदिनी वाकिम चंद चटर जी की है बंगेदर्शन ये बाकिम चंद चटर जी किये आनंदमट ये भी आपकी बाकिम चंद चटर जी किये इंडिया इन ट्रांजिशन ये एमेन रॉय किये एकोनोमेक हिस्टरी ओफ बेटिस इंडिया ये आर्सी दत किये किसकी आर्सी दत कि दा इंडियन इस्ट्रेगल सुभाश्चिंद वॉस किये, इंडियन मुसल्मान्स यह हंटर किये, गड़ दिवता यह तारह संकर संकर बंदुपाद्ध्याई किये, फिलोस्पी आप दाबब, भगबती चरन्द मोहरा किये, वराई सोसलिज्ड यह जैपिकास नारायन द्वार लिखी गई थी, फिर आपकी, क्या है, गांधी बर्सिस लेनन, इसके लेका कहें, ऐसे डांगे, प्रॉमलम ओब दा इस्ट, इसके लेका कहें, लॉड कर्जन, नील दरपन, इसके लेका कहें, दीन बंदू, इंडिया टूडे, आरपी दक्त की है, इंडिया भी बीन्स, फी किये, ठाकुर मार जोली, ए डी एम मजूमदार किये, इंडिया अनरेष्ट, बेलेंटाइन सरोल किये, प्राच और प्राष्च, चात, इस्वामी बिवेकानंद किये, निवंद माला, विश्नुकिष, चिपुल निकर किये, गोर्ग कर्णानिदी, स्वामी दयानंद सरस्ति किये, लेटर्स ऑफ ररेसिया, रवेनाट्गर किये, बीदर इंडिया, रवेनाट्गर किये, सोवियत असिया, जवाल लाल नहरू किये, पाथिर दावी, अविंद ना टेगर किये, हिष्टिर of हिंदू केमिस्टरी, पीसीरई किये, प्रिजेंट ऑफ बंगाल, आर्शी द अब हम देखते हैं पिरमुक राजबंस, उनके संस्थापक और राध्धानी, क्योंकि इससे भी डारेक्ट कोस्चन्स आपका पूछ लिया जाता है, कि हरैकबंस की राध्धानी क्या थी, इसके संस्थापक कौन थे, तो यह आपका साजणी में दे दिया गया है, और पॉइं आपसे पूँचे नंद बंस, इसका संस्थापक और महा पदम नंद और इसकी राध्धानी क्या थी, पातलिपुत मोर बंस, इसका संस्थापक था चंदगुप्त और राध्धानी थी पातलिपुत सुंग बंस इसका संस्थापक था पुस्चमित सुंग और इसकी राध्धानी भी पाटली पुत थी कर्ण बंस इसका संस्थापक था वसुदेव पाटली पुत इसकी राध्धानी थी साथ बहान बंस इसका सासक्ता यानि की संस्थापक सिमोग इसकी राध्धानी थी पितिश्ठान कोसान बंस इसका संस्थापक था कुजल कड़ फीसेश इसकी राध्धानी थी पुरोषपुर पुरुष पुरु गुप्त बंच गुप्त बंच इसकी राध्धानी थी पाठलीपुत इसका संस्थापक्त श्रीपुत हुण बंच इसका संस्थापक्त तोर्माट इसकी राध्धानी थी स्यालगोट वर्धन बंस इसका संस्थापक था पुस्य भूती और इसकी राध्धानी थानिस और कन्नोश थी ठीक दो फिर आपका सैन बंस इसका संस्थापक था सामंत सैन और राध्धानी थी लखनोती परमार बंस इसका संस्थापक उपेंद था और इसकी राध्धानी थी धारा नगर चंदेल बंस इसका संस्थापक था नन्नुक इसकी राध्धानी खजरावर फी रही है और महोबावी गहडवाल बंस इसका संस्थापक था चंदेव इसकी राध्धानी थी कन्नोच गुरजर पितिहार बंस इसका संस्थापक था नागबट पितम कन्योज इसकी राध्धानी रही पल्लाव बंस सिंग बर्मन चतुर्थ इसका संस्थापक रहता है और कांची पुरम इसकी राध्धानी रहती है अब आपको यहाँ याद रखने लायक पॉइंट है कुछ चालुक यह बादामी की चालुक थे इसका संस्थापक था जै सिंग पितम वह तापी इसकी राध्धानी थी चालुक ये बैंगी चालुक थे इसका संस्थापक था विश्णु बल धन इसकी राध्धानी थी बैंगी फर कल्याणी के चालुक थे जो इनका संस्थापक था विजयादित और इनकी राध्धानी मानखेत भी रही है कल्याण भी रही है फर आपका राष्टकूट बंस इसक स्था पक्ता कुतो बुद्दीन एवक दिल्ली इसकी राद्धानी खेली बंज जलालुद्दीन खेली सस्था पक्ता दिल्ली इसकी राद्धानी थी तोगलक तरह आपका लोधी बंस इसकी राध्धानी थी दिल्ली और बहलो लोधी इसका संस्थापक्ता चोल बंस बिज्याले इसका संस्थापक्ता तंजोर इसकी राध्धानी थी पांड बंस नेडी योन इसका संस्थापक्ता मदूरे इसकी राध्धानी थी यादव बंस, भिल्लम इसका संस्थापक्ता और देवगिरी इसकी राध्धानी थी, होईसल बंस, विश्नु बर्धन इसका संस्थापक्ता द्वार समुद्ध इसकी राध्धानी थी, संगम बंस, हरी हरे एवं बुक्का इसका संस्थापक्ता बिजय नगर इसकी राध्धा आर्वीडू वंस आपका जो है इसके संस्थाफक थे तिरुमल और इसकी राध्धानी थी पैनुकुंदा ठीक है फिर आपका बह्मनी समरच यानि कि बह्मनी वंस इसका जो संस्थाफक था उसका नाम था हसन गंगु इसकी राध्धानी थी गुलबर्गा बीदर कुतुब साही वंस इसका संस्थाफक था कुली कुतुब साह और गोल कुंडा इसकी राध्धानी थी आदिल साही वंस इसका संस्थाफक आदिल साह था और बीजापुर इसकी राध्धानी थी निजाम साही, मलिक अहमद इसका संस्तापक था, अहमद नगर इसकी राध्धानी थी इमाम साही, इमाद साही, फते उल्ला इमाद साही इसका संस्तापक था, वरार इसकी राध्धानी थी बरीद साही अमीर अली वरीद इसका संस्थापक था बीदर इसकी राध्धानी थी सोलंकी वंस इसका संस्थापक था मूलाज और अनहिल बार्ड इसकी राध्धानी थी कल्चुरी वंस कुकल इसका संस्थापक था और तिपुरी इसकी राध्धानी थी सरकी बंस मलिक सरवर इसका संस्थापक था जौनपुर इसकी राध्धानी थी क्या थी जौनपुर फिर आपका मुगल बंस आता है इसमें इसका संस्थापक बाबल था दिल्ली और आगरा इसकी राध्धानी रही है कभी दिल्ली कभी आगरा ठीक बहुंसले बंस सिवाजी इसके संस्थापक थी रायगर इनकी राजधानी थी पाल बंस गोपाल इसका संस्थापक था मुंगेर इसकी राजधानी थी चोहान बंस वासुदेव इसका संस्थापक था अजमेर इसकी राजधानी थी हैदराबाद का सुतंत राच इसका संस्ता पर्वन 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 और उनकी राद्धानियां और उनकी संस्थापक इनसे भी आपका कुश्चन पूंचा जाता है याद रखिए इसलिए याद कर लीजे नहीं अब चलते हैं लोग पिरमुक भारती सासक उनके बंस और उनकी उपादी देखते हैं ठीक है जो भारती सासकों को उपादियां मिली हुई थी उनके उपादियों के बारे में हम लोग जानते हैं ठीक है जैसे इलतुतमिस एकस सासक का था गुलां बंस बंस का सासक था नासर उल्व मोमिने से कहा जाता था उपादी मिली हुई थी जोनाखा एसे मोहमद बिन तुगलक कहते थे और उल्गो खा भी कहते थे से दारा सिखो ए मुगल बंस का सा सकता इसे साह एकपाल भी कहते थे आप लो यानि कि उपादी मिली वही थे अकबर एभी मुखल बंस के सा सकते इसलाम ए आदिल इसे कहा जाता था हर्श्र बर्धन बर्धन बंसका साथ सकता सिलादित्य से कहा जाता था हाल एक साथ बाहन बंसका साथ सकता कभी वातसल इसे कहते थे आप लो गौत्मी पुत्थ साथ करनी एक साथ बाहन बंसका साथ सकता चत्रिय दरप मांद मर्धन इसे कहा जाता था कनिस्क एकुस वन्सका साथ सकता देवपुत से कहते थे राज राज ए चोल वन्सका साथ सकता जै गौंड चोल मार्तंद गुध यह आपकी राजंद पिथम की उपादी थी महमूद गजनवी यह आपका गजनी वंस का सा सक्ता यामीन ओद, दौला और भुत, सीखन यह उपादिया थी इसकी प्रोलाय बर्मा रेडडी यह रेडडी वंस का सा सक्ता धरम पितिष्ठान और गुरु इसकी उपादिया थी किष्ण देव राय ये तुलो बंस का सासक्ता यमन राज इस्थापनाचार अंद भोच संगीत सायत समरांगन साथ भौम इसकी उपादिया थी जहांगीर मुगल बंस का सासक्ता और सेख सलीम इसकी उपादी थी महरुन निसा मुगल बंस की थी नूर जहांगीर की बेगम थी से और इन्हें नूर जहां बोला जाता थी और अरंग्जेव यह भी आपका मुगल बंस का सासक्ता अबुल मुजप्फर मुयूद्दीन मुहम्मद और अरंग्जेव बहादुर आलंगीर बासाय और गाजी इसे उपादियां मिली हुई थी पुलकेसिंग दूती है चालुक कुवातापी सासक्ता परमेसुर इसे उपादी मिली हुई थी महंद बर्मन पे थम यह पल्लो बंस का सासक्ता बिचित चित इसे उपादी मिली हुई थी नरसिंग बर्मण पिथम पल्लों बंज़ा सकता महां मल्ले की उपादी मुली होई थी किसी नरसिंग बर्मन को ठीक है त्रह गोबेंद थी थी है कौन गोबेंद ते थी ऐ अपका राश्ट कूट बंज़का सा सकता जंग्तुंग की उपादी मिली हुई थी विक्रमादेत चतुर्थ ये चालुक बंस कल्याडी जो चालुक थे इसका सा सकता तिरू बोबन मल्लेकी से उपादी मिली हुई थी विक्रमादेत तुदुतिये चालुक बेंगी नरेश इसे उपादियां मिली थी रन नरेंध और मे राज की अलावदीन बह्मन साहे ये बह्मनी बंस का साथ सकता सिकंदर ये ईसानी इसे उपादी मिली हुई थी इब्राहिम कुतब साहे कुतब साही बंस का साथ सकता मलकी बरम की उपादी मिली हुई थी कुतब बुद्धीन एपक ये गुलाम बंस का साथ सकता इसे लाक बक् प्राव मराठों के विश्वा थी इन्हें नाना साहब की नाम से जानते थे आप लोग साय जहा मुगलवन्स का सा सकता अबोल मुझप्फर शाहबुद्दीन मुहम्मत साहब केरने सानी इसे कहा जाता था यानि कि यह उपादी मिली हुई थे बाबर को मुगलवन्स का सा तकत इसे गाजी कहते थे गाजी की उपादी मिली हुई थे हरी हर दोतिय इस संगम बंस का सा सकता इसे आप लोग राज परमेसोर यानि की राज परमेसोर की उपादी मिली हुई थे ठीक है तरहे आपका सेर साह यह आपका सूर बंस का सा सकता हजरत यह आला की उपादी मिली हु इसे आप लोग कभी राज के नाम से भी जानते हैं पराक्रमांग भारतिय नेपोलियन के नाम से भी जानते थे यानि कि ये सभी इसकी उपादिया थे चंदगुप्त पिथम गुप्त बंस का सा सकता इसे आप लोग महाराजा धिराज की उपादी से जानते थे चंदगुप्त दुथिये यह भी गुप्त बंस का सा सकता इसे विक्रमादित और सक्राइदित के नाम से भी जानते थे यानि कि यह उपादियां थी तो यहां तक आपका होता है भारत का इतिहास खतम ठीक है? क्या होता है? भारत का इतिहास खतम, आप अगर वन डेक जाम की तरियारी कर रहे हैं यानि तक कि के इस्टेट प्रिलियम्स के लिए आप इस बुक्स को पढ़ सकते हैं बहुत बड़ी अबुक्स है ठीक है किरन की? लेकिन याद रखिए अगर आप सिविल सर्विस की तरियारी कर रहे हैं तो आपको NCEI पढ़ना ज़रूरी है तभी आल प्रिलियम्स निकाल पाएंगे ठीक है? लेकिन इतना गय सकता हूँ वन्डे एकजाम के लिए बहतर बुक है लूसेंट से कई गुना अच्छे भी है ठीक है? अगर आपके पास लूसेंट नहीं है तो इसे खरी सकते हैं आप लोग और लूसेंट है तो मद करिए दिये से ही पढ़ लीजे ठीक है? आप अपने हिसाब से कर सकते हैं आपके पास जो वेवस्ता है तो यह आपका पूरा भारत का इतियास कंपलीट होता है पर आचीन भारत फिर मद्दकालीन भारत और आपने फिर देखा आदूनिक भारत आपको चेप्टर वाई चेप्टर पढ़ना है इससे क्या होगा कि आपका दिमाग भी जोड नहीं पड़ेगा और धीरे धीरे आप लोग कवर भी कर लेंगे इसके बाद हमारा दूसरा टॉपिक चलेगा दूसरा सब्जेक्ट रहेगा विस्त का इतियास वर्ड हिस्ट्री देखेंगे हम लोग उसे भी अच्छे से जानेगी और जितने आपके कुश्चन्स आते हैं फिपर में वो भी आज सॉल्व कर सकेंगे तो अंगली खिलास में हम लोग आँगे देखेंगे विस्त रतिहास ठीक है